मन्नार आर्मी से कहो कि सिर्फ गेट पर नहीं।
इतिहास में गुणगान कभी भी कटे हुए सर से नहीं।
वो अपनी खूंखार सेना को बिना बताए।
Welcome back the another video. तो फाइनली दोस्तों आज बात करने वाला हूं जो कि Prabhas की मूवी सालार मूवी के बारे में। तो फाइनली दोस्तों ये फिल्म कहां पे अवेलेबल है, आप दोस्तों इस फिल्म को कैसे देखते हो, वो भी हिंदी लैंग्वेज के अंदर। उससे पहले आप इसको डिस्क्लेमर में बता दूं, अगर आप दोस्त सलार मूवी के बारे में ए टू जेड जानना चाहते हैं, स्टोरी लाइन के बारे में, साथ ही इस फिल्म के प्रॉपर डिटेल बताऊंगा, जो कि इस फिल्म का रिव्यू करूंगा, स्टोरी एक्सप्लेन करूंगा और साथ ही बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में बात करूंगा, डायरेक्शन के बारे में बात करूंगा और यहाँ पर जो कि और भी काफ़ी सारे जैसे म्यूज़िक डिपार्टमेंट और भी काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में बात करूंगा। अगर आप दोस्त इंटरेस्टेड हो तो आप इस वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देख सकते हो। अगर आप दोस्त इंटरेस्टेड नहीं हो तो इस वीडियो को अभी स्किप कर सकते हो, क्योंकि इस वीडियो में सारी डिटेल के साथ बताने वाला हूं, जो कि ये मूवी नहीं होने वाली है, सारी रिव्यू वाली वीडियो होने वाली है। तो वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देखते रहें। तो आज हम बात करें सलार मूवी के बारे में। सलार एक पार्ट वन है और इस पार्ट वन का नाम है सीज़ फायर। जी हाँ दोस्तों, सलार वन जो कि पार्ट वन का नाम है सीज़ फायर और ये एक एक्शन थ्रिलर वाली मूवी थी और इस फिल्म को जो सेंसर की तरफ से रनिंग टाइम दिया गया वो दो घंटे पचपन मिनट का है, यानी जो कि two hour fifty five minute इस फिल्म का रनिंग टाइम है। और यहाँ पर ये एक टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में रिलीज़ की गई, ट्वेंटी टू दिसंबर को टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में रिलीज़ की गई एक्शन थ्रिलर वाली मूवी थी और वॉयलेंस से भरी फिल्म थी। टेन बाई सिक्स पॉइंट फाइव की रेटिंग मिली हुई है ऑडियंस की तरफ से और इस फिल्म को डायरेक्ट किया है prashanth neel ने। जी हाँ दोस्तों, आप सब जानते होंगे prashanth neel को। और इस फिल्म का Budget कितना था और इस फिल्म को जो कि कितनी लैंग्वेज में जो कि शूट किया गया था और ये फिल्म कैसी रही और ऑडियंस को कैसी लगी, इस फिल्म ने टोटल बॉक्स ऑफिस पर कितना कलेक्शन किया, सारी बात करूँगा। तो वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देखते रहिए। सबसे पहले हम यहाँ पर अब चलते हैं जी जो कि बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में। तो यहाँ पर हम बात करेंगे फर्स्ट डे के बॉक्सेस के बारे में और यहाँ पर बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में टोटल बात करेंगे कि इस फिल्म ने जो कि बॉक्सेस पर कितना कलेक्शन किया हुआ था और इस फिल्म ने टोटली इस फिल्म ने कितना कलेक्शन किया है। तो आप दोस्त वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखना है और इंटरेस्टेड हो तो सब्सक्राइब भी कर देना है चैनल को। तो यहाँ पर हम दोस्तों फर्स्ट डे की बात करें तो लगभग इस फिल्म ने जो कि फर्स्ट डे में वन सेवेंटी थ्री करोड़ का कलेक्शन किया था। जी हाँ दोस्तों, एक सौ चौहत्तर करोड़ का इस फिल्म ने जो कि वर्ल्ड वाइडली कलेक्शन किया था फर्स्ट डे के अंदर। और यहाँ पर इस फिल्म ने जो कि बाकी बात की जाए इंडिया से तो इस फिल्म ने लगभग 80 टू 90 करोड़ से इंडिया के से इस फिल्म ने जो कि कलेक्शन किया हुआ था तेलंगाना और यहाँ पर हिंदी को वर्जन को मिला के, साउथ वर्जन सारे मिला के और हिंदी वर्जन मिला के लगभग इस फिल्म ने 90 करोड़ का कलेक्शन किया था। और बाकी ओवरसीज से भी इस फिल्म ने जो कि 80 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। तो टोटली इस फिल्म ने 170 करोड़ का कलेक्शन किया था फर्स्ट डे के अंदर। और यह फिल्म जो कि बॉक्सेस पे ऑल टाइम रिकॉर्डेड फिल्म रही थी और इस फिल्म ने फर्स्ट डे में ही बहुत ही अच्छी ओपनिंग ली। लेकिन दोस्तों ख़ास बात यह भी है कि इस फिल्म ने क्लैश किया होता है शाहरुख खान की फिल्म यानी डंकी से, लेकिन डंकी जो कि शाहरुख खान की फ़ैन बेस भी काफ़ी अच्छी है, लेकिन फिर भी इस फिल्म यानी सलार ने अपनी बाजी मारी और फर्स्ट डे में जो कि रिकॉर्डेबल कलेक्शन करके दिखाया। और ये फिल्म ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई है। तो आप दोस्तों ने देखी हुई तो आप सुने कैसी लगी ये फिल्म, आपको कमेंट बॉक्स में ओपिनियन लाजमी बताना है। और यहाँ पर दोस्तों हम बात करेंगे आगे काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में, तो आप सुने वीडियो को लास्ट तक देखते रहना है, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस फिल्म के बारे में, जैसे जो कि इस फिल्म ने कितना कलेक्शन किया हुआ था, फर्स्ट डे के अंदर कितना किया, सेकंड डे में कितना किया, और यहाँ पर जो कि सारा को डिटेल बताने वाला हूँ। तो आप दोस्तों ने वीडियो को लाजमी देखने रहना है। यहाँ पर दोस्तों हम बात करें जो कि फर्स्ट डे में इस फिल्म ने 173 करोड़ का कलेक्शन किया, सेकंड डे के अंदर भी लगभग इस फिल्म ने 120 करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया हुआ है। और यहाँ पर इस फिल्म ने तीन दिन के अंदर लगभग 375 करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया था। और यह फिल्म जो कि फर्स्ट वीकेंड में ही लगभग 400-500 करोड़ के आसपास पहुंच चुकी थी। और यहाँ पर दोस्तों इस फिल्म ने जो कि लगभग जो कि तीन वीक्स में ये फिल्म जो कि बॉक्सेस से बाहर हुई थी, तीन वीक्स के बाद या चार वीक्स लेकिन लगी रही, लेकिन बॉक्सेस पर इतना रिस्पॉन्स नहीं आ रहा था, इसी वजह से इस फिल्म को लगभग तीन से चार वीक्स के बाद बॉक्सेस से हटा दिया गया। और फिल्म ने टोटली जो कि वर्ल्ड वाइड बॉक्सेस पर कलेक्शन किया हुआ है जो कि सिर्फ सात सौ पैंसठ करोड़ के आसपास, और इस फिल्म का बजट था 270 करोड़। और इस फिल्म ने जो कि वर्ल्ड वाइडली सात सौ पैंसठ करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया हुआ है। तो ये फिल्म हज़ार करोड़ के क्लब में नहीं पहुंच पाई, लेकिन फिर भी इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया है और ये फिल्म भी ऑडियंस को काफ़ी पसंद आई है। जिस तरह से फिल्म के अंदर हमें वायलेंस देखने को मिला है, जिस तरह से हमें फिल्म के अंदर और भी काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिली हैं, तो वो भी हम बात करेंगे आगे। जैसे यहाँ पर सलार पार्ट वन सीज़ फायर जो कि इस फिल्म का जो है ट्रांसलेशन किया गया है, तो इसका नाम बनता है कमांडर या सिपा सलार। और यहाँ पर ये 2023 की इंडियन तेलुगु लैंग्वेज की एपिक एक्शन थ्रिलर वाली फिल्म थी। डायरेक्टर जो कि राइट किया हुआ था इस फिल्म की स्टोरी को जो कि राइट किया था prashanth neel ने, डायरेक्ट भी prashanth neel ने किया हुआ है। प्रोड्यूसर हैं विजय किरण गंजुंदर और यहाँ पर प्रभास लीड कास्ट में हमें देखने को मिले थे और Prithviraj Sukumaran लीड जो कि विलन के रोल में देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो कि सपोर्टिंग कास्ट में हमें देखने को मिली है श्रुति हसन, जगपति बाबू, बॉबी सिम्हा, तीनू आनंद एंड ऐश्वर्या राय। और यहाँ पर जो कि और भी काफ़ी सारी कास्ट देखने को मिली है, जैसे श्री रेड्डी, रामचंद्रन राजू, और भी काफ़ी सारी चीज़ें हमें यहाँ पर फिल्म के अंदर देखने को मिली हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर लें जैसे डायलॉग्स वगैरह की, यानी सलार मूवी के डायलॉग्स कितने किसने लिखे हैं तो संदीप रेड्डी बंदला ने और यहाँ पर हनुमान चौधरी ने और डॉक्टर सूरी ने मिलकर सारे इस फिल्म के डायलॉग्स वगैरह को लिखा हुआ है। प्रोड्यूस किया है विजय किरण गंदूरी ने, गंदूर ने और यहाँ पर इस फिल्म को सिनेमेटोग्राफी की है भुवन गौड़ा ने और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि एडिट किया है उज्जवल कुलकर्णी ने, जिन्होंने K G F chapter two movie को डायरेक्ट किया हुआ, सॉरी एडिट किया हुआ था। और यहाँ पर म्यूज़िक दिया है रवि बसरूर ने। प्रोडक्शन कंपनी होम्बाले फिल्म्स और डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है सी बिलो। और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था 22 दिसंबर 2023 में और फिल्म का रनिंग टाइम था 175 मिनट। जी हाँ दोस्तों, सेंसर की तरफ से 175 मिनट के रनिंग टाइम के साथ इस फिल्म को थिएटर में रिलीज़ करवाया गया। कंट्री इस फिल्म की जो कि इंडिया थी और लैंग्वेज ये फिल्म तेलुगु की थी और यहाँ पर कन्नड़ा में भी इस फिल्म को दो लैंग्वेज में शूट किया गया था। और यहाँ पर इस फिल्म का बजट था जो कि 270 करोड़ और इस फिल्म में बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया हुआ है 715 करोड़ का विकीपीडिया के थ्रू। और यहाँ पर दोस्तों बात करें अब थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में तो यहाँ पर जो कि डेब्यू फिल्म थी प्रशांत नील की उग्रम उग्रम फिल्म से जो कि अपना स्टार्ट लिया था जो कि प्रशांत नील ने। और ये फिल्म जो कि सलार मूवी उसी तरह थी जो कि दो दोस्तों के ऊपर स्टोरी बनाई गई थी, उसी की तरह इस फिल्म में भी स्टोरी देखने को मिली है, लेकिन थोड़े बहुत डिफरेंट देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो एक बड़े पर्दे पर देखने को मिली है सलार वन पार्ट वन जो कि मूवी थी। और इस फिल्म को लगभग 2020 में अनाउंस किया गया था एक फिल्म बनेगी जो कि जिसका नाम सलार होगा और इस फिल्म को डायरेक्ट करेंगे प्रशांत नील। और उसके बाद यहाँ पर जो कि सीज फायर के नाम से इस फिल्म का जो कि टाइटल अनाउंस किया गया जनवरी 2021 में। और यहाँ पर 2023 में इस फिल्म की जो शूटिंग वगैरह थी वो रैप अप की गई थी और यहाँ पर इस फिल्म की शूटिंग को कंप्लीट करवाया गया। उसके बाद इस फिल्म की जो है वीएफएक्स का काम स्टार्ट कर दिया गया और यहाँ पर भी काफ़ी सारी चीज़ें रहती थी और म्यूज़िक भी जो कंपोज कर रहे थे रवि बसरूर और जो कि एडिट किया हुआ है भुवन गौड़ा ने इस फिल्म को, सॉरी सिनेमेटोग्राफी किया उज्ज्वल कुलकर्णी ने इस फिल्म को एडिट किया हुआ है। तो फाइनली इस फिल्म को 22 दिसंबर को 2023 में जो कि रिलीज़ करवाया गया था थिएटर में और फिल्म ने वर्ल्ड वाइडली जो कि एक 715 करोड़ का कलेक्शन करके दिखाया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस एक सुपर हिट और ब्लॉकबस्टर फिल्म रही। अब यहाँ पर दोस्तों स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर हमें 1985 की स्टोरी देखने को मिलती है और यहाँ पर जो कि हमें सारे को जो खान सार की स्टोरी देखने को मिली है। यहाँ पर जो कि वरदराजन जो कि वर्धा का रोल प्ले करें पृथ्वीराज कुमार और देवा का रोल प्ले करें प्रभास इस फिल्म के अंदर, और वो उनकी आपस में बॉन्डिंग और उनकी आपस में जो दोस्ती है उसको दिखाया गया है। और वो जब वर्धा यानी जो कि प्रॉब्लम में पड़ता है तो देवा उन्हें बचाने के लिए आता है खानसार में। और यहाँ पर जो कि ट्विस्ट भी काफ़ी सारे हमें देखने को मिल जाते हैं। इस फिल्म में हमें वायलेंस काफ़ी देखने को मिला है और ब्लडिंग वाले सीन हमें काफ़ी देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो कि मूवी काफ़ी अच्छी है, तो ओवरऑल कहा जाए मूवी काफ़ी इंटरेस्टिंग है और आप जिसको भी पसंद आएगी। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सिंपल लफ्ज़ों में बता दूँ, यहाँ पर आप जिसको दिखाया जाएगा खानसार की स्टोरी, वहाँ पर जो कि एक राजा होता है यानी खानसार यानी वर्ध राजा का फादर जो होता है और उसका एक भाई भी होता है जिसका रोल प्ले करें रामचंद्रन राजू वो भी होता है। और यहाँ पर जो कि कौन बैठेगा उस सिंहासन पे और यहाँ पर सारा कुछ जो कि लड़ाई शुरू हो जाती है। तो तभी जो कि उनके पास यानी वर्धा के भाई के पास काफ़ी सारे गुंडे होते हैं, लेकिन यानी वर्धा के पास कोई भी जो कि सेना वगैरह नहीं होती। तो वो जाता है अपने दोस्त के पास यानी देवा के पास और उसे लेकर आता है, वही उसकी आर्मी होती है। और सारे जब देखते हैं उसका अवतार और सारे गुंडों को एक ही दम में मार देता है तो सारे डर के भाग जाते हैं। जिस तरह से उनका डर दिखाया गया है, वॉयलेंस देखने को मिला है, बहुत ही आउटस्टैंडिंग था। और यहाँ पर दोस्तों यही स्टोरी देखने को मिली है। लास्ट में हमें काफ़ी जो कि इंटरवल सीन में भी हमें जो कि कुछ चीज़ें देखने को मिली हैं और लास्ट में जो कि क्रेडिट सीन में भी और कुछ नहीं था, सिर्फ जो कि सालार का एक जो कि ट्विस्ट हमें देखने को मिला है। वो क्या था वो आप दोस्त मूवी देखोगे तो आप उसको पता लग जाएगा। अगर मैं बता दूं तो आप दोस्तों ने अगर फिल्म नहीं देखी तो आप दोस्तों को जो कि आप उसका मज़ा भी किरकिरा हो सकता है। तो यहाँ पर वही स्टोरी है और आगे दोस्तों आपकी स्टोरी आगे चलेगी और यहाँ पर जो कि कौन बैठेगा उस सिंहासन पर वो अगले नेक्स्ट फिल्म में दे हमें पता लगेगा। और आपस में इनकी जो कि दुश्मनी को भी दिखाया जाएगा, देवा और वर्धा की दुश्मनी को। तो यहाँ पर हम दोस्तों कास्ट की बात करें तो यहाँ पर प्रभास ने देवा का रोल प्ले किया हुआ है, Prithviraj Sukumaran ने इस फिल्म में जो कि वर्धा का रोल प्ले किया हुआ है और यहाँ पर श्रुति हसन ने आध्या का रोल प्ले किया और ऐश्वर्या राव जो कि देवी की मादर का रोल प्ले कर सॉरी देवा के मादर का रोल प्ले कर रही हैं। जगपति राग जगपति बाबू इस फिल्म में राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। टीनू आनंद इस फिल्म में गौड़वाद जो कि अलियास का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर देवराज जो कि ओम का रोल प्ले कर रहे हैं, ब्रह्मा जी वाली का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर बॉबी सिम्हा भैरवा का रोल प्ले कर रहे हैं और जॉन विजय इस फिल्म में रंगा का रोल प्ले कर रहे हैं, रामाचंद्रन राजू इस फिल्म में रुद्रा राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो कि एम एस चौधरी इस फिल्म में नारंग का रोल प्ले कर रहे हैं, रामना इस फिल्म में रिंडा का रोल प्ले कर रहे हैं, मिमी गोपी इस फिल्म में बिलाल का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर श्रेया रेड्डी जो कि राधा रामा जो कि मन्नार का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जानसी उम्बुलम्मा का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर प्रमोद पंजू जो है ना इस फिल्म में बाची जो कि राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो कि वाजरेट वाजरंट शेट्टी जो है इस फिल्म में विष्णु का रोल प्ले कर रहे हैं, सौरज लोकेश इस फिल्म में चीका का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर जो कि मधु जो कि गुरु स्वामी जो है इस फिल्म में है ना वो रुद्रा राजा की जो कि हैंचमैन है और यहाँ पर रवि भट्ट इस फिल्म में कृष्णनाथ का रोल प्ले कर रहे हैं, नवीन शंकर इस फिल्म में पंडित का रोल प्ले कर रहे हैं, शफी इस फिल्म में थीरू का रोल प्ले कर रहे हैं और पृथ्वीराज इस फिल्म में विलेज सरपंच का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर सप्तागिरी जो है ना यहाँ पर चंद्रम का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर संपत राम इस फिल्म में वैदा का रोल प्ले कर रहे हैं। तो यहाँ पर दो ये थी कास्ट। और यहाँ पर अब दोस्तों थोड़ा सा बात करें प्रोडक्शन कंपनी की तो इस फिल्म यानी सलार मूवी की प्रोडक्शन कंपनी है वो है होम्बोले फिल्म्स, जिसने जो कि के जी एफ फिल्म को प्रोड्यूस किया हुआ है। तो के जी एफ फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर जो दूसरा पार्ट आया था ना वो ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी, उसने लगभग बारह सौ करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है बॉक्स के ऑफिस के ऊपर।
तो यहाँ पर दोस्तों बात की जाए prashanth neel की, तो prashanth neel की फर्स्ट फिल्म डेब्यू फिल्म थी उग्रम। उग्रम फिल्म से ही ये इस फिल्म को यानी अ, सलार मूवी को इंस्पायर किया गया है और यहाँ पर जो कि सलार मूवी को बड़े पर्दे पर लाया गया है। ये फिल्म भी बहुत ही अच्छी लगी ऑडियंस को और ये फिल्म भी काफ़ी इंटरेस्टिंग रही। देखा जाए तो वैसे प्रभास का जो कि करियर बहुत ही जो कि पीक पर इस बार नहीं चल रहा था, बहुत ही ड्रॉप पे चल रहा था, क्योंकि उनकी दो पिछली फिल्में राधे श्याम, आदि पुरुष जो कि बॉक्सेस में बुरी तरह से पीट चुकी थी और यहाँ पर उनकी एक फिल्म पहले भी आई थी साहू, लेकिन वो भी ठीक ठाक चली थी, वो अच्छी फिल्म रही थी। लेकिन जो इनकी दो पिछली फिल्में आई आदि पुरुष और जो कि राधे श्याम की वजह से उनकी काफ़ी जो कि इमेज ख़राब हुई और काफ़ी उनकी जो काफ़ी ट्रोल किया गया और काफ़ी जो कि उनको बुरा भला कहा गया जिस तरह से उन्होंने वो फिल्में दी थी। और उसके बाद उन्होंने जिस तरह से कम बैक किया सलार मूवी से, ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई है वो फिल्म और ऑडियंस ने भी काफ़ी वाहवाही की सलार यानी प्रभास की। और यहाँ पर दोस्तों बात करें अब इस फिल्म के बारे में, तो अब दोस्तों बात करते हैं ये फिल्म कहाँ पे OTT पे अवेलेबल है। तो उससे पहले आपको सबसे पहले यहाँ पर जो कि मैं सॉन्ग्स वगैरह के बारे में बात कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर जो इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह हैं वो हिंदी लैंग्वेज वाले आपको सारे के सारे सॉन्ग ट्रैक वगैरह यूट्यूब पर भी आपको देखने और सुनने को मिल जाएंगे। वो टी सीरीज़ के यूट्यूब चैनल पर बाकी सारे सॉन्ग्स आपको बाकी डिफरेंट डिफरेंट चैनल पर देखने को मिल जाएंगे। आप तो सर्च करोगे तो आप दोस्तों को वहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। अब दोस्तों बात करते हैं रिलीज़ के बारे में, तो इस फिल्म को 22 दिसंबर को 2023 में इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था, जो कि ये फिल्म तेलुगु लैंग्वेज के साथ जो कि हिंदी में और बाकी सारी साउथ लैंग्वेज में भी रिलीज़ हुई थी। और इस फिल्म को एम एक्स में रिलीज़ करवाया गया था और इस फिल्म को बाकी जैसे ये फिल्म को तेलुगु में शूट किया गया था और यहाँ पर बाकी सारे डब्ड वर्जन थे, कन्नड़ा, हिंदी, तमिल और मलयालम लैंग्वेज भी थी। और इस फिल्म को जो कि अडल्ट ए सर्टिफिकेट के साथ रिलीज़ करवाया गया था। और यहाँ पर जो कि ए सर्टिफिकेट के साथ भी इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया हुआ है और यहाँ पर ये फिल्म बॉक्सेस पर ब्लॉकबस्टर रही। अब दोस्तों बात करते हैं इस फिल्म के बारे में कि ये फिल्म अब कहाँ पे आ चुकी है और इस फिल्म के सेकंड पार्ट का क्या नाम होगा। तो आप इसको बता दूँ, इस फिल्म के सेकंड पार्ट का नाम होने वाला है सालार पार्ट टू शौर्यंगा पर्वम, जो कि सेकंड पार्ट का नाम होगा। और ये फिल्म जो कि हिंदी के अंदर भी आप जिसको यूट्यूब पर देखने को मिल जाएगी, सॉरी नेट जो कि ये फिल्म साउथ लैंग्वेज में आपको नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी सारी लैंग्वेज में। और हिंदी में यह फिल्म आपको जो कि डिज्नी हॉटस्टार प्लस पर देखने को मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, हिंदी में आपको डिज्नी हॉटस्टार प्लस पर देखने को मिलेगी। अगर आप दोस्त एंजॉय करना चाहते हो तो इस फिल्म को जाके एंजॉय कर सकते हो, जो कि ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना। अगर आप दोस्तों ने ये फिल्म देखी हो तो दोस्तों आप दोस्तों को ये फिल्म कैसी लगी थी ओपिनियन बताना है और वीडियो को भी लाइक करना है और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना है। Welcome back the another video. तो फाइनली दोस्तों आज बात करने वाला हूं जो कि प्रभास की मूवी सालार मूवी के बारे में। तो फाइनली दोस्तों ये फिल्म कहां पे अवेलेबल है, आप दोस्तों इस फिल्म को कैसे देख सकते हो, वो भी हिंदी लैंग्वेज के अंदर। उससे पहले आप इसको डिस्क्लेमर में बता दूं, अगर आप दोस्त सलार मूवी के बारे में ए टू जेड जानना चाहते हैं, स्टोरी लाइन के बारे में, साथ ही इस फिल्म के प्रॉपर डिटेल बताऊंगा, जो कि इस फिल्म का रिव्यू करूंगा, स्टोरी एक्सप्लेन करूंगा और साथ ही बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में बात करूंगा, डायरेक्शन के बारे में बात करूंगा और यहां पर जो कि और भी काफ़ी सारे जैसे म्यूज़िक डिपार्टमेंट और भी काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में बात करूंगा। अगर आप दोस्त इंटरेस्टेड हो तो अब इस वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देख सकते हो। अगर आप दोस्त इंटरेस्टेड नहीं हो तो इस वीडियो को अभी स्किप कर सकते हो, क्योंकि इस वीडियो में सारी डिटेल के साथ बताने वाला हूं, जो कि ये मूवी नहीं होने वाली है, सारी रिव्यू वाली वीडियो होने वाली है। तो वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देखते रहें। तो आज हम बात करें सलार मूवी के बारे में। सलार एक पार्ट वन है और इस पार्ट वन का नाम है सीज़ फायर। जी हाँ दोस्तों, सलार वन जो कि पार्ट वन का नाम है सीज़ फायर और ये एक एक्शन थ्रिलर वाली मूवी थी और इस फिल्म को जो सेंसर की तरफ से रनिंग टाइम दिया गया वो दो घंटे पचपन मिनट का है, यानी जो कि two hour fifty five minute इस फिल्म का रनिंग टाइम है। और यहाँ पर ये एक 2023 में रिलीज़ की गई, 22 दिसंबर को 2023 में रिलीज़ की गई एक्शन थ्रिलर वाली मूवी थी और वॉयलेंस से भरी फिल्म थी। टेन बाई सिक्स पॉइंट फाइव की रेटिंग मिली हुई है ऑडियंस की तरफ से और इस फिल्म को डायरेक्ट किया है प्रशांत नील ने। जी हाँ दोस्तों, आप सब जानते होंगे प्रशांत नील को। और इस फिल्म का बजट कितना था और इस फिल्म को जो कि कितनी लैंग्वेज में जो कि शूट किया गया था और ये फिल्म कैसी रही और ऑडियंस को कैसी लगी, इस फिल्म ने टोटल बॉक्स ऑफिस पर कितना कलेक्शन किया, सारी बात करूँगा। तो वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देखते रहिए। सबसे पहले हम यहाँ पर अब चलते हैं जी जो कि बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में। तो यहाँ पर हम बात करेंगे फर्स्ट डे के बॉक्सेस के बारे में और यहाँ पर बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में टोटल बात करेंगे कि इस फिल्म ने जो कि बॉक्सेस पर कितना कलेक्शन किया हुआ था और इस फिल्म ने टोटली इस फिल्म ने कितना कलेक्शन किया है। तो आप दोस्त वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखना है और इंटरेस्टेड हो तो सब्सक्राइब भी कर देना है चैनल को। तो यहाँ पर हम दोस्तों फर्स्ट डे की बात करें तो लगभग इस फिल्म ने जो कि फर्स्ट डे में 173 करोड़ का कलेक्शन किया था। जी हाँ दोस्तों, एक सौ चौहत्तर करोड़ का इस फिल्म ने जो कि वर्ल्ड वाइडली कलेक्शन किया था फर्स्ट डे के अंदर। और यहाँ पर इस फिल्म ने जो कि बाकी बात की जाए इंडिया से, तो इस फिल्म ने लगभग 80 टू 90 करोड़ से इंडिया के से इस फिल्म ने जो कि कलेक्शन किया हुआ था तेलंगाना और यहाँ पर हिंदी को वर्जन को मिला के, साउथ वर्जन सारे मिला के और हिंदी वर्जन मिला के लगभग इस फिल्म ने 90 करोड़ का कलेक्शन किया था। और बाकी ओवरसीज से भी इस फिल्म ने जो कि 80 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। तो टोटली इस फिल्म ने 170 करोड़ का कलेक्शन किया था फर्स्ट डे के अंदर। और यह फिल्म जो कि बॉक्स पे ऑल टाइम रिकॉर्डेड फिल्म रही थी और इस फिल्म ने फर्स्ट डे में ही बहुत ही अच्छी ओपनिंग ली। लेकिन दोस्तों ख़ास बात यह भी है कि इस फिल्म ने क्लैश किया होता है शाहरुख खान की फिल्म यानी डंकी से, लेकिन डंकी जो कि शाहरुख खान की फ़ैन बेस भी काफ़ी अच्छी है, लेकिन फिर भी इस फिल्म यानी सलार ने अपनी बाजी मारी और फर्स्ट डे में जो कि रिकॉर्डेबल कलेक्शन करके दिखाया। और ये फिल्म ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई है। तो आप दोस्तों ने देखी हुई तो आप सुने कैसी लगी ये फिल्म, आपको कमेंट बॉक्स में ओपिनियन लाजमी बताना है। और यहाँ पर दोस्तों हम बात करेंगे आगे काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में, तो आप सुने वीडियो को लास्ट तक देखते रहना है, ठीक है दोस्तों।
और यहाँ पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस फिल्म के बारे में, जैसे जो कि इस फिल्म ने कितना कलेक्शन किया हुआ था, फर्स्ट डे के अंदर कितना किया, सेकंड डे में कितना किया, और यहाँ पर जो कि सारा को डिटेल बताने वाला हूँ। तो आप दोस्तों ने वीडियो को लाजमी देखने रहना है। यहाँ पर दोस्तों हम बात करें जो कि फर्स्ट डे में इस फिल्म ने 173 करोड़ का कलेक्शन किया, सेकंड डे के अंदर भी लगभग इस फिल्म ने 120 करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया हुआ है। और यहाँ पर इस फिल्म ने तीन दिन के अंदर लगभग 375 करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया था। और यह फिल्म जो कि फर्स्ट वीकेंड में ही लगभग 400-500 करोड़ के आसपास पहुंच चुकी थी। और यहाँ पर दोस्तों इस फिल्म ने जो कि लगभग जो कि तीन वीक्स में ये फिल्म जो कि बॉक्सेस से बाहर हुई थी, तीन वीक्स के बाद या चार वीक्स लेकिन लगी रही, लेकिन बॉक्सेस पर इतना रिस्पॉन्स नहीं आ रहा था, इसी वजह से इस फिल्म को लगभग तीन से चार वीक्स के बाद बॉक्सेस से हटा दिया गया। और फिल्म ने टोटली जो कि वर्ल्ड वाइड बॉक्सेस पर कलेक्शन किया हुआ है जो कि सिर्फ सात सौ पैंसठ करोड़ के आसपास, और इस फिल्म का बजट था दो सौ सत्तर करोड़। और इस फिल्म ने जो कि वर्ल्ड वाइडली सात सौ पैंसठ करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया हुआ है। तो ये फिल्म हज़ार करोड़ के क्लब में नहीं पहुंच पाई, लेकिन फिर भी इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया है और ये फिल्म भी ऑडियंस को काफ़ी पसंद आई है। जिस तरह से फिल्म के अंदर हमें वायलेंस देखने को मिला है, जिस तरह से हमें फिल्म के अंदर और भी काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिली हैं, तो वो भी हम बात करेंगे आगे। जैसे यहाँ पर Salaar part one cease fire जो कि इस फिल्म का जो है ट्रांसलेशन किया गया है, तो इसका नाम बनता है कमांडर या सिपा सलार। और यहाँ पर ये 2023 की Indian Telugu लैंग्वेज की एपिक एक्शन थ्रिलर वाली फिल्म थी। डायरेक्टर जो कि राइट किया हुआ था इस फिल्म की स्टोरी को जो कि राइट किया था prashanth neel ने, डायरेक्ट भी prashanth neel ने किया हुआ है। प्रोड्यूसर हैं विजय किरण गंजुंदर और यहाँ पर प्रभास लीड कास्ट में हमें देखने को मिले थे और Prithviraj Sukumaran लीड जो कि विलन के रोल में देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो कि सपोर्टिंग कास्ट में हमें देखने को मिली है श्रुति हसन, जगपति बाबू, बॉबी सिम्हा, तीनू आनंद एंड ऐश्वर्या राय। और यहाँ पर जो कि और भी काफ़ी सारी कास्ट देखने को मिली है, जैसे श्री रेड्डी, रामचंद्रन राजू और भी काफ़ी सारी चीज़ें हमें यहाँ पर फिल्म के अंदर देखने को मिली हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर लें जैसे डायलॉग्स वगैरह की, यानी सलार मूवी के डायलॉग्स कितने किसने लिखे हैं, तो संदीप रेड्डी बंदला ने और यहाँ पर हनुमान चौधरी ने और डॉक्टर सूरी ने मिलकर सारे इस फिल्म के डायलॉग्स वगैरह को लिखा हुआ है। प्रोड्यूस किया है विजय किरण गंदूरी ने गंदूर ने और यहाँ पर इस फिल्म को सिनेमेटोग्राफी की है भुवन गौड़ा ने और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि एडिट किया है उज्जवल कुलकर्णी ने, जिन्होंने K G F chapter two movie को डायरेक्ट किया हुआ सॉरी एडिट किया हुआ था। और यहाँ पर म्यूज़िक दिया है रवि बसरूर ने। प्रोडक्शन कंपनी होम्बाले फिल्म्स और डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है सी बिलो। और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था 22 दिसंबर 2023 में और फिल्म का रनिंग टाइम था 175 मिनट। जी हाँ दोस्तों, सेंसर की तरफ से 175 मिनट के रनिंग टाइम के साथ इस फिल्म को थिएटर में रिलीज़ करवाया गया। कंट्री फिल्म की जो कि इंडिया थी और लैंग्वेज ये फिल्म तेलुगु की थी और यहाँ पर कन्नड़ा में भी इस फिल्म को दो लैंग्वेज में शूट किया गया था। और यहाँ पर इस फिल्म का बजट था जो कि 270 करोड़ इस फिल्म में बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया हुआ है 715 करोड़ का विकीपीडिया के थ्रू। और यहाँ पर दोस्तों बात करें अब थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में, तो यहाँ पर जो कि डेब्यू फिल्म थी प्रशांत नील की उग्रम, उग्रम फिल्म से जो कि अपना स्टार्ट लिया था जो कि प्रशांत नील ने। और ये फिल्म जो कि सलार मूवी उसी तरह थी जो कि दो दोस्तों के ऊपर स्टोरी बनाई गई थी, उसी की तरह इस फिल्म में भी स्टोरी देखने को मिली है, लेकिन थोड़े बहुत डिफरेंट देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो एक बड़े पर्दे पर देखने को मिली है सलार वन पार्ट वन जो कि मूवी थी। और इस फिल्म को लगभग 2020 में अनाउंस किया गया था एक फिल्म बनेगी जो कि जिसका नाम सलार होगा और इस फिल्म को डायरेक्ट करेंगे प्रशांत नील। और उसके बाद यहाँ पर जो कि सीज फायर के नाम से इस फिल्म का जो कि टाइटल अनाउंस किया गया जनवरी 2021 में। और यहाँ पर 2023 में इस फिल्म की जो शूटिंग वगैरह थी वो रैप अप की गई थी और यहाँ पर इस फिल्म की शूटिंग को कंप्लीट करवाया गया। उसके बाद इस फिल्म की जो है वीएफएक्स का काम स्टार्ट कर दिया गया और यहाँ पर भी काफ़ी सारी चीज़ें रहती थी। और म्यूज़िक भी जो कंपोज कर रहे थे रवि बसरूर और जो कि एडिट किया हुआ है भुवन गौड़ा ने इस फिल्म को, सॉरी सिनेमाटोग्राफी की उज्ज्वल कुलकर्णी ने इस फिल्म को एडिट किया हुआ है। तो फाइनली इस फिल्म को 22 दिसंबर को 2023 में जो कि रिलीज़ करवाया गया था थिएटर में और फिल्म ने वर्ल्ड वाइडली जो कि एक 715 करोड़ का कलेक्शन करके दिखाया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस एक सुपर हिट और ब्लॉकबस्टर फिल्म रही। अब यहाँ पर दोस्तों स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर हमें 1985 की स्टोरी देखने को मिलती है और यहाँ पर जो कि हमें सारे को जो खान सार की स्टोरी देखने को मिली है। यहाँ पर जो कि वर्धराजन जो कि वर्धा का रोल प्ले करें Prithviraj Sukumaran और देवा का रोल प्ले करें प्रभास इस फिल्म के अंदर, और वो उनकी आपस में बॉन्डिंग और उनकी आपस में जो दोस्ती है उसको दिखाया गया है। और वो जब वर्धा यानी जो कि प्रॉब्लम में पड़ता है तो देवा उन्हें बचाने के लिए आता है खानसार में। और यहाँ पर जो कि ट्विस्ट भी काफ़ी सारे हमें देखने को मिल जाते हैं। इस फिल्म में हमें वायलेंस काफ़ी देखने को मिला है और ब्लडिंग वाले सीन हमें काफ़ी देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो कि मूवी काफ़ी अच्छी है, तो ओवरऑल कहा जाए मूवी काफ़ी इंटरेस्टिंग है और आप जिसको भी पसंद आएगी। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सिंपल लफ्ज़ों में बता दूँ, यहाँ पर आप जिसको दिखाया जाएगा खानसार की स्टोरी। वहाँ पर जो कि एक राजा होता है यानी खानसार यानी वर्ध राजा का फादर जो होता है और उसका एक भाई भी होता है जिसका रोल प्ले करें रामचंद्रन राजू, वो भी होता है। और यहाँ पर जो कि कौन बैठेगा उस सिंहासन पे और यहाँ पर सारा कुछ जो कि लड़ाई शुरू हो जाती है। तो तभी जो कि उनके पास यानी वर्धा के भाई के पास काफ़ी सारे गुंडे होते हैं, लेकिन यानी वर्धा के पास कोई भी जो कि सेना वगैरह नहीं होती। तो वो जाता है अपने दोस्त के पास यानी देवा के पास और उसे लेकर आता है, वही उसकी आर्मी होती है। और सारे जब देखते हैं उसका अवतार और सारे गुंडों को एक ही दम में मार देता है तो सारे डर के भाग जाते हैं। जिस तरह से उनका डर दिखाया गया है, वॉयलेंस देखने को मिला है, बहुत ही आउटस्टैंडिंग था। और यहाँ पर दोस्तों यही स्टोरी देखने को मिली है। लास्ट में हमें काफ़ी जो कि इंटरवल सीन में भी हमें जो कि कुछ चीज़ें देखने को मिली हैं और लास्ट में जो कि क्रेडिट सीन में भी और कुछ नहीं था, सिर्फ जो कि सलार का एक जो कि ट्विस्ट हमें देखने को मिला है। वो क्या था वो आप दोस्त मूवी देखोगे तो आप उसको पता लग जाएगा। अगर मैं बता दूं तो आप दोस्तों ने अगर फिल्म नहीं देखी तो आप दोस्तों को जो कि आप उसका मज़ा भी किरकिरा हो सकता है। तो यहाँ पर वही स्टोरी है और आगे दोस्तों आपकी स्टोरी आगे चलेगी और यहाँ पर जो कि कौन बैठेगा उस सिंहासन पर वो अगले नेक्स्ट फिल्म में दे हमें पता लगेगा और आपस में इनकी जो कि दुश्मनी को भी दिखाया जाएगा, देवा और वर्धा की दुश्मनी को। तो यहाँ पर हम दोस्तों कास्ट की बात करें तो यहाँ पर Prabhas ने देवा का रोल प्ले किया हुआ है, Prithviraj Sukumaran ने इस फिल्म में जो कि वर्धा का रोल प्ले किया हुआ है और यहाँ पर श्रुति हसन ने आध्या का रोल प्ले किया और ऐश्वर्या राव जो कि देवी की मादर का रोल प्ले कर, सॉरी देवा के मादर का रोल प्ले कर रही हैं। जगपति राग जगपति बाबू इस फिल्म में राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। टीनू आनंद इस फिल्म में गौड़वाद जो कि अलियास का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर देवराज जो कि ओम का रोल प्ले कर रहे हैं, ब्रह्मा जी वाली का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर बॉबी सिम्हा भैरवा का रोल प्ले कर रहे हैं और जॉन विजय इस फिल्म में रंगा का रोल प्ले कर रहे हैं, रामाचंद्रन राजू इस फिल्म में रुद्रा राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो कि एम एस चौधरी इस फिल्म में नारंग का रोल प्ले कर रहे हैं, रामना इस फिल्म में रिंडा का रोल प्ले कर रहे हैं, मिमी गोपी इस फिल्म में बिलाल का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर श्रेया रेड्डी जो कि राधा रामा जो कि मन्नार का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जानसी उम्बुलम्मा का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर प्रमोद पंजू जो है ना इस फिल्म में बाची जो कि राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो कि वाजरेट वाजरंट शेट्टी जो है इस फिल्म में विष्णु का रोल प्ले कर रहे हैं, सौरज लोकेश इस फिल्म में चीका का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर जो कि मधु जो कि गुरु स्वामी जो है इस फिल्म में है ना वो रुद्रा राजा की जो कि हैंचमैन है और यहाँ पर रवि भट्ट इस फिल्म में कृष्णनाथ का रोल प्ले कर रहे हैं, नवीन शंकर इस फिल्म में पंडित का रोल प्ले कर रहे हैं, शफी इस फिल्म में थीरू का रोल प्ले कर रहे हैं और पृथ्वीराज इस फिल्म में विलेज सरपंच का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर सप्ता गिरी जो है ना यहाँ पर चंद्रम का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर संपत राम इस फिल्म में वैदा का रोल प्ले कर रहे हैं। तो यहाँ पर दो ये थी कास्ट। और यहाँ पर अब दोस्तों थोड़ा सा बात करें प्रोडक्शन कंपनी की, तो इस फिल्म यानी सलार मूवी की प्रोडक्शन कंपनी है वो है होम्बोले फिल्म्स, जिसने एक जो कि के जी एफ फिल्म को प्रोड्यूस किया हुआ है। तो के जी एफ फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर जो दूसरा पार्ट आया था ना वो ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी, उसने लगभग बारह सौ करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है बॉक्स के ऑफिस के ऊपर। तो यहाँ पर दोस्तों बात की जाए prashanth neel की, तो prashanth neel की फर्स्ट फिल्म डेब्यू फिल्म थी उग्रम। उग्रम फिल्म से ही ये इस फिल्म को यानी सलार मूवी को इंस्पायर किया गया है और यहाँ पर जो कि सलार मूवी को बड़े पर्दे पर लाया गया है। ये फिल्म भी बहुत ही अच्छी लगी ऑडियंस को और ये फिल्म भी काफ़ी इंटरेस्टिंग रही। देखा जाए तो वैसे Prabhas का जो कि करियर बहुत ही जो कि पीक पर इस बार नहीं चल रहा था, बहुत ही ड्रॉप पे चल रहा था, क्योंकि उनकी दो पिछली फिल्में राधे श्याम, आदि पुरुष जो कि बॉक्सेस में बुरी तरह से पीट चुकी थी और यहाँ पर उनकी एक फिल्म पहले भी आई थी साहो, लेकिन वो भी ठीक ठाक चली थी, वो अच्छी फिल्म रही थी। लेकिन जो इनकी दो पिछली फिल्में आई हैं आदि पुरुष और जो कि राधे श्याम की वजह से उनकी काफ़ी जो कि इमेज ख़राब हुई और काफ़ी उनकी जो काफ़ी ट्रोल किया गया और काफ़ी जो कि उनको बुरा भला कहा गया जिस तरह से उन्होंने वो फिल्में दी थी। और उसके बाद उन्होंने जिस तरह से कम बैक किया सलार मूवी से, ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई है वो फिल्म और ऑडियंस ने भी काफ़ी वाहवाही की सलार यानी Prabhas की। और यहाँ पर दोस्तों बात करें अब इस फिल्म के बारे में तो अब दोस्तों बात करते हैं ये फिल्म कहाँ पे OTT पे अवेलेबल है। तो उससे पहले आपको सबसे पहले यहाँ पर जो कि मैं सॉन्ग्स वगैरह के बारे में बात कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर जो इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह हैं वो हिंदी लैंग्वेज वाले आपको सारे के सारे सॉन्ग ट्रैक वगैरह यूट्यूब पर भी आपको देखने और सुनने को मिल जाएंगे। वो टी सीरीज़ के यूट्यूब चैनल पर बाकी सारे सॉन्ग्स आपको बाकी डिफरेंट डिफरेंट चैनल पर देखने को मिल जाएंगे। आप दोस्त सर्च करोगे तो आप दोस्तों को वहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। आप दोस्तों बात करते हैं रिलीज़ के बारे में, तो इस फिल्म को 22 दिसंबर को 2023 में इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था, जो कि ये फिल्म तेलुगु लैंग्वेज के साथ जो कि हिंदी में और बाकी सारी साउथ लैंग्वेज में भी रिलीज़ हुई थी। और इस फिल्म को एम एक्स में रिलीज़ करवाया गया था। और इस फिल्म को बाकी जैसे ये फिल्म को तेलुगु में शूट किया गया था और यहाँ पर बाकी सारे डब्ड वर्जन थे, कन्नड़ा, हिंदी, तमिल और मलयालम लैंग्वेज भी थी। और इस फिल्म को जो कि अडल्ट ए सर्टिफिकेट के साथ रिलीज़ करवाया गया था। और यहाँ पर जो कि ए सर्टिफिकेट के साथ भी इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया हुआ है और यहाँ पर ये फिल्म बॉक्सेस पर ब्लॉकबस्टर रही। अब दोस्तों बात करते हैं इस फिल्म के बारे में कि ये फिल्म अब कहाँ पे आ चुकी है और इस फिल्म के सेकंड पार्ट का क्या नाम होगा। तो आप इसको बता दूँ, इस फिल्म के सेकंड पार्ट का नाम होने वाला है सालार पार्ट टू शौर्यंगा पर्वम, जो कि सेकंड पार्ट का नाम होगा। और ये फिल्म जो कि हिंदी के अंदर भी आप जिसको यूट्यूब पर देखने को मिल जाएगी, सॉरी नेट जो कि ये फिल्म साउथ लैंग्वेज में आपको नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी सारी लैंग्वेज में। और हिंदी में यह फिल्म आपको जो कि डिज्नी हॉटस्टार प्लस पर देखने को मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, हिंदी में आपको डिज्नी हॉटस्टार प्लस पर देखने को मिलेगी। अगर आप दोस्त इंजॉय करना चाहते हो तो इस फिल्म को जाके इंजॉय कर सकते हो, जो कि ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना। अगर आप दोस्तों ने ये फिल्म देखी हो तो आप दोस्तों को ये फिल्म कैसी लगी थी ओपिनियन बताना है और वीडियो को भी लाइक करना है और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना है। Welcome back the another video. तो फाइनली दोस्तों आज बात करने वाला हूं जो कि prabhas की मूवी सालार मूवी के बारे में। तो फाइनली दोस्तों ये फिल्म कहां पे अवेलेबल है, आप दोस्तों इस फिल्म को कैसे देखते हो, वो भी हिंदी लैंग्वेज के अंदर। उससे पहले आप इसको डिस्क्लेमर में बता दूं, अगर आप दोस्त सलार मूवी के बारे में ए टू जेड जानना चाहते हैं, स्टोरी लाइन के बारे में, साथ ही इस फिल्म के प्रॉपर डिटेल बताऊंगा, जो कि इस फिल्म का रिव्यू करूंगा, स्टोरी एक्सप्लेन करूंगा और साथ ही बॉक्स कलेक्शन के बारे में बात करूंगा, डायरेक्शन के बारे में बात करूंगा और यहाँ पर जो कि और भी काफ़ी सारे जैसे म्यूज़िक डिपार्टमेंट और भी काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में बात करूंगा। अगर आप दोस्त इंटरेस्टेड हो तो अब इस वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देख सकते हो। अगर आप दोस्त इंटरेस्टेड नहीं हो तो इस वीडियो को अभी स्किप कर सकते हो, क्योंकि इस वीडियो में सारी डिटेल के साथ बताने वाला हूं, जो कि ये मूवी नहीं होने वाली है, सारी रिव्यू वाली वीडियो होने वाली है। तो वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देखते रहें। तो आज हम बात करें सलार मूवी के बारे में। सलार एक पार्ट वन है और इस पार्ट वन का नाम है सीज़ फायर। जी हाँ दोस्तों, सलार वन जो कि पार्ट वन का नाम है सीज़ फायर और ये एक एक्शन थ्रिलर वाली मूवी थी। और इस फिल्म को जो सेंसर की तरफ से रनिंग टाइम दिया गया वो दो घंटे पचपन मिनट का है, यानी जो कि टू आवर फिफ्टी फाइव मिनट इस फिल्म का रनिंग टाइम है। और यहाँ पर ये एक टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में रिलीज़ की गई, ट्वेंटी टू दिसंबर को टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में रिलीज़ की गई एक्शन थ्रिलर वाली मूवी थी और वॉयलेंस से भरी फिल्म थी। टेन बाई सिक्स पॉइंट फाइव की रेटिंग मिली हुई है ऑडियंस की तरफ से और इस फिल्म को डायरेक्ट किया है prashanth neel ने। जी हाँ दोस्तों, आप सब जानते होंगे prashanth neel को। और इस फिल्म का बजट कितना था और इस फिल्म को जो कि कितनी लैंग्वेज में जो कि शूट किया गया था और ये फिल्म कैसी रही और ऑडियंस को कैसी लगी, इस फिल्म ने टोटल बॉक्स पे कितना कलेक्शन किया, सारी बात करूंगा। तो वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देखते रहिए। सबसे पहले हम यहाँ पर अब चलते हैं जी जो कि बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में। तो यहाँ पर हम बात करेंगे फर्स्ट डे के बॉक्सेस के बारे में और यहाँ पर बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में टोटल बात करेंगे कि इस फिल्म ने जो कि बॉक्सेस पर कितना कलेक्शन किया हुआ था और इस फिल्म ने टोटली इस फिल्म ने कितना कलेक्शन किया है। तो आप दोस्त वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखना है और इंटरेस्टेड हो तो सब्सक्राइब भी कर देना है चैनल को। तो यहाँ पर हम दोस्तों फर्स्ट डे की बात करें तो लगभग इस फिल्म ने जो कि फर्स्ट डे में 173 करोड़ का कलेक्शन किया था। जी हाँ दोस्तों, एक सौ चौहत्तर करोड़ का इस फिल्म ने जो कि वर्ल्ड वाइडली कलेक्शन किया था फर्स्ट डे के अंदर। और यहाँ पर इस फिल्म ने जो कि बाकी बात की जाए इंडिया से तो इस फिल्म ने लगभग 80 टू 90 करोड़ से इंडिया के से इस फिल्म ने जो कि कलेक्शन किया हुआ था तेलंगाना और यहाँ पर हिंदी को वर्जन को मिला के, साउथ वर्जन सारे मिला के और हिंदी वर्जन मिला के लगभग इस फिल्म ने 90 करोड़ का कलेक्शन किया था। और बाकी ओवरसीज से भी इस फिल्म ने जो कि 80 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। तो टोटली इस फिल्म ने 170 करोड़ का कलेक्शन किया था फर्स्ट डे के अंदर। और यह फिल्म जो कि बॉक्स पे ऑल टाइम रिकॉर्डेड फिल्म रही थी और इस फिल्म ने फर्स्ट डे में ही बहुत ही अच्छी ओपनिंग ली। लेकिन दोस्तों ख़ास बात यह भी है कि इस फिल्म ने क्लैश किया होता है शाहरुख खान की फिल्म यानी डंकी से, लेकिन डंकी जो कि शाहरुख खान की फ़ैन बेस भी काफ़ी अच्छी है, लेकिन फिर भी इस फिल्म यानी सलार ने अपनी बाजी मारी और फर्स्ट डे में जो कि रिकॉर्डेबल कलेक्शन करके दिखाया। और ये फिल्म ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई है। तो आप दोस्तों ने देखी हुई तो आप सुने कैसी लगी ये फिल्म, आपको कमेंट बॉक्स में ओपिनियन लाजमी बताना है। और यहाँ पर दोस्तों हम बात करेंगे आगे काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में, तो आप सुने वीडियो को लास्ट तक देखते रहना है, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस फिल्म के बारे में, जैसे जो कि इस फिल्म ने कितना कलेक्शन किया हुआ था, फर्स्ट डे के अंदर कितना किया, सेकंड डे में कितना किया, और यहाँ पर जो कि सारा को डिटेल बताने वाला हूँ। तो आप दोस्तों ने वीडियो को लाजमी देखने रहना है। यहाँ पर दोस्तों हम बात करें जो कि फर्स्ट डे में इस फिल्म ने 173 करोड़ का कलेक्शन किया, सेकंड डे के अंदर भी लगभग इस फिल्म ने 120 करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया हुआ है। और यहाँ पर इस फिल्म ने तीन दिन के अंदर लगभग 375 करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया था। और यह फिल्म जो कि फर्स्ट वीकेंड में ही लगभग 400-500 करोड़ के आसपास पहुंच चुकी थी। और यहाँ पर दोस्तों इस फिल्म ने जो कि लगभग जो कि तीन वीक्स में ये फिल्म जो कि बॉक्सेस से बाहर हुई थी, तीन वीक्स के बाद या चार वीक्स लेकिन लगी रही, लेकिन बॉक्सेस पर इतना रिस्पॉन्स नहीं आ रहा था, इसी वजह से इस फिल्म को लगभग तीन से चार वीक्स के बाद बॉक्सेस से हटा दिया गया। और फिल्म ने टोटली जो कि वर्ल्ड वाइड बॉक्सेस पर कलेक्शन किया हुआ है जो कि सिर्फ सात सौ पैंसठ करोड़ के आसपास, और इस फिल्म का बजट था 270 करोड़। और इस फिल्म ने जो कि वर्ल्ड वाइडली सात सौ पैंसठ करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया हुआ है। तो ये फिल्म हज़ार करोड़ के क्लब में नहीं पहुंच पाई, लेकिन फिर भी इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया है और ये फिल्म भी ऑडियंस को काफ़ी पसंद आई है। जिस तरह से फिल्म के अंदर हमें वायलेंस देखने को मिला है, जिस तरह से हमें फिल्म के अंदर और भी काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिली हैं, तो वो भी हम बात करेंगे आगे। जैसे यहाँ पर Salaar part one cease fire जो कि इस फिल्म का जो है ट्रांसलेशन किया गया है तो इसका नाम बनता है कमांडर या सिपा सलार। और यहाँ पर ये 2023 की Indian Telugu लैंग्वेज की एपिक एक्शन थ्रिलर वाली फिल्म थी। डायरेक्टर जो कि राइट किया हुआ था इस फिल्म की स्टोरी को जो कि राइट किया था प्रशांत नील ने, डायरेक्ट भी प्रशांत नील ने किया हुआ है। प्रोड्यूसर हैं विजय किरण गंजुंदर और यहाँ पर प्रभास लीड कास्ट में हमें देखने को मिले थे और Prithviraj Sukumaran लीड जो कि विलन के रोल में देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो कि सपोर्टिंग कास्ट में हमें देखने को मिली है श्रुति हसन, जगपति बाबू, बॉबी सिम्हा, तीनू आनंद एंड ऐश्वर्या राय। और यहाँ पर जो कि और भी काफ़ी सारी कास्ट देखने को मिली है जैसे श्री रेड्डी, रामचंद्रन राजू और भी काफ़ी सारी चीज़ें हमें यहाँ पर फिल्म के अंदर देखने को मिली हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर लें जैसे डायलॉग्स वगैरह की, यानी सलार मूवी के डायलॉग्स कितने किसने लिखे हैं तो संदीप रेड्डी बंदला ने और यहाँ पर हनुमान चौधरी ने और डॉक्टर सूरी ने मिलकर सारे इस फिल्म के डायलॉग्स वगैरह को लिखा हुआ है। प्रोड्यूस किया है विजय किरण गंदूरी ने गंदूर ने और यहाँ पर इस फिल्म को सिनेमेटोग्राफी की है भुवन गौड़ा ने और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि एडिट किया है उज्जवल कुलकर्णी ने, जिन्होंने K G F chapter two movie को डायरेक्ट किया हुआ सॉरी एडिट किया हुआ था। और यहाँ पर म्यूज़िक दिया है रवि बसरूर ने। प्रोडक्शन कंपनी होम्बाले फिल्म्स और डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है सी बिलो। और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था 22 दिसंबर 2023 में और फिल्म का रनिंग टाइम था 175 मिनट। जी हाँ दोस्तों, सेंसर की तरफ से 175 मिनट के रनिंग टाइम के साथ इस फिल्म को थिएटर में रिलीज़ करवाया गया। कंट्री फिल्म की जो कि इंडिया थी और लैंग्वेज ये फिल्म तेलुगु की थी और यहाँ पर कन्नड़ा में भी इस फिल्म को दो लैंग्वेज में शूट किया गया था। और यहाँ पर इस फिल्म का बजट था जो कि 270 करोड़, इस फिल्म में Box - Office Collection किया हुआ है 715 करोड़ का विकीपीडिया के थ्रू। और यहाँ पर दोस्तों बात करें अब थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में तो यहाँ पर जो कि डेब्यू फिल्म थी प्रशांत नील की उग्रम उग्रम फिल्म से जो कि अपना स्टार्ट लिया था जो कि प्रशांत नील ने। और ये फिल्म जो कि सलार मूवी उसी तरह थी जो कि दो दोस्तों के ऊपर स्टोरी बनाई गई थी, उसी की तरह इस फिल्म में भी स्टोरी देखने को मिली है, लेकिन थोड़े बहुत डिफरेंट देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो एक बड़े पर्दे पर देखने को मिली है सलार वन पार्ट वन जो कि मूवी थी। और इस फिल्म को लगभग 2020 में अनाउंस किया गया था एक फिल्म बनेगी जो कि जिसका नाम सलार होगा और इस फिल्म को डायरेक्ट करेंगे प्रशांत नील। और उसके बाद यहाँ पर जो कि सीज फायर के नाम से इस फिल्म का जो कि टाइटल अनाउंस किया गया जनवरी 2021 में। और यहाँ पर 2023 में इस फिल्म की जो शूटिंग वगैरह थी वो रैप अप की गई थी और यहाँ पर इस फिल्म की शूटिंग को कंप्लीट करवाया गया। उसके बाद इस फिल्म की जो है वीएफएक्स का काम स्टार्ट कर दिया गया और यहाँ पर भी काफ़ी सारी चीज़ें रहती थी और म्यूज़िक भी जो कंपोज कर रहे थे रवि बसरूर और जो कि एडिट किया हुआ है भुवन गौड़ा ने इस फिल्म को, सॉरी सिनेमेटोग्राफी की उज्ज्वल कुलकर्णी ने इस फिल्म को एडिट किया हुआ है। तो फाइनली इस फिल्म को 22 दिसंबर को 2023 में जो कि रिलीज़ करवाया गया था थिएटर में और फिल्म ने वर्ल्ड वाइडली जो कि एक 715 करोड़ का कलेक्शन करके दिखाया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस एक सुपर हिट और ब्लॉकबस्टर फिल्म रही।
अब यहाँ पर दोस्तों स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर हमें 1985 की स्टोरी देखने को मिलती है और यहाँ पर जो कि हमें सारे को जो खान सार की स्टोरी देखने को मिली है। यहाँ पर जो कि वर्धराजन जो कि वर्धा का रोल प्ले करें Prithviraj Sukumaran और देवा का रोल प्ले करें प्रभास इस फिल्म के अंदर, और वो उनकी आपस में बॉन्डिंग और उनकी आपस में जो दोस्ती है उसको दिखाया गया है। और वो जब वर्धा यानी जो कि प्रॉब्लम में पड़ता है तो देवा उन्हें बचाने के लिए आता है खानसार में। और यहाँ पर जो कि ट्विस्ट भी काफ़ी सारे हमें देखने को मिल जाते हैं। इस फिल्म में हमें वायलेंस काफ़ी देखने को मिला है और ब्लडिंग वाले सीन हमें काफ़ी देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो कि मूवी काफ़ी अच्छी है, तो ओवरऑल कहा जाए मूवी काफ़ी इंटरेस्टिंग है और आप उसको भी पसंद आएगी। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सिंपल लफ्ज़ों में बता दूँ, यहाँ पर आप जिसको दिखाया जाएगा खानसार की स्टोरी। वहाँ पर जो कि एक राजा होता है यानी खानसार यानी वर्ध राजा का फादर जो होता है और उसका एक भाई भी होता है जिसका रोल प्ले करें रामचंद्रन राजू, वो भी होता है। और यहाँ पर जो कि कौन बैठेगा उस सिंहासन पे, और यहाँ पर सारा कुछ जो कि लड़ाई शुरू हो जाती है। तो तभी जो कि उनके पास यानी वर्धा के भाई के पास काफ़ी सारे गुंडे होते हैं, लेकिन यानी वर्धा के पास कोई भी जो कि सेना वगैरह नहीं होती। तो वो जाता है अपने दोस्त के पास यानी देवा के पास और उसे लेकर आता है, वही उसकी आर्मी होती है। और सारे जब देखते हैं उसका अवतार और सारे गुंडों को एक ही दम में मार देता है तो सारे डर के भाग जाते हैं। जिस तरह से उनका डर दिखाया गया है, वॉयलेंस देखने को मिला है, बहुत ही आउटस्टैंडिंग था। और यहाँ पर दोस्तों यही स्टोरी देखने को मिली है। लास्ट में हमें काफ़ी जो कि इंटरवल सीन में भी हमें जो कि कुछ चीज़ें देखने को मिली हैं और लास्ट में जो कि क्रेडिट सीन में भी और कुछ नहीं था, सिर्फ जो कि सलार का एक जो कि ट्विस्ट हमें देखने को मिला है। वो क्या था वो आप दोस्त मूवी देखोगे तो आप उसको पता लग जाएगा। अगर मैं बता दूं तो आप दोस्तों ने अगर फिल्म नहीं देखी तो आप दोस्तों को जो कि आप उसका मज़ा भी किरकिरा हो सकता है। तो यहाँ पर वही स्टोरी है और आगे दोस्तों आपकी स्टोरी आगे चलेगी और यहाँ पर जो कि कौन बैठेगा उस सिंहासन पर वो अगले नेक्स्ट फिल्म में दे हमें पता लगेगा। और आपस में इनकी जो कि दुश्मनी को भी दिखाया जाएगा, देवा और वर्धा की दुश्मनी को। तो यहाँ पर हम दोस्तों कास्ट की बात करें तो यहाँ पर प्रभास ने देवा का रोल प्ले किया हुआ है, Prithviraj Sukumaran ने इस फिल्म में जो कि वर्धा का रोल प्ले किया हुआ है और यहाँ पर श्रुति हसन ने आध्या का रोल प्ले किया और ऐश्वर्या राव जो कि देवी की मादर का रोल प्ले कर सॉरी देवा के मादर का रोल प्ले कर रही हैं। जगपति राग जगपति बाबू इस फिल्म में राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। टीनू आनंद इस फिल्म में गौड़वाद जो कि अलियास का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर देवराज जो कि ओम का रोल प्ले कर रहे हैं, ब्रह्मा जी वाली का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर बॉबी सिम्हा भैरवा का रोल प्ले कर रहे हैं और जॉन विजय इस फिल्म में रंगा का रोल प्ले कर रहे हैं, रामाचंद्रन राजू इस फिल्म में रुद्रा राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो कि एम एस चौधरी इस फिल्म में नारंग का रोल प्ले कर रहे हैं, रामना इस फिल्म में रिंडा का रोल प्ले कर रहे हैं, मिमी गोपी इस फिल्म में बिलाल का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर श्रेया रेड्डी जो कि राधा रामा जो कि मन्नार का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जानशी उम्बुलम्मा का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर प्रमोद पंजू जो है ना इस फिल्म में बाची जो कि राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो कि वाजरेट वाजरंट शेट्टी जो है इस फिल्म में विष्णु का रोल प्ले कर रहे हैं। सौरज लोकेश इस फिल्म में चीका का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो कि मधु जो कि गुरु स्वामी जो है इस फिल्म में है ना वो रुद्रा राजा की जो कि हैंचमैन है। और यहाँ पर रवि भाट इस फिल्म में कृष्णनाथ का रोल प्ले कर रहे हैं। नवीन शंकर इस फिल्म में पंडित का रोल प्ले कर रहे हैं। शफ़ी इस फिल्म में थीरू का रोल प्ले कर रहे हैं। और पृथ्वीराज इस फिल्म में विलेज सरपंच का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर सप्तागिरी जो है ना यहाँ पर चंद्रम का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर संपत राम इस फिल्म में वैदा का रोल प्ले कर रहे हैं। तो यहाँ पर दो ये थी कास्ट। और यहाँ पर अब दोस्तों थोड़ा सा बात करें प्रोडक्शन कंपनी की, तो इस फिल्म यानी सलार मूवी की प्रोडक्शन कंपनी है वो है होम्बोले फिल्म्स, जिसने जो कि के जी एफ फिल्म को प्रोड्यूस किया हुआ है। तो के जी एफ फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर जो दूसरा पार्ट आया था ना वो ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी, उसने लगभग बारह सौ करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है बॉक्स के ऑफिस के ऊपर। तो यहाँ पर दोस्तों बात की जाए prashanth neel की, तो prashanth neel की फर्स्ट फिल्म डेब्यू फिल्म थी उग्रम। उग्रम फिल्म से ही ये इस फिल्म को यानी सलार मूवी को इंस्पायर किया गया है। और यहाँ पर जो कि सलार मूवी को बड़े पर्दे पर लाया गया है। ये फिल्म भी बहुत ही अच्छी लगी ऑडियंस को और ये फिल्म भी काफ़ी इंटरेस्टिंग रही। देखा जाए तो वैसे प्रभास का जो कि करियर बहुत ही जो कि पीक पर इस बार नहीं चल रहा था, बहुत ही ड्रॉप पे चल रहा था, क्योंकि उनकी दो पिछली फिल्में राधे श्याम, आदि पुरुष जो कि बॉक्सेस में बुरी तरह से पीट चुकी थी। और यहाँ पर उनकी एक फिल्म पहले भी आई थी साहो, लेकिन वो भी ठीक ठाक चली थी, वो अच्छी फिल्म रही थी। लेकिन जो इनकी दो पिछली फिल्में आई हैं आदि पुरुष और जो कि राधे श्याम की वजह से उनकी काफ़ी जो कि इमेज ख़राब हुई और काफ़ी उनकी जो काफ़ी ट्रोल किया गया और काफ़ी जो कि उनको बुरा भला कहा गया जिस तरह से उन्होंने वो फिल्में दी थी। और उसके बाद उन्होंने जिस तरह से कम बैक किया सलार मूवी से, ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई है वो फिल्म और ऑडियंस ने भी काफ़ी वाहवाही की सलार यानी प्रभास की। और यहाँ पर दोस्तों बात करें अब इस फिल्म के बारे में, तो अब दोस्तों बात करते हैं ये फिल्म कहाँ पे OTT पे अवेलेबल है। तो उससे पहले आपको सबसे पहले यहाँ पर जो कि मैं सॉन्ग्स वगैरह के बारे में बात कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर जो इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह हैं वो हिंदी लैंग्वेज वाले आपको सारे के सारे सॉन्ग ट्रैक वगैरह यूट्यूब पर भी आपको देखने और सुनने को मिल जाएंगे। वो टी सीरीज़ के यूट्यूब चैनल पर बाकी सारे सॉन्ग्स आपको बाकी डिफरेंट डिफरेंट चैनल पर देखने को मिल जाएंगे। आप तो सर्च करोगे तो आप दोस्तों को वहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। अब दोस्तों बात करते हैं रिलीज़ के बारे में, तो इस फिल्म को 22 दिसंबर को 2023 में इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था, जो कि ये फिल्म तेलुगु लैंग्वेज के साथ जो कि हिंदी में और बाकी सारी साउथ लैंग्वेज में भी रिलीज़ हुई थी। और इस फिल्म को एम एक्स में रिलीज़ करवाया गया था। और इस फिल्म को बाकी जैसे ये फिल्म को तेलुगु में शूट किया गया था और यहाँ पर बाकी सारे डब्ड वर्जन थे, कन्नड़ा, हिंदी, तमिल और मलयालम लैंग्वेज भी थी। और इस फिल्म को जो कि अडल्ट ए सर्टिफिकेट के साथ रिलीज़ करवाया गया था। और यहाँ पर जो कि ए सर्टिफिकेट के साथ भी इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया हुआ है और यहाँ पर ये फिल्म बॉक्सेस पर ब्लॉकबस्टर रही। अब दोस्तों बात करते हैं इस फिल्म के बारे में कि ये फिल्म अब कहाँ पे आ चुकी है और इस फिल्म के सेकंड पार्ट का क्या नाम होगा। तो आप इसको बता दूँ, इस फिल्म के सेकंड पार्ट का नाम होने वाला है सालार पार्ट टू शौर्यंगा पर्वम, जो कि सेकंड पार्ट का नाम होगा। और ये फिल्म जो कि हिंदी के अंदर भी आप जिसको यूट्यूब पर देखने को मिल जाएगी, सॉरी नेट जो कि ये फिल्म साउथ लैंग्वेज में आपको नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी सारी लैंग्वेज में, और हिंदी में यह फिल्म आपको जो कि डिज्नी हॉटस्टार प्लस पर देखने को मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, हिंदी में आपको डिज्नी हॉटस्टार प्लस पर देखने को मिलेगी। अगर आप दोस्त इंजॉय करना चाहते हो तो इस फिल्म को जाके इंजॉय कर सकते हो, जो कि ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना। अगर आप दोस्तों ने ये फिल्म देखी हो तो आप दोस्तों को ये फिल्म कैसी लगी थी ओपिनियन बताना है, और वीडियो को भी लाइक करना है और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना है। Welcome back the another video. तो फाइनली दोस्तों आज बात करने वाला हूं जो कि प्रभास की मूवी सालार मूवी के बारे में। तो फाइनली दोस्तों ये फिल्म कहां पे अवेलेबल है, आप दोस्तों इस फिल्म को कैसे देखते हो, वो भी हिंदी लैंग्वेज के अंदर। उससे पहले आप इसको डिस्क्लेमर में बता दूं, अगर आप दोस्त सलार मूवी के बारे में ए टू जेड जानना चाहते हैं, स्टोरी लाइन के बारे में, साथ ही इस फिल्म के प्रॉपर डिटेल बताऊंगा, जो कि इस फिल्म का रिव्यू करूंगा, स्टोरी एक्सप्लेन करूंगा और साथ ही बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में बात करूंगा, डायरेक्शन के बारे में बात करूंगा और यहाँ पर जो कि और भी काफ़ी सारे जैसे म्यूज़िक डिपार्टमेंट और भी काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में बात करूंगा। अगर आप दोस्त इंटरेस्टेड हो तो अब इस वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देख सकते हो। अगर आप दोस्त इंटरेस्टेड नहीं हो तो इस वीडियो को अभी स्किप कर सकते हो, क्योंकि इस वीडियो में सारी डिटेल के साथ बताने वाला हूं, जो कि ये मूवी नहीं होने वाली है, सारी रिव्यू वाली वीडियो होने वाली है। तो वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देखते रहें। तो आज हम बात करें सलार मूवी के बारे में। सलार एक पार्ट वन है और इस पार्ट वन का नाम है सीज़ फायर। जी हाँ दोस्तों, सलार वन जो कि पार्ट वन का नाम है सीज़ फायर और ये एक एक्शन थ्रिलर वाली मूवी थी। और इस फिल्म को जो सेंसर की तरफ से रनिंग टाइम दिया गया वो दो घंटे पचपन मिनट का है, यानी जो कि टू आवर फिफ्टी फाइव मिनट इस फिल्म का रनिंग टाइम है। और यहाँ पर ये एक टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में रिलीज़ की गई, ट्वेंटी टू दिसंबर को टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में रिलीज़ की गई एक्शन थ्रिलर वाली मूवी थी और वॉयलेंस से भरी फिल्म थी। टेन बाई सिक्स पॉइंट फाइव की रेटिंग मिली हुई है ऑडियंस की तरफ से और इस फिल्म को डायरेक्ट किया है prashanth neel ने। जी हाँ दोस्तों, आप सब जानते होंगे prashanth neel को। और इस फिल्म का बजट कितना था और इस फिल्म को जो कि कितनी लैंग्वेज में जो कि शूट किया गया था और ये फिल्म कैसी रही और ऑडियंस को कैसी लगी, इस फिल्म ने टोटल बॉक्स ऑफिस पर कितना कलेक्शन किया, सारी बात करूँगा। तो वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देखते रहिए। सबसे पहले हम यहाँ पर अब चलते हैं जी जो कि बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में। तो यहाँ पर हम बात करेंगे फर्स्ट डे के बॉक्सेस के बारे में और यहाँ पर बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में टोटल बात करेंगे कि इस फिल्म ने जो कि बॉक्सेस पर कितना कलेक्शन किया हुआ था और इस फिल्म ने टोटली इस फिल्म ने कितना कलेक्शन किया है। तो आप दोस्त वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखना है और इंटरेस्टेड हो तो सब्सक्राइब भी कर देना है चैनल को। तो यहाँ पर हम दोस्तों फर्स्ट डे की बात करें तो लगभग इस फिल्म ने जो कि फर्स्ट डे में 173 करोड़ का कलेक्शन किया था। जी हाँ दोस्तों, एक सौ चौहत्तर करोड़ का इस फिल्म ने जो कि वर्ल्ड वाइडली कलेक्शन किया था फर्स्ट डे के अंदर।
और यहाँ पर इस फिल्म ने जो कि बाकी बात की जाए इंडिया से, तो इस फिल्म ने लगभग 80 टू 90 करोड़ से इंडिया के से इस फिल्म ने जो कि कलेक्शन किया हुआ था तेलंगाना और यहाँ पर हिंदी को वर्जन को मिला के, साउथ वर्जन सारे मिला के और हिंदी वर्जन मिला के लगभग इस फिल्म ने 90 करोड़ का कलेक्शन किया था। और बाकी ओवरसीज से भी इस फिल्म ने जो कि 80 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। तो टोटली इस फिल्म ने 170 करोड़ का कलेक्शन किया था फर्स्ट डे के अंदर। और यह फिल्म जो कि बॉक्स पे ऑल टाइम रिकॉर्डेड फिल्म रही थी और इस फिल्म ने फर्स्ट डे में ही बहुत ही अच्छी ओपनिंग ली। लेकिन दोस्तों ख़ास बात यह भी है कि इस फिल्म ने क्लैश किया होता है शाहरुख खान की फिल्म यानी डंकी से, लेकिन डंकी जो कि शाहरुख खान की फ़ैन बेस भी काफ़ी अच्छी है, लेकिन फिर भी इस फिल्म यानी सलार ने अपनी बाजी मारी और फर्स्ट डे में जो कि रिकॉर्डेबल कलेक्शन करके दिखाया। और ये फिल्म ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई है। तो आप दोस्तों ने देखी हुई तो आप सुने कैसी लगी ये फिल्म, आपको कमेंट बॉक्स में ओपिनियन लाजमी बताना है। और यहाँ पर दोस्तों हम बात करेंगे आगे काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में, तो आप सुने वीडियो को लास्ट तक देखते रहना है, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस फिल्म के बारे में, जैसे जो कि इस फिल्म ने कितना कलेक्शन किया हुआ था, फर्स्ट डे के अंदर कितना किया, सेकंड डे में कितना किया, और यहाँ पर जो कि सारा को डिटेल बताने वाला हूँ। तो आप दोस्तों ने वीडियो को लाजमी देखने रहना है। यहाँ पर दोस्तों हम बात करें जो कि फर्स्ट डे में इस फिल्म ने 173 करोड़ का कलेक्शन किया, सेकंड डे के अंदर भी लगभग इस फिल्म ने 120 करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया हुआ है। और यहाँ पर इस फिल्म ने तीन दिन के अंदर लगभग 375 करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया था। और यह फिल्म जो कि फर्स्ट वीकेंड में ही लगभग 400-500 करोड़ के आसपास पहुंच चुकी थी। और यहाँ पर दोस्तों इस फिल्म ने जो कि लगभग जो कि तीन वीक्स में ये फिल्म जो कि बॉक्सेस से बाहर हुई थी, तीन वीक्स के बाद या चार वीक्स लेकिन लगी रही, लेकिन बॉक्सेस पर इतना रिस्पॉन्स नहीं आ रहा था, इसी वजह से इस फिल्म को लगभग तीन से चार वीक्स के बाद बॉक्सेस से हटा दिया गया। और फिल्म ने टोटली जो कि वर्ल्ड वाइड बॉक्सेस पर कलेक्शन किया हुआ है जो कि सिर्फ सात सौ पैंसठ करोड़ के आसपास, और इस फिल्म का बजट था 270 करोड़। और इस फिल्म ने जो कि वर्ल्ड वाइडली सात सौ पैंसठ करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया हुआ है। तो ये फिल्म हज़ार करोड़ के क्लब में नहीं पहुंच पाई, लेकिन फिर भी इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया है और ये फिल्म भी ऑडियंस को काफ़ी पसंद आई है। जिस तरह से फिल्म के अंदर हमें वायलेंस देखने को मिला है, जिस तरह से हमें फिल्म के अंदर और भी काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिली हैं, तो वो भी हम बात करेंगे आगे। जैसे यहाँ पर सलार पार्ट वन सीज़ फायर जो कि इस फिल्म का जो है ट्रांसलेशन किया गया है, तो इसका नाम बनता है कमांडर या सिपा सलार। और यहाँ पर ये 2023 की इंडियन तेलुगु लैंग्वेज की एपिक एक्शन थ्रिलर वाली फिल्म थी। डायरेक्टर जो कि राइट किया हुआ था इस फिल्म की स्टोरी को जो कि राइट किया था prashanth neel ने, डायरेक्ट भी prashanth neel ने किया हुआ है। प्रोड्यूसर हैं विजय किरण गंजुंदर। और यहाँ पर प्रभास लीड कास्ट में हमें देखने को मिले थे और Prithviraj Sukumaran लीड जो कि विलन के रोल में देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो कि सपोर्टिंग कास्ट में हमें देखने को मिली है श्रुति हसन, जगपति बाबू, बॉबी सिम्हा, तीनू आनंद एंड ऐश्वर्या राय। और यहाँ पर जो कि और भी काफ़ी सारी कास्ट देखने को मिली है, जैसे श्री रेड्डी, रामचंद्रन राजू, और भी काफ़ी सारी चीज़ें हमें यहाँ पर फिल्म के अंदर देखने को मिली हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर लें जैसे डायलॉग्स वगैरह की, यानी सलार मूवी के डायलॉग्स कितने किसने लिखे हैं तो संदीप रेड्डी बंदला ने और यहाँ पर हनुमान चौधरी ने और डॉक्टर सूरी ने मिलकर सारे इस फिल्म के डायलॉग्स वगैरह को लिखा हुआ है। प्रोड्यूस किया है विजय किरण गंदूरी ने, गंदूर ने और यहाँ पर इस फिल्म को सिनेमाटोग्राफी की है भुवन गौड़ा ने और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि एडिट किया है उज्जवल कुलकर्णी ने, जिन्होंने K G F chapter two movie को डायरेक्ट किया हुआ, सॉरी एडिट किया हुआ था। और यहाँ पर म्यूज़िक दिया है रवि बसरूर ने। प्रोडक्शन कंपनी होम्बाले फिल्म्स और डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है सी बिलो। और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था 22 दिसंबर 2023 में और फिल्म का रनिंग टाइम था 175 मिनट। जी हाँ दोस्तों, सेंसर की तरफ से 175 मिनट के रनिंग टाइम के साथ इस फिल्म को थिएटर में रिलीज़ करवाया गया। कंट्री फिल्म की जो कि इंडिया थी और लैंग्वेज ये फिल्म तेलुगु की थी और यहाँ पर कन्नड़ा में भी इस फिल्म को दो लैंग्वेज में शूट किया गया था। और यहाँ पर इस फिल्म का बजट था जो कि 270 करोड़ इस फिल्म में Box - Office Collection किया हुआ है 715 करोड़ का विकिपीडिया के थ्रू। और यहाँ पर दोस्तों बात करें अब थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में तो यहाँ पर जो कि डेब्यू फिल्म थी प्रशांत नील की उग्रम, उग्रम फिल्म से जो कि अपना स्टार्ट लिया था जो कि प्रशांत नील ने। और ये फिल्म जो कि सलार मूवी उसी तरह थी जो कि दो दोस्तों के ऊपर स्टोरी बनाई गई थी, उसी की तरह इस फिल्म में भी स्टोरी देखने को मिली है, लेकिन थोड़े बहुत डिफरेंट देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो एक बड़े पर्दे पर देखने को मिली है सलार वन पार्ट वन जो कि मूवी थी। और इस फिल्म को लगभग 2020 में अनाउंस किया गया था एक फिल्म बनेगी जो कि जिसका नाम सलार होगा और इस फिल्म को डायरेक्ट करेंगे प्रशांत नील। और उसके बाद यहाँ पर जो कि सीज़ फायर के नाम से इस फिल्म का जो कि टाइटल अनाउंस किया गया जनवरी 2021 में। और यहाँ पर 2023 में इस फिल्म की जो शूटिंग वगैरह थी वो रैप अप की गई थी और यहाँ पर इस फिल्म की शूटिंग को कंप्लीट करवाया गया। उसके बाद इस फिल्म की जो है वी एफ एक्स का काम स्टार्ट कर दिया गया और यहाँ पर भी काफ़ी सारी चीज़ें रहती थी और म्यूज़िक भी जो कंपोज कर रहे थे रवि बसरूर और जो कि एडिट किया हुआ है भुवन गौड़ा ने इस फिल्म को, सॉरी सिनेमाटोग्राफी किया उज्ज्वल कुलकर्णी ने इस फिल्म को एडिट किया हुआ है। तो फाइनली इस फिल्म को 22 दिसंबर को 2023 में जो कि रिलीज़ करवाया गया था थिएटर में और फिल्म ने वर्ल्ड वाइडली जो कि एक 715 करोड़ का कलेक्शन करके दिखाया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस एक सुपर हिट और ब्लॉकबस्टर फिल्म रही। अब यहाँ पर दोस्तों स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर हमें 1985 की स्टोरी देखने को मिलती है और यहाँ पर जो कि हमें सारे को जो खान सार की स्टोरी देखने को मिली है। यहाँ पर जो कि वरदराजन जो कि वर्धा का रोल प्ले करें Prithviraj Sukumaran और देवा का रोल प्ले करें प्रभास इस फिल्म के अंदर, और वो उनकी आपस में बॉन्डिंग और उनकी आपस में जो दोस्ती है उसको दिखाया गया है। और वो जब वर्धा यानी जो कि प्रॉब्लम में पड़ता है तो देवा उन्हें बचाने के लिए आता है खानसार में। और यहाँ पर जो कि ट्विस्ट भी काफ़ी सारे हमें देखने को मिल जाते हैं। इस फिल्म में हमें वायलेंस काफ़ी देखने को मिला है और ब्लडिंग वाले सीन हमें काफ़ी देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो कि मूवी काफ़ी अच्छी है, तो ओवरऑल कहा जाए मूवी काफ़ी इंटरेस्टिंग है और आप जिसको भी पसंद आएगी। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सिंपल लफ्ज़ों में बता दूँ, यहाँ पर आप जिसको दिखाया जाएगा खानसार की स्टोरी, वहाँ पर जो कि एक राजा होता है यानी खानसार यानी वर्ध राजा का फादर जो होता है और उसका एक भाई भी होता है जिसका रोल प्ले करें रामचंद्रन राजू, वो भी होता है। और यहाँ पर जो कि कौन बैठेगा उस सिंहासन पे और यहाँ पर सारा कुछ जो कि लड़ाई शुरू हो जाती है। तो तभी जो कि उनके पास यानी वर्धा के भाई के पास काफ़ी सारे गुंडे होते हैं, लेकिन यानी वर्धा के पास कोई भी जो कि सेना वगैरह नहीं होती। तो वो जाता है अपने दोस्त के पास यानी देवा के पास और उसे लेकर आता है, वही उसकी आर्मी होती है। और सारे जब देखते हैं उसका अवतार और सारे गुंडों को एक ही दम में मार देता है तो सारे डर के भाग जाते हैं। जिस तरह से उनका डर दिखाया गया है, वॉयलेंस देखने को मिला है, बहुत ही आउटस्टैंडिंग था। और यहाँ पर दोस्तों यही स्टोरी देखने को मिली है। लास्ट में हमें काफ़ी जो कि इंटरवल सीन में भी हमें जो कि कुछ चीज़ें देखने को मिली हैं और लास्ट में जो कि क्रेडिट सीन में भी और कुछ नहीं था, सिर्फ जो कि सालार का एक जो कि ट्विस्ट हमें देखने को मिला है। वो क्या था वो आप दोस्त मूवी देखोगे तो आप उसको पता लग जाएगा। अगर मैं बता दूं तो आप दोस्तों ने अगर फिल्म नहीं देखी तो आप दोस्तों को जो कि आप उसका मज़ा भी किरकिरा हो सकता है। तो यहाँ पर वही स्टोरी है और आगे दोस्तों आपकी स्टोरी आगे चलेगी और यहाँ पर जो कि कौन बैठेगा उस सिंहासन पर वो अगले नेक्स्ट फिल्म में दे हमें पता लगेगा। और आपस में इनकी जो कि दुश्मनी को भी दिखाया जाएगा, देवा और वर्धा की दुश्मनी को। तो यहाँ पर हम दोस्तों कास्ट की बात करें तो यहाँ पर प्रभास ने देवा का रोल प्ले किया हुआ है, Prithviraj Sukumaran ने इस फिल्म में जो कि वर्धा का रोल प्ले किया हुआ है और यहाँ पर श्रुति हसन ने आध्या का रोल प्ले किया और ऐश्वर्या राव जो कि देवी की मादर का रोल प्ले कर, सॉरी देवा के मादर का रोल प्ले कर रही हैं। जगपति राग जगपति बाबू इस फिल्म में राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। टीनू आनंद इस फिल्म में गौड़वाद जो कि अलियास का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर देवराज जो कि ओम का रोल प्ले कर रहे हैं, ब्रह्मा जी वाली का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर बॉबी सिम्हा भैरवा का रोल प्ले कर रहे हैं और जॉन विजय इस फिल्म में रंगा का रोल प्ले कर रहे हैं, रामाचंद्र राजू इस फिल्म में रुद्रा राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो कि एम एस चौधरी इस फिल्म में नारंग का रोल प्ले कर रहे हैं, रामना इस फिल्म में रिंडा का रोल प्ले कर रहे हैं, मिमी गोपी इस फिल्म में बिलाल का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर श्रेया रेड्डी जो कि राधा रामा जो कि मन्नार का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जानशी उम्बुलम्मा का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर प्रमोद पंजू जो है ना इस फिल्म में बाची जो कि राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो कि वाजरेट वाजरंट शेट्टी जो है इस फिल्म में विष्णु का रोल प्ले कर रहे हैं, सौरज लोकेश इस फिल्म में चीका का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर जो कि मधु जो कि गुरु स्वामी जो है इस फिल्म में है ना वो रुद्रा राजा की जो कि हैंचमैन है और यहाँ पर रवि भट्ट इस फिल्म में कृष्णनाथ का रोल प्ले कर रहे हैं, नवीन शंकर इस फिल्म में पंडित का रोल प्ले कर रहे हैं, शफी इस फिल्म में थीरू का रोल प्ले कर रहे हैं और पृथ्वीराज इस फिल्म में विलेज सरपंच का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर सप्तागिरी जो है ना यहाँ पर चंद्रम का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर संपत राम इस फिल्म में वैदा का रोल प्ले कर रहे हैं। तो यहाँ पर दो ये थी कास्ट। और यहाँ पर अब दोस्तों थोड़ा सा बात करें प्रोडक्शन कंपनी की तो इस फिल्म यानी सलार मूवी की प्रोडक्शन कंपनी है वो है होम्बोले फिल्म्स, जिसने जो कि के जी एफ फिल्म को प्रोड्यूस किया हुआ है। तो के जी एफ फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर जो दूसरा पार्ट आया था ना वो ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी, उसने लगभग बारह सौ करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है बॉक्स के ऑफिस के ऊपर।
तो यहाँ पर दोस्तों बात की जाए prashanth neel की, तो prashanth neel की फर्स्ट फिल्म डेब्यू फिल्म थी उग्रम। उग्रम फिल्म से ही ये इस फिल्म को यानी अ, सलार मूवी को इंस्पायर किया गया है और यहाँ पर जो कि सलार मूवी को बड़े पर्दे पर लाया गया है। ये फिल्म भी बहुत ही अच्छी लगी ऑडियंस को और ये फिल्म भी काफ़ी इंटरेस्टिंग रही। देखा जाए तो वैसे प्रभास का जो कि करियर बहुत ही जो कि पीक पर इस बार नहीं चल रहा था, बहुत ही ड्रॉप पे चल रहा था, क्योंकि उनकी दो पिछली फिल्में राधे श्याम, आदि पुरुष जो कि बॉक्सेस में बुरी तरह से पीट चुकी थी और यहाँ पर उनकी एक फिल्म पहले भी आई थी साहो, लेकिन वो भी ठीक ठाक चली थी, वो अच्छी फिल्म रही थी। लेकिन जो इनकी दो पिछली फिल्में आई आदि पुरुष और जो कि राधे श्याम की वजह से उनकी काफ़ी जो कि इमेज ख़राब हुई और काफ़ी उनकी जो काफ़ी ट्रोल किया गया और काफ़ी जो कि उनको बुरा भला कहा गया जिस तरह से उन्होंने वो फिल्में दी थी। और उसके बाद उन्होंने जिस तरह से कम बैक किया सलार मूवी से, ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई है वो फिल्म और ऑडियंस ने भी काफ़ी वाहवाही की सलार यानी प्रभास की। और यहाँ पर दोस्तों बात करें अब इस फिल्म के बारे में, तो अब दोस्तों बात करते हैं ये फिल्म कहाँ पे OTT पे अवेलेबल है। तो उससे पहले आपको सबसे पहले यहाँ पर जो कि मैं सॉन्ग्स वगैरह के बारे में बात कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर जो इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह हैं वो हिंदी लैंग्वेज वाले आपको सारे के सारे सॉन्ग ट्रैक वगैरह यूट्यूब पर भी आपको देखने और सुनने को मिल जाएंगे। वो टी सीरीज़ के यूट्यूब चैनल पर बाकी सारे सॉन्ग्स आपको बाकी डिफरेंट डिफरेंट चैनल पर देखने को मिल जाएंगे। आप तो सर्च करोगे तो आप दोस्तों को वहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। अब दोस्तों बात करते हैं रिलीज़ के बारे में, तो इस फिल्म को 22 दिसंबर को 2023 में इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था, जो कि ये फिल्म तेलुगु लैंग्वेज के साथ जो कि हिंदी में और बाकी सारी साउथ लैंग्वेज में भी रिलीज़ हुई थी। और इस फिल्म को एम एक्स में रिलीज़ करवाया गया था और इस फिल्म को बाकी जैसे ये फिल्म को तेलुगु में शूट किया गया था और यहाँ पर बाकी सारे डब्ड वर्जन थे, कन्नड़ा, हिंदी, तमिल और मलयालम लैंग्वेज भी थी। और इस फिल्म को जो कि अडल्ट ए सर्टिफिकेट के साथ रिलीज़ करवाया गया था। और यहाँ पर जो कि ए सर्टिफिकेट के साथ भी इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया हुआ है और यहाँ पर ये फिल्म बॉक्सेस पर ब्लॉकबस्टर रही। अब दोस्तों बात करते हैं इस फिल्म के बारे में कि ये फिल्म अब कहाँ पे आ चुकी है और इस फिल्म के सेकंड पार्ट का क्या नाम होगा। तो आप इसको बता दूँ, इस फिल्म के सेकंड पार्ट का नाम होने वाला है सालार पार्ट टू शौर्यंगा पर्वम, जो कि सेकंड पार्ट का नाम होगा। और ये फिल्म जो कि हिंदी के अंदर भी आप जिसको यूट्यूब पर देखने को मिल जाएगी, सॉरी नेट जो कि ये फिल्म साउथ लैंग्वेज में आपको नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी सारी लैंग्वेज में, और हिंदी में यह फिल्म आपको जो कि डिज्नी हॉटस्टार प्लस पर देखने को मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, हिंदी में आपको डिज्नी हॉटस्टार प्लस पर देखने को मिलेगी। अगर आप दोस्त इंजॉय करना चाहते हो तो इस फिल्म को जाके इंजॉय कर सकते हो, जो कि ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना। अगर आप दोस्तों ने ये फिल्म देखी हो तो आप दोस्तों को ये फिल्म कैसी लगी थी ओपिनियन बताना है और वीडियो को भी लाइक करना है और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना है। Welcome back the another video. तो फाइनली दोस्तों आज बात करने वाला हूं जो कि प्रभास की मूवी सालार मूवी के बारे में। तो फाइनली दोस्तों ये फिल्म कहां पे अवेलेबल है, आप दोस्तों इस फिल्म को कैसे देख सकते हो, वो भी हिंदी लैंग्वेज के अंदर। उससे पहले आप इसको डिस्क्लेमर में बता दूं, अगर आप दोस्त सलार मूवी के बारे में ए टू जेड जानना चाहते हैं, स्टोरी लाइन के बारे में, साथ ही इस फिल्म के प्रॉपर डिटेल बताऊंगा, जो कि इस फिल्म का रिव्यू करूंगा, स्टोरी एक्सप्लेन करूंगा और साथ ही बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में बात करूंगा, डायरेक्शन के बारे में बात करूंगा और यहां पर जो कि और भी काफ़ी सारे जैसे म्यूज़िक डिपार्टमेंट और भी काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में बात करूंगा। अगर आप दोस्त इंटरेस्टेड हो तो अब इस वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देख सकते हो। अगर आप दोस्त इंटरेस्टेड नहीं हो तो इस वीडियो को अभी स्किप कर सकते हो, क्योंकि इस वीडियो में सारी डिटेल के साथ बताने वाला हूं, जो कि ये मूवी नहीं होने वाली है, सारी रिव्यू वाली वीडियो होने वाली है। तो वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देखते रहें। तो आज हम बात करें सलार मूवी के बारे में। सलार एक पार्ट वन है और इस पार्ट वन का नाम है सीज़ फायर। जी हाँ दोस्तों, सलार वन जो कि पार्ट वन का नाम है सीज़ फायर और ये एक एक्शन थ्रिलर वाली मूवी थी और इस फिल्म को जो सेंसर की तरफ से रनिंग टाइम दिया गया वो दो घंटे पचपन मिनट का है, यानी जो कि two hour fifty five minute इस फिल्म का रनिंग टाइम है। और यहाँ पर ये एक 2023 में रिलीज़ की गई, 22 दिसंबर को 2023 में रिलीज़ की गई एक्शन थ्रिलर वाली मूवी थी और वॉयलेंस से भरी फिल्म थी। टेन बाई सिक्स पॉइंट फाइव की रेटिंग मिली हुई है ऑडियंस की तरफ से और इस फिल्म को डायरेक्ट किया है प्रशांत नील ने। जी हाँ दोस्तों, आप सब जानते होंगे प्रशांत नील को। और इस फिल्म का बजट कितना था और इस फिल्म को जो कि कितनी लैंग्वेज में जो कि शूट किया गया था और ये फिल्म कैसी रही और ऑडियंस को कैसी लगी, इस फिल्म ने टोटल बॉक्स ऑफिस पर कितना कलेक्शन किया, सारी बात करूंगा। तो वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देखते रहिए। सबसे पहले हम यहाँ पर अब चलते हैं जी जो कि बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में। तो यहाँ पर हम बात करेंगे फर्स्ट डे के बॉक्सेस के बारे में और यहाँ पर बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में टोटल बात करेंगे कि इस फिल्म ने जो कि बॉक्सेस पर कितना कलेक्शन किया हुआ था और इस फिल्म ने टोटली इस फिल्म ने कितना कलेक्शन किया है। तो आप दोस्त वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखना है और इंटरेस्टेड हो तो सब्सक्राइब भी कर देना है चैनल को। तो यहाँ पर हम दोस्तों फर्स्ट डे की बात करें तो लगभग इस फिल्म ने जो कि फर्स्ट डे में 173 करोड़ का कलेक्शन किया था। जी हाँ दोस्तों, एक सौ चौहत्तर करोड़ का इस फिल्म ने जो कि वर्ल्ड वाइडली कलेक्शन किया था फर्स्ट डे के अंदर। और यहाँ पर इस फिल्म ने जो कि बाकी बात की जाए इंडिया से, तो इस फिल्म ने लगभग 80 टू 90 करोड़ से इंडिया के से इस फिल्म ने जो कि कलेक्शन किया हुआ था तेलंगाना और यहाँ पर हिंदी को वर्जन को मिला के, साउथ वर्जन सारे मिला के और हिंदी वर्जन मिला के लगभग इस फिल्म ने 90 करोड़ का कलेक्शन किया था। और बाकी ओवरसीज से भी इस फिल्म ने जो कि 80 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। तो टोटली इस फिल्म ने 170 करोड़ का कलेक्शन किया था फर्स्ट डे के अंदर। और यह फिल्म जो कि बॉक्स ऑफिस पे ऑल टाइम रिकॉर्डेड फिल्म रही थी और इस फिल्म ने फर्स्ट डे में ही बहुत ही अच्छी ओपनिंग ली। लेकिन दोस्तों ख़ास बात यह भी है कि इस फिल्म ने क्लैश किया होता है शाहरुख खान की फिल्म यानी डंकी से, लेकिन डंकी जो कि शाहरुख खान की फ़ैन बेस भी काफ़ी अच्छी है, लेकिन फिर भी इस फिल्म यानी सलार ने अपनी बाजी मारी और फर्स्ट डे में जो कि रिकॉर्डेबल कलेक्शन करके दिखाया। और ये फिल्म ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई है। तो आप दोस्तों ने देखी हुई तो आप सुने कैसी लगी ये फिल्म, आपको कमेंट बॉक्स में ओपिनियन लाजमी बताना है। और यहाँ पर दोस्तों हम बात करेंगे आगे काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में, तो आप सुने वीडियो को लास्ट तक देखते रहना है, ठीक है दोस्तों।
और यहाँ पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस फिल्म के बारे में, जैसे जो कि इस फिल्म ने कितना कलेक्शन किया हुआ था, फर्स्ट डे के अंदर कितना किया, सेकंड डे में कितना किया, और यहाँ पर जो कि सारा को डिटेल बताने वाला हूँ, तो आप दोस्तों ने वीडियो को लाजमी देखने रहना है। यहाँ पर दोस्तों हम बात करें जो कि फर्स्ट डे में इस फिल्म ने 173 करोड़ का कलेक्शन किया, सेकंड डे के अंदर भी लगभग इस फिल्म ने 120 करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया हुआ है। और यहाँ पर इस फिल्म ने तीन दिन के अंदर लगभग 375 करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया था। और यह फिल्म जो कि फर्स्ट वीकेंड में ही लगभग 400-500 करोड़ के आसपास पहुंच चुकी थी। और यहाँ पर दोस्तों इस फिल्म ने जो कि लगभग जो कि तीन वीक्स में ये फिल्म जो कि बॉक्सेस से बाहर हुई थी, तीन वीक्स के बाद या चार वीक्स लेकिन लगी रही, लेकिन बॉक्सेस पर इतना रिस्पॉन्स नहीं आ रहा था, इसी वजह से इस फिल्म को लगभग तीन से चार वीक्स के बाद बॉक्सेस से हटा दिया गया। और फिल्म ने टोटली जो कि वर्ल्ड वाइड बॉक्सेस पर कलेक्शन किया हुआ है जो कि सिर्फ सात सौ पैंसठ करोड़ के आसपास, और इस फिल्म का बजट था 270 करोड़। और इस फिल्म ने जो कि वर्ल्ड वाइडली सात सौ पैंसठ करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया हुआ है। तो ये फिल्म हज़ार करोड़ के क्लब में नहीं पहुंच पाई, लेकिन फिर भी इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया है और ये फिल्म भी ऑडियंस को काफ़ी पसंद आई है। जिस तरह से फिल्म के अंदर हमें वायलेंस देखने को मिला है, जिस तरह से हमें फिल्म के अंदर और भी काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिली हैं, तो वो भी हम बात करेंगे आगे। जैसे यहाँ पर सलार पार्ट वन सीज़ फायर जो कि इस फिल्म का जो है ट्रांसलेशन किया गया है, तो इसका नाम बनता है कमांडर या सिपा सलार। और यहाँ पर ये 2023 की Indian Telugu लैंग्वेज की एपिक एक्शन थ्रिलर वाली फिल्म थी। डायरेक्टर जो कि राइट किया हुआ था इस फिल्म की स्टोरी को जो कि राइट किया था prashanth neel ने, डायरेक्ट भी prashanth neel ने किया हुआ है। प्रोड्यूसर हैं विजय किरण गंजुंदर। और यहाँ पर प्रभास लीड कास्ट में हमें देखने को मिले थे और Prithviraj Sukumaran लीड जो कि विलन के रोल में देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो कि सपोर्टिंग कास्ट में हमें देखने को मिली है श्रुति हसन, जगपति बाबू, बॉबी सिम्हा, तीनू आनंद एंड ऐश्वर्या राय। और यहाँ पर जो कि और भी काफ़ी सारी कास्ट देखने को मिली है, जैसे श्री रेड्डी, रामचंद्रन राजू और भी काफ़ी सारी चीज़ें हमें यहाँ पर फिल्म के अंदर देखने को मिली हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर लें जैसे डायलॉग्स वगैरह की, यानी सलार मूवी के डायलॉग्स कितने किसने लिखे हैं, तो संदीप रेड्डी बंदला ने और यहाँ पर हनुमान चौधरी ने और डॉक्टर सूरी ने मिलकर सारे इस फिल्म के डायलॉग्स वगैरह को लिखा हुआ है। प्रोड्यूस किया है विजय किरण गंदूरी ने गंदूर ने। और यहाँ पर इस फिल्म को सिनेमाटोग्राफी की है भुवन गौड़ा ने। और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि एडिट किया है उज्जवल कुलकर्णी ने, जिन्होंने K G F chapter two movie को डायरेक्ट किया हुआ सॉरी एडिट किया हुआ था। और यहाँ पर म्यूज़िक दिया है रवि बसरूर ने। प्रोडक्शन कंपनी होम्बाले फिल्म्स और डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है सी बिलो। और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था 22 दिसंबर 2023 में और फिल्म का रनिंग टाइम था 175 मिनट। जी हाँ दोस्तों, सेंसर की तरफ से 175 मिनट के रनिंग टाइम के साथ इस फिल्म को थिएटर में रिलीज़ करवाया गया। कंट्री फिल्म की जो कि इंडिया थी और लैंग्वेज ये फिल्म तेलुगु की थी और यहाँ पर कन्नड़ा में भी इस फिल्म को दो लैंग्वेज में शूट किया गया था। और यहाँ पर इस फिल्म का बजट था जो कि 270 करोड़ इस फिल्म में बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया हुआ है 715 करोड़ का विकीपीडिया के थ्रू। और यहाँ पर दोस्तों बात करें अब थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में, तो यहाँ पर जो कि डेब्यू फिल्म थी प्रशांत नील की उग्रम, उग्रम फिल्म से जो कि अपना स्टार्ट लिया था जो कि प्रशांत नील ने। और ये फिल्म जो कि सलार मूवी उसी तरह थी जो कि दो दोस्तों के ऊपर स्टोरी बनाई गई थी, उसी की तरह इस फिल्म में भी स्टोरी देखने को मिली है, लेकिन थोड़े बहुत डिफरेंट देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो एक बड़े पर्दे पर देखने को मिली है सलार वन पार्ट वन जो कि मूवी थी। और इस फिल्म को लगभग 2020 में अनाउंस किया गया था एक फिल्म बनेगी जो कि जिसका नाम सलार होगा और इस फिल्म को डायरेक्ट करेंगे प्रशांत नील। और उसके बाद यहाँ पर जो कि सीज़ फायर के नाम से इस फिल्म का जो कि टाइटल अनाउंस किया गया जनवरी 2021 में। और यहाँ पर 2023 में इस फिल्म की जो शूटिंग वगैरह थी वो रैप अप की गई थी और यहाँ पर इस फिल्म की शूटिंग को कंप्लीट करवाया गया। उसके बाद इस फिल्म की जो है वीएफएक्स का काम स्टार्ट कर दिया गया और यहाँ पर भी काफ़ी सारी चीज़ें रहती थी और म्यूज़िक भी जो कंपोज कर रहे थे रवि बसरूर और जो कि एडिट किया हुआ है भुवन गौड़ा ने इस फिल्म को, सॉरी सिनेमाटोग्राफी की उज्ज्वल कुलकर्णी ने इस फिल्म को एडिट किया हुआ है। तो फाइनली इस फिल्म को 22 दिसंबर को 2023 में जो कि रिलीज़ करवाया गया था थिएटर में और फिल्म ने वर्ल्ड वाइडली जो कि एक 715 करोड़ का कलेक्शन करके दिखाया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक सुपर हिट और ब्लॉकबस्टर फिल्म रही। अब यहाँ पर दोस्तों स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर हमें 1985 की स्टोरी देखने को मिलती है और यहाँ पर जो कि हमें सारे को जो खान सार की स्टोरी देखने को मिली है। यहाँ पर जो कि वर्धराजन जो कि वर्धा का रोल प्ले करें Prithviraj Sukumaran और देवा का रोल प्ले करें प्रभास इस फिल्म के अंदर, वो उनकी आपस में बॉन्डिंग और उनकी आपस में जो दोस्ती है उसको दिखाया गया है। और वो जब वर्धा यानी जो कि प्रॉब्लम में पड़ता है तो देवा उन्हें बचाने के लिए आता है खानसार में। और यहाँ पर जो कि ट्विस्ट भी काफ़ी सारे हमें देखने को मिल जाते हैं। इस फिल्म में हमें वायलेंस काफ़ी देखने को मिला है और ब्लडिंग वाले सीन हमें काफ़ी देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो कि मूवी काफ़ी अच्छी है, तो ओवरऑल कहा जाए मूवी काफ़ी इंटरेस्टिंग है और आप जिसको भी पसंद आएगी। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सिंपल लफ्ज़ों में बता दूँ, यहाँ पर आप जिसको दिखाया जाएगा खानसार की स्टोरी। वहाँ पर जो कि एक राजा होता है यानी खानसार यानी वर्ध राजा का फादर जो होता है और उसका एक भाई भी होता है जिसका रोल प्ले करें रामचंद्रन राजू, वो भी होता है। और यहाँ पर जो कि कौन बेस्ट है उस सिंहासन पे, और यहाँ पर सारा कुछ जो कि लड़ाई शुरू हो जाती है। तो तभी जो कि उनके पास यानी वर्धा के भाई के पास काफ़ी सारे गुंडे होते हैं, लेकिन यानी वर्धा के पास कोई भी जो कि सेना वगैरह नहीं होती। तो वो जाता है अपने दोस्त के पास यानी देवा के पास और उसे लेकर आता है, वही उसकी आर्मी होती है। और सारे जब देखते हैं उसका अवतार और सारे गुंडों को एक ही दम में मार देता है तो सारे डर के भाग जाते हैं। जिस तरह से उनका डर दिखाया गया है, वॉयलेंस देखने को मिला है, बहुत ही आउटस्टैंडिंग था। और यहाँ पर दोस्तों यही स्टोरी देखने को मिली है। लास्ट में हमें काफ़ी जो कि इंटरवल सीन में भी हमें जो कि कुछ चीज़ें देखने को मिली हैं और लास्ट में जो कि क्रेडिट सीन में भी और कुछ नहीं था, सिर्फ जो कि सलार का एक जो कि ट्विस्ट हमें देखने को मिला है वो क्या था वो आप दोस्त मूवी देखोगे तो आप उसको पता लग जाएगा। अगर मैं बता दूं तो आप दोस्तों ने अगर फिल्म नहीं देखी तो आप दोस्तों को जो कि आप उसका मज़ा भी किरकिरा हो सकता है। तो यहाँ पर वही स्टोरी है और आगे दोस्तों आपकी स्टोरी आगे चलेगी और यहाँ पर जो कि कौन बैठेगा उस सिंहासन पर वो अगले नेक्स्ट फिल्म में दे हमें पता लगेगा और आपस में इनकी जो कि दुश्मनी को भी दिखाया जाएगा, देवा और वर्धा की दुश्मनी को। तो यहाँ पर हम दोस्तों कास्ट की बात करें तो यहाँ पर Prabhas ने देवा का रोल प्ले किया हुआ है, Prithviraj Sukumaran ने इस फिल्म में जो कि वर्धा का रोल प्ले किया हुआ है और यहाँ पर श्रुति हसन ने आध्या का रोल प्ले किया और ऐश्वर्या राव जो कि देवी की मादर का रोल प्ले कर, सॉरी देवा के मादर का रोल प्ले कर रही हैं। जगपति राग जगपति बाबू इस फिल्म में राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। टीनू आनंद इस फिल्म में गौड़वाद जो कि अलियास का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर देवराज जो कि ओम का रोल प्ले कर रहे हैं, ब्रह्मा जी वाली का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर बॉबी सिम्हा भैरवा का रोल प्ले कर रहे हैं और जॉन विजय इस फिल्म में रंगा का रोल प्ले कर रहे हैं, रामाचंद्रन राजू इस फिल्म में रुद्रा राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो कि एम एस चौधरी इस फिल्म में नारंग का रोल प्ले कर रहे हैं, रामना इस फिल्म में रिंडा का रोल प्ले कर रहे हैं, मिमी गोपी इस फिल्म में बिलाल का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर श्रेया रेड्डी जो कि राधा रामा जो कि मन्नार का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जानसी उम्बुलम्मा का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर प्रमोद पंजू जो है ना इस फिल्म में बाची जो कि राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो कि वाजरेट वाजरंट शेट्टी जो है इस फिल्म में विष्णु का रोल प्ले कर रहे हैं, सौरज लोकेश इस फिल्म में चीका का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर जो कि मधु जो कि गुरु स्वामी जो है इस फिल्म में है ना वो रुद्रा राजा की जो कि हैंचमैन है और यहाँ पर रवि भाट इस फिल्म में कृष्णनाथ का रोल प्ले कर रहे हैं, नवीन शंकर इस फिल्म में पंडित का रोल प्ले कर रहे हैं, शफी इस फिल्म में थिरू का रोल प्ले कर रहे हैं और पृथ्वीराज इस फिल्म में विलेज सरपंच का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर सप्ता गिरी जो है ना यहाँ पर चंद्रम का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर संपत राम इस फिल्म में वैदा का रोल प्ले कर रहे हैं। तो यहाँ पर दो ये थी कास्ट। और यहाँ पर आप दोस्तों थोड़ा सा बात करें प्रोडक्शन कंपनी की तो इस फिल्म यानी सलार मूवी की प्रोडक्शन कंपनी है वो है होम्बोले फिल्म्स, जिसने जो कि के जी एफ फिल्म को प्रोड्यूस किया हुआ है। तो के जी एफ फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर जो दूसरा पार्ट आया था ना वो ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी, उसने लगभग बारह सौ करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है बॉक्स के ऑफिस के ऊपर। तो यहाँ पर दोस्तों बात की जाए prashanth neel की, तो prashanth neel की फर्स्ट फिल्म डेब्यू फिल्म थी उग्रम। उग्रम फिल्म से ही ये इस फिल्म को यानी सलार मूवी को इंस्पायर किया गया है और यहाँ पर जो कि सलार मूवी को बड़े पर्दे पर लाया गया है। ये फिल्म भी बहुत ही अच्छी लगी ऑडियंस को और ये फिल्म भी काफ़ी इंटरेस्टिंग रही। देखा जाए तो वैसे Prabhas का जो कि करियर बहुत ही जो कि पीक पर इस बार नहीं चल रहा था, बहुत ही ड्रॉप पे चल रहा था, क्योंकि उनकी दो पिछली फिल्में राधे श्याम, आदि पुरुष जो कि बॉक्सेस में बुरी तरह से पीट चुकी थी और यहाँ पर उनकी एक फिल्म पहले भी आई थी साहो, लेकिन वो भी ठीक ठाक चली थी, वो अच्छी फिल्म रही थी। लेकिन जो इनकी दो पिछली फिल्में आई आदि पुरुष और जो कि राधे श्याम की वजह से उनकी काफ़ी जो कि इमेज ख़राब हुई और काफ़ी उनकी जो काफ़ी ट्रोल किया गया और काफ़ी जो कि उनको।
बुरा भला कहा गया, जिस तरह से उन्होंने वो फिल्में दी थी और उसके बाद उन्होंने जिस तरह से कम बैक किया सलार मूवी से, ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई है वो फिल्म और ऑडियंस ने भी काफ़ी वाहवाही की सलार यानी प्रभास की। और यहाँ पर दोस्तों बात करें अब इस फिल्म के बारे में तो अब दोस्तों बात करते हैं ये फिल्म कहाँ पे OTT पे अवेलेबल है। तो उससे पहले आपको सबसे पहले यहाँ पर जो कि मैं सॉन्ग्स वगैरह के बारे में बात कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर जो इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह हैं वो हिंदी लैंग्वेज वाले आपको सारे के सारे सॉन्ग ट्रैक वगैरह यूट्यूब पर भी आपको देखने और सुनने को मिल जाएंगे। वो टी सीरीज़ के यूट्यूब चैनल पर बाकी सारे सॉन्ग्स आपको बाकी डिफरेंट डिफरेंट चैनल पर देखने को मिल जाएंगे। आप दोस्त सर्च करोगे तो आप दोस्तों को वहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। आप दोस्तों बात करते हैं रिलीज़ के बारे में तो इस फिल्म को 22 दिसंबर को 2023 में इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था, जो कि ये फिल्म तेलुगु लैंग्वेज के साथ जो कि हिंदी में और बाकी सारी साउथ लैंग्वेज में भी रिलीज़ हुई थी। और इस फिल्म को एम एक्स में रिलीज़ करवाया गया था और इस फिल्म को बाकी जैसे ये फिल्म को तेलुगु में शूट किया गया था और यहाँ पर बाकी सारे डब्ड वर्जन थे, कन्नड़ा, हिंदी, तमिल और मलयालम लैंग्वेज भी थी। और इस फिल्म को जो कि अडल्ट ए सर्टिफिकेट के साथ रिलीज़ करवाया गया था। और यहाँ पर जो कि ए सर्टिफिकेट के साथ भी इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया हुआ है और यहाँ पर ये फिल्म बॉक्सेस पर ब्लॉकबस्टर रही। अब दोस्तों बात करते हैं इस फिल्म के बारे में कि ये फिल्म अब कहाँ पे आ चुकी है और इस फिल्म के सेकंड पार्ट का क्या नाम होगा। तो आप इसको बता दूँ, इस फिल्म के सेकंड पार्ट का नाम होने वाला है सालार पार्ट टू शौर्यंगा पर्वम, जो कि सेकंड पार्ट का नाम होगा। और ये फिल्म जो कि हिंदी के अंदर भी आप जिसको यूट्यूब पर देखने को मिल जाएगी, सॉरी नेट जो कि ये फिल्म साउथ लैंग्वेज में आपको नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी सारी लैंग्वेज में। और हिंदी में यह फिल्म आपको जो कि डिज्नी हॉटस्टार प्लस पर देखने को मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, हिंदी में आपको डिज्नी हॉटस्टार प्लस पर देखने को मिलेगी। अगर आप दोस्त एंजॉय करना चाहते हो तो इस फिल्म को जाके एंजॉय कर सकते हो, जो कि ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना। अगर आप दोस्तों ने ये फिल्म देखी हो तो आप दोस्तों को ये फिल्म कैसी लगी थी ओपिनियन बताना है और वीडियो को भी लाइक करना है और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना है। Welcome back the another video. तो फाइनली दोस्तों आज बात करने वाला हूं जो कि प्रभास की मूवी सालार मूवी के बारे में। तो फाइनली दोस्तों ये फिल्म कहां पे अवेलेबल है, आप दोस्तों इस फिल्म को कैसे देखते हो, वो भी हिंदी लैंग्वेज के अंदर। उससे पहले आप इसको डिस्क्लेमर में बता दूं, अगर आप दोस्त सलार मूवी के बारे में ए टू जेड जानना चाहते हैं, स्टोरी लाइन के बारे में, साथ ही इस फिल्म के प्रॉपर डिटेल बताऊंगा, जो कि इस फिल्म का रिव्यू करूंगा, स्टोरी एक्सप्लेन करूंगा और साथ ही बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में बात करूंगा, डायरेक्शन के बारे में बात करूंगा और यहाँ पर जो कि और भी काफ़ी सारे जैसे म्यूज़िक डिपार्टमेंट और भी काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में बात करूंगा। अगर आप दोस्त इंटरेस्टेड हो तो अब इस वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देख सकते हो। अगर आप दोस्त इंटरेस्टेड नहीं हो तो इस वीडियो को अभी स्किप कर सकते हो, क्योंकि इस वीडियो में सारी डिटेल के साथ बताने वाला हूं, जो कि ये मूवी नहीं होने वाली है, सारी रिव्यू वाली वीडियो होने वाली है। तो वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देखते रहें। तो आज हम बात करें सलार मूवी के बारे में। सलार एक पार्ट वन है और इस पार्ट वन का नाम है सीज फायर। जी हाँ दोस्तों, सलार वन जो कि पार्ट वन का नाम है सीज फायर और ये एक एक्शन थ्रिलर वाली मूवी थी। और इस फिल्म को जो सेंसर की तरफ से रनिंग टाइम दिया गया वो दो घंटे पचपन मिनट का है, यानी जो कि Two hour fifty five minute इस फिल्म का रनिंग टाइम है। और यहाँ पर ये एक 2023 में रिलीज़ की गई, 22 दिसंबर को 2023 में रिलीज़ की गई एक्शन थ्रिलर वाली मूवी थी और वॉयलेंस से भरी फिल्म थी। टेन बाई सिक्स पॉइंट फाइव की रेटिंग मिली हुई है ऑडियंस की तरफ से और इस फिल्म को डायरेक्ट किया है prashanth neel ने। जी हाँ दोस्तों, आप सब जानते होंगे prashanth neel को। और इस फिल्म का बजट कितना था और इस फिल्म को जो कि कितनी लैंग्वेज में जो कि शूट किया गया था और ये फिल्म कैसी रही और ऑडियंस को कैसी लगी, इस फिल्म ने टोटल बॉक्स ऑफिस पर कितना कलेक्शन किया, सारी बात करूँगा। तो वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देखते रहिए। सबसे पहले हम यहाँ पर अब चलते हैं जी जो कि बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में। तो यहाँ पर हम बात करेंगे फर्स्ट डे के बॉक्सेस के बारे में और यहाँ पर बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में टोटल बात करेंगे कि इस फिल्म ने जो कि बॉक्सेस पर कितना कलेक्शन किया हुआ था और इस फिल्म ने टोटली इस फिल्म ने कितना कलेक्शन किया है। तो आप दोस्त वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखना है और इंटरेस्टेड हो तो सब्सक्राइब भी कर देना है चैनल को। तो यहाँ पर हम दोस्तों फर्स्ट डे की बात करें तो लगभग इस फिल्म ने जो कि फर्स्ट डे में 173 करोड़ का कलेक्शन किया था। जी हाँ दोस्तों, एक सौ चौहत्तर करोड़ का इस फिल्म ने जो कि वर्ल्ड वाइडली कलेक्शन किया था फर्स्ट डे के अंदर। और यहाँ पर इस फिल्म ने जो कि बाकी बात की जाए इंडिया से, तो इस फिल्म ने लगभग 80 टू 90 करोड़ से इंडिया के से इस फिल्म ने जो कि कलेक्शन किया हुआ था। तेलंगाना और यहाँ पर हिंदी को वर्जन को मिला के, साउथ वर्जन सारे मिला के और हिंदी वर्जन मिला के लगभग इस फिल्म ने 90 करोड़ का कलेक्शन किया था। और बाकी ओवरसीज से भी इस फिल्म ने जो कि 80 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। तो टोटली इस फिल्म ने 170 करोड़ का कलेक्शन किया था फर्स्ट डे के अंदर। और यह फिल्म जो कि बॉक्स ऑफिस पे ऑल टाइम रिकॉर्डेड फिल्म रही थी और इस फिल्म ने फर्स्ट डे में ही बहुत ही अच्छी ओपनिंग ली। लेकिन दोस्तों ख़ास बात यह भी है कि इस फिल्म ने क्लैश किया होता है शाहरुख खान की फिल्म यानी डंकी से। लेकिन डंकी जो कि शाहरुख खान की फ़ैन बेस भी काफ़ी अच्छी है, लेकिन फिर भी इस फिल्म यानी सलार ने अपनी बाजी मारी और फर्स्ट डे में जो कि रिकॉर्डेबल कलेक्शन करके दिखाया। और ये फिल्म ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई है। तो आप दोस्तों ने देखी हुई तो आप सुने कैसी लगी ये फिल्म, आपको कमेंट बॉक्स में ओपिनियन लाजमी बताना है। और यहाँ पर दोस्तों हम बात करेंगे आगे काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में, तो आप सुने वीडियो को लास्ट तक देखते रहना है, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस फिल्म के बारे में, जैसे जो कि इस फिल्म ने कितना कलेक्शन किया हुआ था, फर्स्ट डे के अंदर कितना किया, सेकंड डे में कितना किया, और यहाँ पर जो कि सारा को डिटेल बताने वाला हूँ। तो आप दोस्तों ने वीडियो को लाजमी देखने रहना है। यहाँ पर दोस्तों हम बात करें जो कि फर्स्ट डे में इस फिल्म ने 173 करोड़ का कलेक्शन किया, सेकंड डे के अंदर भी लगभग इस फिल्म ने एक सौ बीस करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया हुआ है। और यहाँ पर इस फिल्म ने तीन दिन के अंदर लगभग 375 करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया था। और यह फिल्म जो कि फर्स्ट वीकेंड में ही लगभग 400-500 करोड़ के आसपास पहुंच चुकी थी। और यहाँ पर दोस्तों इस फिल्म ने जो कि लगभग जो कि तीन वीक्स में ये फिल्म जो कि बॉक्सेस से बाहर हुई थी, तीन वीक्स के बाद या चार वीक्स लेकिन लगी रही, लेकिन बॉक्सेस पर इतना रिस्पॉन्स नहीं आ रहा था, इसी वजह से इस फिल्म को लगभग तीन से चार वीक्स के बाद बॉक्सेस से हटा दिया गया। और फिल्म ने टोटली जो कि वर्ल्ड वाइड बॉक्सेस पर कलेक्शन किया हुआ है जो कि सिर्फ सात सौ।
पैंसठ करोड़ के आसपास और इस फिल्म का बजट था 270 करोड़ और इस फिल्म ने जो कि वर्ल्ड वाइडली सात सौ पैंसठ करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया हुआ है। तो ये फिल्म हज़ार करोड़ के क्लब में नहीं पहुंच पाई, लेकिन फिर भी इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया है और ये फिल्म भी ऑडियंस को काफ़ी पसंद आई है। जिस तरह से फिल्म के अंदर हमें वायलेंस देखने को मिला है, जिस तरह से हमें फिल्म के अंदर और भी काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिली हैं, तो वो भी हम बात करेंगे आगे। जैसे यहाँ पर Salaar part one cease fire जो कि इस फिल्म का जो है ट्रांसलेशन किया गया है, तो इसका नाम बनता है कमांडर या सिपा सलार। और यहाँ पर ये 2023 की Indian Telugu लैंग्वेज की epic action thriller वाली फिल्म थी। डायरेक्टर जो कि राइट किया हुआ था इस फिल्म की स्टोरी को जो कि राइट किया था प्रशांत नील ने, डायरेक्ट भी प्रशांत नील ने किया हुआ है। प्रोड्यूसर हैं विजय किरण गंजुंदर और यहाँ पर प्रभास लीड कास्ट में हमें देखने को मिले थे और Prithviraj Sukumaran लीड जो कि विलन के रोल में देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो कि सपोर्टिंग कास्ट में हमें देखने को मिली है श्रुति हसन, जगपति बाबू, बॉबी सिम्हा, तीनू आनंद एंड ऐश्वर्या राय। और यहाँ पर जो कि और भी काफ़ी सारी कास्ट देखने को मिली है, जैसे श्री रेड्डी, रामचंद्रन राजू और भी काफ़ी सारी चीज़ें हमें यहाँ पर फिल्म के अंदर देखने को मिली हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर लें जैसे डायलॉग्स वगैरह की, यानी सलार मूवी के डायलॉग्स कितने किसने लिखे हैं, तो संदीप रेड्डी बंदला ने और यहाँ पर हनुमान चौधरी ने और डॉक्टर सूरी ने मिलकर सारे इस फिल्म के डायलॉग्स वगैरह को लिखा हुआ है। प्रोड्यूस किया है विजय किरण गंदूरी ने गंदूर ने और यहाँ पर इस फिल्म को सिनेमेटोग्राफी की है भुवन गौड़ा ने और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि एडिट किया है उज्जवल कुलकर्णी ने, जिन्होंने K G F chapter two movie को डायरेक्ट किया हुआ सॉरी एडिट किया हुआ था। और यहाँ पर म्यूज़िक दिया है रवि बसरूर ने। प्रोडक्शन कंपनी होम्बाले फिल्म्स और डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है सी बिलो। और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था 22 दिसंबर 2023 में और फिल्म का रनिंग टाइम था 175 मिनट। जी हाँ दोस्तों, सेंसर की तरफ से 175 मिनट के रनिंग टाइम के साथ इस फिल्म को थिएटर में रिलीज़ करवाया गया। कंट्री इस फिल्म की जो कि इंडिया थी और लैंग्वेज ये फिल्म तेलुगु की थी और यहाँ पर कन्नड़ा में भी इस फिल्म को दो लैंग्वेज में शूट किया गया था। और यहाँ पर इस फिल्म का बजट था जो कि 270 करोड़ इस फिल्म में बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया हुआ है 715 करोड़ का विकीपीडिया के थ्रू। और यहाँ पर दोस्तों बात करें अब थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में, तो यहाँ पर जो कि डेब्यू फिल्म थी प्रशांत नील की उग्रम उग्रम फिल्म से जो कि अपना स्टार्ट लिया था जो कि प्रशांत नील ने। और ये फिल्म जो कि सलार मूवी उसी तरह थी जो कि दो दोस्तों के ऊपर स्टोरी बनाई गई थी, उसी की तरह इस फिल्म में भी स्टोरी देखने को मिली है, लेकिन थोड़े बहुत डिफरेंट देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो एक बड़े पर्दे पर देखने को मिली है सलार वन पार्ट वन जो कि मूवी थी। और इस फिल्म को लगभग 2020 में अनाउंस किया गया था एक फिल्म बनेगी जो कि जिसका नाम सलार होगा और इस फिल्म को डायरेक्ट करेंगे प्रशांत नील। और उसके बाद यहाँ पर जो कि सीज फायर के नाम से इस फिल्म का जो कि टाइटल अनाउंस किया गया जनवरी 2021 में। और यहाँ पर 2023 में इस फिल्म की जो शूटिंग वगैरह थी वो रैप अप की गई थी और यहाँ पर इस फिल्म की शूटिंग को कंप्लीट करवाया गया। उसके बाद इस फिल्म की जो है वीएफएक्स का काम स्टार्ट कर दिया गया और यहाँ पर भी काफ़ी सारी चीज़ें रहती थी और म्यूज़िक भी जो कंपोज कर रहे थे रवि बसरूर और जो कि एडिट किया हुआ है भुवन गौड़ा ने इस फिल्म को, सॉरी सिनेमाटोग्राफी की उज्ज्वल कुलकर्णी ने इस फिल्म को एडिट किया हुआ है। तो फाइनली इस फिल्म को 22 दिसंबर को 2023 में जो कि रिलीज़ करवाया गया था थिएटर में और फिल्म ने वर्ल्ड वाइडली जो कि एक 715 करोड़ का कलेक्शन करके दिखाया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस एक सुपर हिट और ब्लॉकबस्टर फिल्म रही। अब यहाँ पर दोस्तों स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर हमें 1985 की स्टोरी देखने को मिलती है और यहाँ पर जो कि हमें सारे को जो खान सार की स्टोरी देखने को मिली है। यहाँ पर जो कि वर्धराजन जो कि वर्धा का रोल प्ले करें पृथ्वीराज कुमार और देवा का रोल प्ले करें प्रभास इस फिल्म के अंदर, और वो उनकी आपस में बॉन्डिंग और उनकी आपस में जो दोस्ती है उसको दिखाया गया है। और वो जब वर्धा यानी जो कि प्रॉब्लम में पड़ता है तो देवा उन्हें बचाने के लिए आता है खानसार में। और यहाँ पर जो कि ट्विस्ट भी काफ़ी सारे हमें देखने को मिल जाते हैं। इस फिल्म में हमें वायलेंस काफ़ी देखने को मिला है और ब्लडिंग वाले सीन हमें काफ़ी देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो कि मूवी काफ़ी अच्छी है, तो ओवरऑल कहा जाए मूवी काफ़ी इंटरेस्टिंग है और आप जिसको भी पसंद आएगी। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सिंपल लफ्ज़ों में बता दूँ, यहाँ पर आप जिसको दिखाया जाएगा खानसार की स्टोरी। वहाँ पर जो कि एक राजा होता है यानी खानसार यानी वर्ध राजा का फादर जो होता है और उसका एक भाई भी होता है जिसका रोल प्ले करें रामचंद्रन राजू, वो भी होता है। और यहाँ पर जो कि कौन बैठेगा उस सिंहासन पे और यहाँ पर सारा कुछ जो कि लड़ाई शुरू हो जाती है। तो तभी जो कि उनके पास यानी वर्धा के भाई के पास काफ़ी सारे गुंडे होते हैं, लेकिन यानी वर्धा के पास कोई भी जो कि सेना वगैरह नहीं होती। तो वो जाता है अपने दोस्त के पास यानी देवा के पास और उसे लेकर आता है, वही उसकी आर्मी होती है। और सारे जब देखते हैं उसका अवतार और सारे गुंडों को एक ही दम में मार देता है तो सारे डर के भाग जाते हैं। जिस तरह से उनका डर दिखाया गया है, वॉयलेंस देखने को मिला है, बहुत ही आउटस्टैंडिंग था। और यहाँ पर दोस्तों यही स्टोरी देखने को मिली है। लास्ट में हमें काफ़ी जो कि इंटरवल सीन में भी हमें जो कि कुछ चीज़ें देखने को मिली हैं और लास्ट में जो कि क्रेडिट सीन में भी और कुछ नहीं था, सिर्फ जो कि सालार का एक जो कि ट्विस्ट हमें देखने को मिला है। वो क्या था वो आप दोस्त मूवी देखोगे तो आप उसको पता लग जाएगा। अगर मैं बता दूं तो आप दोस्तों ने अगर फिल्म नहीं देखी तो आप दोस्तों को जो कि आप उसका मज़ा भी किरकिरा हो सकता है। तो यहाँ पर वही स्टोरी है और आगे दोस्तों आपकी स्टोरी आगे चलेगी और यहाँ पर जो कि कौन बैठेगा उस सिंहासन पर वो अगले नेक्स्ट फिल्म में दे हमें पता लगेगा। और आपस में इनकी जो कि दुश्मनी को भी दिखाया जाएगा, देवा और वर्धा की दुश्मनी को। तो यहाँ पर हम दोस्तों कास्ट की बात करें तो यहाँ पर प्रभास ने देवा का रोल प्ले किया हुआ है, Prithviraj Sukumaran ने इस फिल्म में जो कि वर्धा का रोल प्ले किया हुआ है और यहाँ पर श्रुति हसन ने आध्या का रोल प्ले किया और ऐश्वर्या राव जो कि देवी की मादर का रोल प्ले कर, सॉरी देवा के मादर का रोल प्ले कर रही हैं।
जगपति राग जगपति बाबू इस फिल्म में राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। टीनू आनंद इस फिल्म में गौरवाद जो कि अलियास का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर देवराज जो कि ओम का रोल प्ले कर रहे हैं, ब्रह्मा जी वाली का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर बॉबी सिम्हा भैरवा का रोल प्ले कर रहे हैं और जॉन विजय इस फिल्म में रंगा का रोल प्ले कर रहे हैं, रामाचंद्रन राजू इस फिल्म में रुद्रा राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो कि एम एस चौधरी इस फिल्म में नारंग का रोल प्ले कर रहे हैं, रामना इस फिल्म में रिंडा का रोल प्ले कर रहे हैं, मिमी गोपी इस फिल्म में बिलाल का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर श्रेया रेड्डी जो कि राधा रामा जो कि मन्नार का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जानशी उम्बुलम्मा का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर प्रमोद पंजू जो है ना इस फिल्म में बाची जो कि राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो कि वाजरेट वाजरंट शेट्टी जो है इस फिल्म में विष्णु का रोल प्ले कर रहे हैं, सौरज लोकेश इस फिल्म में चीका का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर जो कि मधु जो कि गुरु स्वामी जो है इस फिल्म में है ना वो रुद्रा राजा की जो कि हैंचमैन है और यहाँ पर रवि भट्ट इस फिल्म में कृष्णनाथ का रोल प्ले कर रहे हैं, नवीन शंकर इस फिल्म में पंडित का रोल प्ले कर रहे हैं, शफ़ी इस फिल्म में थिरू का रोल प्ले कर रहे हैं और पृथ्वीराज इस फिल्म में विलेज सरपंच का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर सप्ता गिरी जो है ना यहाँ पर चंद्रम का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर संपत राम इस फिल्म में वैदा का रोल प्ले कर रहे हैं। तो यहाँ पर दो ये थी कास्ट। और यहाँ पर अब दोस्तों थोड़ा सा बात करें प्रोडक्शन कंपनी की, तो इस फिल्म यानी सलार मूवी की प्रोडक्शन कंपनी है वो है होम्बोले फिल्म्स, जिसने जो कि के जी एफ फिल्म को प्रोड्यूस किया हुआ है। तो के जी एफ फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर जो दूसरा पार्ट आया था ना वो ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी, उसने लगभग बारह सौ करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है बॉक्स के ऑफिस के ऊपर। तो यहाँ पर दोस्तों बात की जाए prashanth neel की, तो prashanth neel की फर्स्ट फिल्म डेब्यू फिल्म थी उग्रम। उग्रम फिल्म से ही ये इस फिल्म को यानी सलार मूवी को इंस्पायर किया गया है और यहाँ पर जो कि सलार मूवी को बड़े पर्दे पर लाया गया है। ये फिल्म भी बहुत ही अच्छी लगी ऑडियंस को और ये फिल्म भी काफ़ी इंटरेस्टिंग रही। देखा जाए तो वैसे प्रभास का जो कि करियर बहुत ही जो कि पीक पर इस बार नहीं चल रहा था, बहुत ही ड्रॉप पे चल रहा था, क्योंकि उनकी दो पिछली फिल्में राधे श्याम, आदि पुरुष जो कि बॉक्सेस में बुरी तरह से पीट चुकी थी और यहाँ पर उनकी एक फिल्म पहले भी आई थी साहो, लेकिन वो भी ठीक ठाक चली थी, वो अच्छी फिल्म रही थी। लेकिन जो इनकी दो पिछली फिल्में आई आदि पुरुष और जो कि राधे श्याम की वजह से उनकी काफ़ी जो कि इमेज ख़राब हुई और काफ़ी उनकी जो काफ़ी ट्रोल किया गया और काफ़ी जो कि उनको बुरा भला कहा गया जिस तरह से उन्होंने वो फिल्में दी थी। और उसके बाद उन्होंने जिस तरह से कम बैक किया सलार मूवी से, ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई है वो फिल्म और ऑडियंस ने भी काफ़ी वाहवाही की सलार यानी प्रभास की। और यहाँ पर दोस्तों बात करें अब इस फिल्म के बारे में, तो अब दोस्तों बात करते हैं ये फिल्म कहाँ पे OTT पे अवेलेबल है। तो उससे पहले आपको सबसे पहले यहाँ पर जो कि मैं सॉन्ग्स वगैरह के बारे में बात कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर जो इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह हैं वो हिंदी लैंग्वेज वाले आपको सारे के सारे सॉन्ग ट्रैक वगैरह यूट्यूब पर भी आपको देखने और सुनने को मिल जाएंगे। वो टी सीरीज़ के यूट्यूब चैनल पर बाकी सारे सॉन्ग्स आपको बाकी डिफरेंट डिफरेंट चैनल पर देखने को मिल जाएंगे। आप तो सर्च करोगे तो आप दोस्तों को वहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। अब दोस्तों बात करते हैं रिलीज़ के बारे में, तो इस फिल्म को 22 दिसंबर को दो हज़ार में इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था, जो कि ये फिल्म तेलुगु लैंग्वेज के साथ जो कि हिंदी में और बाकी सारी साउथ लैंग्वेज में भी रिलीज़ हुई थी। और इस फिल्म को एम एक्स में रिलीज़ करवाया गया था और इस फिल्म को बाकी जैसे ये फिल्म को तेलुगु में शूट किया गया था और यहाँ पर बाकी सारे डब्ड वर्जन थे, कन्नड़ा, हिंदी, तमिल और मलयालम लैंग्वेज भी थी। और इस फिल्म को जो कि अडल्ट ए सर्टिफिकेट के साथ रिलीज़ करवाया गया था। और यहाँ पर जो कि ए सर्टिफिकेट के साथ भी इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया हुआ है और यहाँ पर ये फिल्म बॉक्सेस पर ब्लॉकबस्टर रही। अब दोस्तों बात करते हैं इस फिल्म के बारे में कि ये फिल्म अब कहाँ पे आ चुकी है और इस फिल्म के सेकंड पार्ट का क्या नाम होगा। तो आप इसको बता दूँ, इस फिल्म के सेकंड पार्ट का नाम होने वाला है सालार पार्ट टू शौर्यंगा पर्वम, जो कि सेकंड पार्ट का नाम होगा। और ये फिल्म जो कि हिंदी के अंदर भी आप जिसको यूट्यूब पर देखने को मिल जाएगी, सॉरी नेट जो कि ये फिल्म साउथ लैंग्वेज में आपको नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी सारी लैंग्वेज में। और हिंदी में यह फिल्म आपको जो कि डिज्नी हॉटस्टार प्लस पर देखने को मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, हिंदी में आपको डिज्नी हॉटस्टार प्लस पर देखने को मिलेगी। अगर आप दोस्त इंजॉय करना चाहते हो तो इस फिल्म को जाके इंजॉय कर सकते हो, जो कि ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना। अगर आप दोस्तों ने ये फिल्म देखी हो तो आप दोस्तों को ये फिल्म कैसी लगी थी ओपिनियन बताना है और वीडियो को भी लाइक करना है और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना है। Welcome back the another video. तो फाइनली दोस्तों आज बात करने वाला हूं जो कि प्रभास की मूवी सालार मूवी के बारे में। तो फाइनली दोस्तों ये फिल्म कहां पे अवेलेबल है, आप दोस्तों इस फिल्म को कैसे देखते हो, वो भी हिंदी लैंग्वेज के अंदर। उससे पहले आप इसको डिस्क्लेमर में बता दूं, अगर आप दोस्त सलार मूवी के बारे में ए टू जेड जानना चाहते हैं, स्टोरी लाइन के बारे में, साथ ही इस फिल्म के प्रॉपर डिटेल बताऊंगा, जो कि इस फिल्म का रिव्यू करूंगा, स्टोरी एक्सप्लेन करूंगा और साथ ही बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में बात करूंगा, डायरेक्शन के बारे में बात करूंगा और यहाँ पर जो कि और भी काफ़ी सारे जैसे म्यूज़िक डिपार्टमेंट और भी काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में बात करूंगा। अगर आप दोस्त इंटरेस्टेड हो तो आप इस वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देख सकते हो। अगर आप दोस्त इंटरेस्टेड नहीं हो तो इस वीडियो को अभी स्किप कर सकते हो, क्योंकि इस वीडियो में सारी डिटेल के साथ बताने वाला हूं, जो कि ये मूवी नहीं होने वाली है, सारी रिव्यू वाली वीडियो होने वाली है। तो वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देखते रहें। तो आज हम बात करें सलार मूवी के बारे में। सलार एक पार्ट वन है और इस पार्ट वन का नाम है सीज़ फायर। जी हाँ दोस्तों, सलार वन जो कि पार्ट वन का नाम है सीज़ फायर और ये एक एक्शन थ्रिलर वाली मूवी थी। और इस फिल्म को जो सेंसर की तरफ से रनिंग टाइम दिया गया वो दो घंटे पचपन मिनट का है, यानी जो कि टू आवर फिफ्टी फाइव मिनट इस फिल्म का रनिंग टाइम है। और यहाँ पर ये एक टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में रिलीज़ की गई, ट्वेंटी टू दिसंबर को टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में रिलीज़ की गई एक्शन थ्रिलर वाली मूवी थी और वॉयलेंस से भरी फिल्म थी। टेन बाई सिक्स पॉइंट फाइव की रेटिंग मिली हुई है ऑडियंस की तरफ से और इस फिल्म को डायरेक्ट किया है prashanth neel ने। जी हाँ दोस्तों, आप सब जानते होंगे prashanth neel को। और इस फिल्म का बजट कितना था और इस फिल्म को जो कि कितनी लैंग्वेज में जो कि शूट किया गया था और ये फिल्म कैसी रही और ऑडियंस को कैसी लगी, इस फिल्म ने टोटल बॉक्स ऑफिस पर कितना कलेक्शन किया, सारी बात करूँगा। तो वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देखते रहिए। सबसे पहले हम यहाँ पर अब चलते हैं जी जो कि बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में। तो यहाँ पर हम बात करेंगे फर्स्ट डे के बॉक्सेस के बारे में और यहाँ पर बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में टोटल बात करेंगे कि इस फिल्म ने जो कि बॉक्सेस पर कितना कलेक्शन किया हुआ था और इस फिल्म ने टोटली इस फिल्म ने कितना कलेक्शन किया है। तो आप दोस्त वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखना है और इंटरेस्टेड हो तो सब्सक्राइब भी कर देना है चैनल को। तो यहाँ पर हम दोस्तों फर्स्ट डे की बात करें तो लगभग इस फिल्म ने जो कि फर्स्ट डे में 173 करोड़ का कलेक्शन किया था। जी हाँ दोस्तों, एक सौ चौहत्तर करोड़ का इस फिल्म ने जो कि वर्ल्ड वाइडली कलेक्शन किया था फर्स्ट डे के अंदर। और यहाँ पर इस फिल्म ने जो कि बाकी बात की जाए इंडिया से तो इस फिल्म ने लगभग 80 टू 90 करोड़ से इंडिया के से इस फिल्म ने जो कि कलेक्शन किया हुआ था तेलंगाना और यहाँ पर हिंदी को वर्जन को मिला के, साउथ वर्जन सारे मिला के और हिंदी वर्जन मिला के लगभग इस फिल्म ने 90 करोड़ का कलेक्शन किया था। और बाकी ओवरसीज से भी इस फिल्म ने जो कि 80 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। तो टोटली इस फिल्म ने 170 करोड़ का कलेक्शन किया था फर्स्ट डे के अंदर। और यह फिल्म जो कि बॉक्सेस पे ऑल टाइम रिकॉर्डेड फिल्म रही थी और इस फिल्म ने फर्स्ट डे में ही बहुत ही अच्छी ओपनिंग ली। लेकिन दोस्तों ख़ास बात यह भी है कि इस फिल्म ने क्लैश किया होता है शाहरुख खान की फिल्म यानी डंकी से, लेकिन डंकी जो कि शाहरुख खान की फ़ैन बेस भी काफ़ी अच्छी है, लेकिन फिर भी इस फिल्म यानी सलार ने अपनी बाजी मारी और फर्स्ट डे में जो कि रिकॉर्डेबल कलेक्शन करके दिखाया। और ये फिल्म ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई है। तो आप दोस्तों ने देखी हुई तो आप सुने कैसी लगी ये फिल्म, आपको कमेंट बॉक्स में ओपिनियन लाजमी बताना है। और यहाँ पर दोस्तों हम बात करेंगे आगे काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में, तो आप सुने वीडियो को लास्ट तक देखते रहना है, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस फिल्म के बारे में, जैसे जो कि इस फिल्म ने कितना कलेक्शन किया हुआ था, फर्स्ट डे के अंदर कितना किया, सेकंड डे में कितना किया, और यहाँ पर जो कि सारा को डिटेल बताने वाला हूँ। तो आप दोस्तों ने वीडियो को लाजमी देखने रहना है। यहाँ पर दोस्तों हम बात करें जो कि फर्स्ट डे में इस फिल्म ने 173 करोड़ का कलेक्शन किया, सेकंड डे के अंदर भी लगभग इस फिल्म ने 120 करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया हुआ है। और यहाँ पर इस फिल्म ने तीन दिन के अंदर लगभग 375 करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया था। और यह फिल्म जो कि फर्स्ट वीकेंड में ही लगभग 400-500 करोड़ के आसपास पहुंच चुकी थी। और यहाँ पर दोस्तों इस फिल्म ने जो कि लगभग जो कि तीन वीक्स में ये फिल्म जो कि बॉक्सेस से बाहर हुई थी, तीन वीक्स के बाद या चार वीक्स लेकिन लगी रही, लेकिन बॉक्सेस पर इतना रिस्पॉन्स नहीं आ रहा था, इसी वजह से इस फिल्म को लगभग तीन से चार वीक्स के बाद बॉक्सेस से हटा दिया गया। और फिल्म ने टोटली जो कि वर्ल्ड वाइड बॉक्सेस पर कलेक्शन किया हुआ है जो कि सिर्फ सात सौ पैंसठ करोड़ के आसपास, और इस फिल्म का बजट था 270 करोड़। और इस फिल्म ने जो कि वर्ल्ड वाइडली सात सौ पैंसठ करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया हुआ है। तो ये फिल्म हज़ार करोड़ के क्लब में नहीं पहुंच पाई, लेकिन फिर भी इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया है और ये फिल्म भी ऑडियंस को काफ़ी पसंद आई है। जिस तरह से फिल्म के अंदर हमें वायलेंस देखने को मिला है, जिस तरह से हमें फिल्म के अंदर और भी काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिली हैं, तो वो भी हम बात करेंगे आगे। जैसे यहाँ पर Salaar part one cease fire जो कि इस फिल्म का जो है ट्रांसलेशन किया गया है तो इसका नाम बनता है कमांडर या सिपा सलार। और यहाँ पर ये 2023 की Indian Telugu लैंग्वेज की एपिक एक्शन थ्रिलर वाली फिल्म थी। डायरेक्टर जो कि राइट किया हुआ था इस फिल्म की स्टोरी को जो कि राइट किया था प्रशांत नील ने, डायरेक्ट भी प्रशांत नील ने किया हुआ है। प्रोड्यूसर हैं विजय किरण गंजुंदर और यहाँ पर प्रभास लीड कास्ट में हमें देखने को मिले थे और Prithviraj Sukumaran लीड जो कि विलन के रोल में देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो कि सपोर्टिंग कास्ट में हमें देखने को मिली है श्रुति हसन, जगपति बाबू, बॉबी सिम्हा, तीनू आनंद एंड ऐश्वर्या राय। और यहाँ पर जो कि और भी काफ़ी सारी कास्ट देखने को मिली है जैसे श्री रेड्डी, रामचंद्रन राजू और भी काफ़ी सारी चीज़ें हमें यहाँ पर फिल्म के अंदर देखने को मिली हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर लें जैसे डायलॉग्स वगैरह की, यानी सलार मूवी के डायलॉग्स कितने किसने लिखे हैं तो संदीप रेड्डी बंदला ने और यहाँ पर हनुमान चौधरी ने और डॉक्टर सूरी ने मिलकर सारे इस फिल्म के डायलॉग्स वगैरह को लिखा हुआ है। प्रोड्यूस किया है विजय किरण गंदूरी ने गंदूर ने और यहाँ पर इस फिल्म को सिनेमेटोग्राफी की है भुवन गौड़ा ने और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि एडिट किया है उज्जवल कुलकर्णी ने, जिन्होंने K G F chapter two movie को डायरेक्ट किया हुआ सॉरी एडिट किया हुआ था। और यहाँ पर म्यूज़िक दिया है रवि बसरूर ने। प्रोडक्शन कंपनी होम्बाले फिल्म्स और डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है सी बिलो। और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था 22 दिसंबर 2023 में और फिल्म का रनिंग टाइम था 175 मिनट। जी हाँ दोस्तों, सेंसर की तरफ से 175 मिनट के रनिंग टाइम के साथ इस फिल्म को थिएटर में रिलीज़ करवाया गया। कंट्री फिल्म की जो कि इंडिया थी और लैंग्वेज ये फिल्म तेलुगु की थी और यहाँ पर कन्नड़ा में भी इस फिल्म को दो लैंग्वेज में शूट किया गया था। और यहाँ पर इस फिल्म का बजट था जो कि 270 करोड़, इस फिल्म में बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया हुआ है 715 करोड़ का विकीपीडिया के थ्रू। और यहाँ पर दोस्तों बात करें अब थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में तो यहाँ पर जो कि डेब्यू फिल्म थी प्रशांत नील की उग्रम उग्रम फिल्म से जो कि अपना स्टार्ट लिया था जो कि प्रशांत नील ने। और ये फिल्म जो कि सलार मूवी उसी तरह थी जो कि दो दोस्तों के ऊपर स्टोरी बनाई गई थी, उसी की तरह इस फिल्म में भी स्टोरी देखने को मिली है, लेकिन थोड़े बहुत डिफरेंट देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो एक बड़े पर्दे पर देखने को मिली है सलार वन पार्ट वन जो कि मूवी थी। और इस फिल्म को लगभग 2020 में अनाउंस किया गया था एक फिल्म बनेगी जो कि जिसका नाम सलार होगा और इस फिल्म को डायरेक्ट करेंगे प्रशांत नील। और उसके बाद यहाँ पर जो कि सीज फायर के नाम से इस फिल्म का जो कि टाइटल अनाउंस किया गया जनवरी 2021 में। और यहाँ पर 2023 में इस फिल्म की जो शूटिंग वगैरह थी वो रैप अप की गई थी और यहाँ पर इस फिल्म की शूटिंग को कंप्लीट करवाया गया। उसके बाद इस फिल्म की जो है वीएफएक्स का काम स्टार्ट कर दिया गया और यहाँ पर भी काफ़ी सारी चीज़ें रहती थी और म्यूज़िक भी जो कंपोज कर रहे थे रवि बसरूर और जो कि एडिट किया हुआ है भुवन गौड़ा ने इस फिल्म को, सॉरी सिनेमेटोग्राफी की उज्ज्वल कुलकर्णी ने इस फिल्म को एडिट किया हुआ है। तो फाइनली इस फिल्म को 22 दिसंबर को 2023 में जो कि रिलीज़ करवाया गया था थिएटर में और फिल्म ने वर्ल्ड वाइडली जो कि एक 715 करोड़ का कलेक्शन करके दिखाया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस एक सुपर हिट और ब्लॉकबस्टर फिल्म रही।
अब यहाँ पर दोस्तों स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर हमें 1985 की स्टोरी देखने को मिलती है और यहाँ पर जो कि हमें सारे को जो खान सार की स्टोरी देखने को मिली है। यहाँ पर जो कि वर्धराजन जो कि वर्धा का रोल प्ले करें Prithviraj Sukumaran और देवा का रोल प्ले करें प्रभास इस फिल्म के अंदर, और वो उनकी आपस में बॉन्डिंग और उनकी आपस में जो दोस्ती है उसको दिखाया गया है। और वो जब वर्धा यानी जो कि प्रॉब्लम में पड़ता है तो देवा उन्हें बचाने के लिए आता है खानसार में। और यहाँ पर जो कि ट्विस्ट भी काफ़ी सारे हमें देखने को मिल जाते हैं। इस फिल्म में हमें वायलेंस काफ़ी देखने को मिला है और ब्लडिंग वाले सीन हमें काफ़ी देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो कि मूवी काफ़ी अच्छी है, तो ओवरऑल कहा जाए मूवी काफ़ी इंटरेस्टिंग है और आप उसको भी पसंद आएगी। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सिंपल लफ्ज़ों में बता दूँ, यहाँ पर आप जिसको दिखाया जाएगा खानसार की स्टोरी। वहाँ पर जो कि एक राजा होता है यानी खानसार यानी वर्ध राजा का फादर जो होता है और उसका एक भाई भी होता है जिसका रोल प्ले करें रामचंद्रन राजू, वो भी होता है। और यहाँ पर जो कि कौन बैठेगा उस सिंहासन पे, और यहाँ पर सारा कुछ जो कि लड़ाई शुरू हो जाती है। तो तभी जो कि उनके पास यानी वर्धा के भाई के पास काफ़ी सारे गुंडे होते हैं, लेकिन यानी वर्धा के पास कोई भी जो कि सेना वगैरह नहीं होती। तो वो जाता है अपने दोस्त के पास यानी देवा के पास और उसे लेकर आता है, वही उसकी आर्मी होती है। और सारे जब देखते हैं उसका अवतार और सारे गुंडों को एक ही दम में मार देता है तो सारे डर के भाग जाते हैं। जिस तरह से उनका डर दिखाया गया है, वॉयलेंस देखने को मिला है, बहुत ही आउटस्टैंडिंग था। और यहाँ पर दोस्तों यही स्टोरी देखने को मिली है। लास्ट में हमें काफ़ी जो कि इंटरवल सीन में भी हमें जो कि कुछ चीज़ें देखने को मिली हैं और लास्ट में जो कि क्रेडिट सीन में भी और कुछ नहीं था, सिर्फ जो कि सलार का एक जो कि ट्विस्ट हमें देखने को मिला है। वो क्या था वो आप दोस्त मूवी देखोगे तो आप उसको पता लग जाएगा। अगर मैं बता दूं तो आप दोस्तों ने अगर फिल्म नहीं देखी तो आप दोस्तों को जो कि आप उसका मज़ा भी किरकिरा हो सकता है। तो यहाँ पर वही स्टोरी है और आगे दोस्तों आपकी स्टोरी आगे चलेगी और यहाँ पर जो कि कौन बैठेगा उस सिंहासन पर वो अगले नेक्स्ट फिल्म में दे हमें पता लगेगा। और आपस में इनकी जो कि दुश्मनी को भी दिखाया जाएगा, देवा और वर्धा की दुश्मनी को। तो यहाँ पर हम दोस्तों कास्ट की बात करें तो यहाँ पर प्रभास ने देवा का रोल प्ले किया हुआ है, Prithviraj Sukumaran ने इस फिल्म में जो कि वर्धा का रोल प्ले किया हुआ है और यहाँ पर श्रुति हसन ने आध्या का रोल प्ले किया और ऐश्वर्या राव जो कि देवी की मादर का रोल प्ले कर सॉरी देवा के मादर का रोल प्ले कर रही हैं। जगपति राग जगपति बाबू इस फिल्म में राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। टीनू आनंद इस फिल्म में गौरवाद जो कि अलियास का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर देवराज जो कि ओम का रोल प्ले कर रहे हैं, ब्रह्मा जी वाली का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर बॉबी सिम्हा भैरवा का रोल प्ले कर रहे हैं और जॉन विजय इस फिल्म में रंगा का रोल प्ले कर रहे हैं, रामाचंद्रन राजू इस फिल्म में रुद्रा राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो कि एम एस चौधरी इस फिल्म में नारंग का रोल प्ले कर रहे हैं, रामना इस फिल्म में रिंडा का रोल प्ले कर रहे हैं, मिमी गोपी इस फिल्म में बिलाल का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर श्रेया रेड्डी जो कि राधा रामा जो कि मन्नार का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जानशी उम्बुलम्मा का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर प्रमोद पंजू जो है ना इस फिल्म में बाची जो कि राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो कि वाजरेट वाजरंट शेट्टी जो है इस फिल्म में विष्णु का रोल प्ले कर रहे हैं। सौरज लोकेश इस फिल्म में चीका का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो कि मधु जो कि गुरु स्वामी जो है इस फिल्म में है ना वो रुद्रा राजा की जो कि हैंचमैन है। और यहाँ पर रवि भट्ट इस फिल्म में कृष्णनाथ का रोल प्ले कर रहे हैं। नवीन शंकर इस फिल्म में पंडित का रोल प्ले कर रहे हैं। शफ़ी इस फिल्म में थिरू का रोल प्ले कर रहे हैं। और पृथ्वीराज इस फिल्म में विलेज सरपंच का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर सप्तागिरी जो है ना यहाँ पर चंद्रम का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर संपत राम इस फिल्म में वैदा का रोल प्ले कर रहे हैं। तो यहाँ पर दो ये थी कास्ट। और यहाँ पर अब दोस्तों थोड़ा सा बात करें प्रोडक्शन कंपनी की, तो इस फिल्म यानी सलार मूवी की प्रोडक्शन कंपनी है वो है होम्बोले फिल्म्स, जिसने जो कि के जी एफ फिल्म को प्रोड्यूस किया हुआ है। तो के जी एफ फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर जो दूसरा पार्ट आया था ना वो ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी, उसने लगभग बारह सौ करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है बॉक्स के ऑफिस के ऊपर। तो यहाँ पर दोस्तों बात की जाए prashanth neel की, तो prashanth neel की फर्स्ट फिल्म डेब्यू फिल्म थी उग्रम। उग्रम फिल्म से ही ये इस फिल्म को यानी सलार मूवी को इंस्पायर किया गया है। और यहाँ पर जो कि सलार मूवी को बड़े पर्दे पर लाया गया है। ये फिल्म भी बहुत ही अच्छी लगी ऑडियंस को और ये फिल्म भी काफ़ी इंटरेस्टिंग रही। देखा जाए तो वैसे प्रभास का जो कि करियर बहुत ही जो कि पीक पर इस बार नहीं चल रहा था, बहुत ही ड्रॉप पे चल रहा था, क्योंकि उनकी दो पिछली फिल्में राधे श्याम, आदि पुरुष जो कि बॉक्सेस में बुरी तरह से पीट चुकी थी। और यहाँ पर उनकी एक फिल्म पहले भी आई थी साहू, लेकिन वो भी ठीक ठाक चली थी, वो अच्छी फिल्म रही थी। लेकिन जो इनकी दो पिछली फिल्में आई हैं आदि पुरुष और जो कि राधे श्याम की वजह से उनकी काफ़ी जो कि इमेज ख़राब हुई और काफ़ी उनकी जो काफ़ी ट्रोल किया गया और काफ़ी जो कि उनको बुरा भला कहा गया जिस तरह से उन्होंने वो फिल्में दी थी। और उसके बाद उन्होंने जिस तरह से कम बैक किया सलार मूवी से, ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई है वो फिल्म और ऑडियंस ने भी काफ़ी वाहवाही की सलार यानी प्रभास की। और यहाँ पर दोस्तों बात करें अब इस फिल्म के बारे में, तो अब दोस्तों बात करते हैं ये फिल्म कहाँ पे OTT पे अवेलेबल है। तो उससे पहले आपको सबसे पहले यहाँ पर जो कि मैं सॉन्ग्स वगैरह के बारे में बात कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर जो इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह हैं वो हिंदी लैंग्वेज वाले आपको सारे के सारे सॉन्ग ट्रैक वगैरह यूट्यूब पर भी आपको देखने और सुनने को मिल जाएंगे। वो टी सीरीज़ के यूट्यूब चैनल पर बाकी सारे सॉन्ग्स आपको बाकी डिफरेंट डिफरेंट चैनल पर देखने को मिल जाएंगे। आप तो सर्च करोगे तो आप दोस्तों को वहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। अब दोस्तों बात करते हैं रिलीज़ के बारे में, तो इस फिल्म को 22 दिसंबर को 2023 में इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था, जो कि ये फिल्म तेलुगु लैंग्वेज के साथ जो कि हिंदी में और बाकी सारी साउथ लैंग्वेज में भी रिलीज़ हुई थी। और इस फिल्म को एम एक्स में रिलीज़ करवाया गया था। और इस फिल्म को बाकी जैसे ये फिल्म को तेलुगु में शूट किया गया था और यहाँ पर बाकी सारे डब्ड वर्जन थे, कन्नड़ा, हिंदी, तमिल और मलयालम लैंग्वेज भी थी। और इस फिल्म को जो कि अडल्ट ए सर्टिफिकेट के साथ रिलीज़ करवाया गया था। और यहाँ पर जो कि ए सर्टिफिकेट के साथ भी इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया हुआ है और यहाँ पर ये फिल्म बॉक्सेस पर ब्लॉकबस्टर रही। अब दोस्तों बात करते हैं इस फिल्म के बारे में कि ये फिल्म अब कहाँ पे आ चुकी है और इस फिल्म के सेकंड पार्ट का क्या नाम होगा। तो आप इसको बता दूँ, इस फिल्म के सेकंड पार्ट का नाम होने वाला है सालार पार्ट टू शौर्यंगा पर्वम, जो कि सेकंड पार्ट का नाम होगा। और ये फिल्म जो कि हिंदी के अंदर भी आप जिसको यूट्यूब पर देखने को मिल जाएगी, सॉरी और नेट जो कि ये फिल्म साउथ लैंग्वेज में आपको नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी सारी लैंग्वेज में, और हिंदी में यह फिल्म आपको जो कि डिज्नी हॉटस्टार प्लस पर देखने को मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, हिंदी में आपको डिज्नी हॉटस्टार प्लस पर देखने को मिलेगी। अगर आप दोस्त एंजॉय करना चाहते हो तो इस फिल्म को जाके एंजॉय कर सकते हो, जो कि ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना। अगर आप दोस्तों ने ये फिल्म देखी हो तो आप दोस्तों को ये फिल्म कैसी लगी थी ओपिनियन बताना है, और वीडियो को भी लाइक करना है और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना है। Welcome back the another video. तो फाइनली दोस्तों आज बात करने वाला हूं जो कि प्रभास की मूवी सालार मूवी के बारे में। तो फाइनली दोस्तों ये फिल्म कहां पे अवेलेबल है, आप दोस्तों इस फिल्म को कैसे देखते हो, वो भी हिंदी लैंग्वेज के अंदर। उससे पहले आप इसको डिस्क्लेमर में बता दूं, अगर आप दोस्त सलार मूवी के बारे में ए टू जेड जानना चाहते हैं, स्टोरी लाइन के बारे में, साथ ही इस फिल्म के प्रॉपर डिटेल बताऊंगा, जो कि इस फिल्म का रिव्यू करूंगा, स्टोरी एक्सप्लेन करूंगा और साथ ही बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में बात करूंगा, डायरेक्शन के बारे में बात करूंगा और यहाँ पर जो कि और भी काफ़ी सारे जैसे म्यूज़िक डिपार्टमेंट और भी काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में बात करूंगा। अगर आप दोस्त इंटरेस्टेड हो तो अब इस वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देख सकते हो। अगर आप दोस्त इंटरेस्टेड नहीं हो तो इस वीडियो को अभी स्किप कर सकते हो, क्योंकि इस वीडियो में सारी डिटेल के साथ बताने वाला हूं, जो कि ये मूवी नहीं होने वाली है, सारी रिव्यू वाली वीडियो होने वाली है। तो वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देखते रहें। तो आज हम बात करें सलार मूवी के बारे में। सलार एक पार्ट वन है और इस पार्ट वन का नाम है सीज़ फायर। जी हाँ दोस्तों, सलार वन जो कि पार्ट वन का नाम है सीज़ फायर और ये एक एक्शन थ्रिलर वाली मूवी थी। और इस फिल्म को जो सेंसर की तरफ से रनिंग टाइम दिया गया वो दो घंटे पचपन मिनट का है, यानी जो कि टू आवर फिफ्टी फाइव मिनट इस फिल्म का रनिंग टाइम है। और यहाँ पर ये एक टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में रिलीज़ की गई, ट्वेंटी टू दिसंबर को टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में रिलीज़ की गई एक्शन थ्रिलर वाली मूवी थी और वॉयलेंस से भरी फिल्म थी। टेन बाई सिक्स पॉइंट फाइव की रेटिंग मिली हुई है ऑडियंस की तरफ से और इस फिल्म को डायरेक्ट किया है प्रशांत नील ने। जी हाँ दोस्तों, आप सब जानते होंगे प्रशांत नील को। और इस फिल्म का बजट कितना था और इस फिल्म को जो कि कितनी लैंग्वेज में जो कि शूट किया गया था और ये फिल्म कैसी रही और ऑडियंस को कैसी लगी, इस फिल्म ने टोटल बॉक्सेस पर कितना कलेक्शन किया, सारी बात करूँगा। तो वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देखते रहिए। सबसे पहले हम यहाँ पर अब चलते हैं जी जो कि बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में। तो यहाँ पर हम बात करेंगे फर्स्ट डे के बॉक्सेस के बारे में और यहाँ पर बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में टोटल बात करेंगे कि इस फिल्म ने जो कि बॉक्सेस पर कितना कलेक्शन किया हुआ था और इस फिल्म ने टोटली इस फिल्म ने कितना कलेक्शन किया है। तो आप दोस्त वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखना है और इंटरेस्टेड हो तो सब्सक्राइब भी कर देना है चैनल को। तो यहाँ पर हम दोस्तों फर्स्ट डे की बात करें तो लगभग इस फिल्म ने जो कि फर्स्ट डे में 173 करोड़ का कलेक्शन किया था। जी हाँ दोस्तों, एक सौ चौहत्तर करोड़ का इस फिल्म ने जो कि वर्ल्ड वाइडली कलेक्शन किया था फर्स्ट डे के अंदर।
और यहाँ पर इस फिल्म ने जो कि बाकी बात की जाए इंडिया से, तो इस फिल्म ने लगभग 80 टू 90 करोड़ से इंडिया के से इस फिल्म ने जो कि कलेक्शन किया हुआ था तेलंगाना और यहाँ पर हिंदी को वर्जन को मिला के, साउथ वर्जन सारे मिला के और हिंदी वर्जन मिला के लगभग इस फिल्म ने 90 करोड़ का कलेक्शन किया था। और बाकी ओवरसीज से भी इस फिल्म ने जो कि 80 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। तो टोटली इस फिल्म ने 170 करोड़ का कलेक्शन किया था फर्स्ट डे के अंदर। और यह फिल्म जो कि बॉक्स पे ऑल टाइम रिकॉर्डेड फिल्म रही थी और इस फिल्म ने फर्स्ट डे में ही बहुत ही अच्छी ओपनिंग ली। लेकिन दोस्तों ख़ास बात यह भी है कि इस फिल्म ने क्लैश किया होता है शाहरुख खान की फिल्म यानी डंकी से, लेकिन डंकी जो कि शाहरुख खान की फ़ैन बेस भी काफ़ी अच्छी है, लेकिन फिर भी इस फिल्म यानी सलार ने अपनी बाजी मारी और फर्स्ट डे में जो कि रिकॉर्डेबल कलेक्शन करके दिखाया। और ये फिल्म ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई है। तो आप दोस्तों ने देखी हुई तो आप सुने कैसी लगी ये फिल्म, आपको कमेंट बॉक्स में ओपिनियन लाजमी बताना है। और यहाँ पर दोस्तों हम बात करेंगे आगे काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में, तो आप सुने वीडियो को लास्ट तक देखते रहना है, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस फिल्म के बारे में, जैसे जो कि इस फिल्म ने कितना कलेक्शन किया हुआ था, फर्स्ट डे के अंदर कितना किया, सेकंड डे में कितना किया, और यहाँ पर जो कि सारा को डिटेल बताने वाला हूँ। तो आप दोस्तों ने वीडियो को लाजमी देखने रहना है। यहाँ पर दोस्तों हम बात करें जो कि फर्स्ट डे में इस फिल्म ने 173 करोड़ का कलेक्शन किया, सेकंड डे के अंदर भी लगभग इस फिल्म ने 120 करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया हुआ है। और यहाँ पर इस फिल्म ने तीन दिन के अंदर लगभग 375 करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया था। और यह फिल्म जो कि फर्स्ट वीकेंड में ही लगभग 400-500 करोड़ के आसपास पहुंच चुकी थी। और यहाँ पर दोस्तों इस फिल्म ने जो कि लगभग जो कि तीन वीक्स में ये फिल्म जो कि बॉक्सेस से बाहर हुई थी, तीन वीक्स के बाद या चार वीक्स लेकिन लगी रही, लेकिन बॉक्सेस पर इतना रिस्पॉन्स नहीं आ रहा था, इसी वजह से इस फिल्म को लगभग तीन से चार वीक्स के बाद बॉक्सेस से हटा दिया गया। और फिल्म ने टोटली जो कि वर्ल्ड वाइड बॉक्सेस पर कलेक्शन किया हुआ है जो कि सिर्फ सात सौ पैंसठ करोड़ के आसपास, और इस फिल्म का बजट था 270 करोड़। और इस फिल्म ने जो कि वर्ल्ड वाइडली सात सौ पैंसठ करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया हुआ है। तो ये फिल्म हज़ार करोड़ के क्लब में नहीं पहुंच पाई, लेकिन फिर भी इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया है और ये फिल्म भी ऑडियंस को काफ़ी पसंद आई है। जिस तरह से फिल्म के अंदर हमें वायलेंस देखने को मिला है, जिस तरह से हमें फिल्म के अंदर और भी काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिली हैं, तो वो भी हम बात करेंगे आगे। जैसे यहाँ पर सलार पार्ट वन सीज़ फायर जो कि इस फिल्म का जो है ट्रांसलेशन किया गया है, तो इसका नाम बनता है कमांडर या सिपा सलार। और यहाँ पर ये 2023 की इंडियन तेलुगु लैंग्वेज की एपिक एक्शन थ्रिलर वाली फिल्म थी। डायरेक्टर जो कि राइट किया हुआ था इस फिल्म की स्टोरी को जो कि राइट किया था prashanth neel ने, डायरेक्ट भी prashanth neel ने किया हुआ है। प्रोड्यूसर हैं विजय किरण गंजुंदर और यहाँ पर प्रभास लीड कास्ट में हमें देखने को मिले थे और Prithviraj Sukumaran लीड जो कि विलन के रोल में देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो कि सपोर्टिंग कास्ट में हमें देखने को मिली है श्रुति हसन, जगपति बाबू, बॉबी सिम्हा, तीनू आनंद एंड ऐश्वर्या राय। और यहाँ पर जो कि और भी काफ़ी सारी कास्ट देखने को मिली है, जैसे श्री रेड्डी, रामचंद्रन राजू और भी काफ़ी सारी चीज़ें हमें यहाँ पर फिल्म के अंदर देखने को मिली हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर लें जैसे डायलॉग्स वगैरह की, यानी सलार मूवी के डायलॉग्स कितने किसने लिखे हैं तो संदीप रेड्डी बंदला ने और यहाँ पर हनुमान चौधरी ने और डॉक्टर सूरी ने मिलकर सारे इस फिल्म के डायलॉग्स वगैरह को लिखा हुआ है। प्रोड्यूस किया है विजय किरण गंदूरी ने, गंदूर ने और यहाँ पर इस फिल्म को सिनेमेटोग्राफी की है भुवन गौड़ा ने और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि एडिट किया है उज्जवल कुलकर्णी ने, जिन्होंने K G F chapter two movie को डायरेक्ट किया हुआ, सॉरी एडिट किया हुआ था। और यहाँ पर म्यूज़िक दिया है रवि बसरूर ने। प्रोडक्शन कंपनी होम्बले फिल्म्स और डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है सी बिलो। और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था 22 दिसंबर 2023 में और फिल्म का रनिंग टाइम था 175 मिनट। जी हाँ दोस्तों, सेंसर की तरफ से 175 मिनट के रनिंग टाइम के साथ इस फिल्म को थिएटर में रिलीज़ करवाया गया। कंट्री फिल्म की जो कि इंडिया थी और लैंग्वेज ये फिल्म तेलुगु की थी और यहाँ पर कन्नड़ा में भी इस फिल्म को दो लैंग्वेज में शूट किया गया था। और यहाँ पर इस फिल्म का बजट था जो कि 270 करोड़, इस फिल्म में बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया हुआ है 715 करोड़ का विकीपीडिया के थ्रू। और यहाँ पर दोस्तों बात करें अब थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में तो यहाँ पर जो कि डेब्यू फिल्म थी प्रशांत नील की उग्रम, उग्रम फिल्म से जो कि अपना स्टार्ट लिया था जो कि प्रशांत नील ने। और ये फिल्म जो कि सलार मूवी उसी तरह थी जो कि दो दोस्तों के ऊपर स्टोरी बनाई गई थी, उसी की तरह इस फिल्म में भी स्टोरी देखने को मिली है, लेकिन थोड़े बहुत डिफरेंट देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो एक बड़े पर्दे पर देखने को मिली है सलार वन पार्ट वन जो कि मूवी थी। और इस फिल्म को लगभग 2020 में अनाउंस किया गया था एक फिल्म बनेगी जो कि जिसका नाम सलार होगा और इस फिल्म को डायरेक्ट करेंगे प्रशांत नील। और उसके बाद यहाँ पर जो कि सीज़ फायर के नाम से इस फिल्म का जो कि टाइटल अनाउंस किया गया जनवरी 2021 में। और यहाँ पर 2023 में इस फिल्म की जो शूटिंग वगैरह थी वो रैप अप की गई थी और यहाँ पर इस फिल्म की शूटिंग को कंप्लीट करवाया गया। उसके बाद इस फिल्म की जो है वीएफएक्स का काम स्टार्ट कर दिया गया और यहाँ पर भी काफ़ी सारी चीज़ें रहती थी और म्यूज़िक भी जो कंपोज कर रहे थे रवि बसरूर और जो कि एडिट किया हुआ है भुवन गौड़ा ने इस फिल्म को, सॉरी सिनेमेटोग्राफी किया उज्ज्वल कुलकर्णी ने इस फिल्म को एडिट किया हुआ है। तो फाइनली इस फिल्म को 22 दिसंबर को 2023 में जो कि रिलीज़ करवाया गया था थिएटर में और फिल्म ने वर्ल्ड वाइडली जो कि एक 715 करोड़ का कलेक्शन करके दिखाया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस एक सुपर हिट और ब्लॉकबस्टर फिल्म रही। अब यहाँ पर दोस्तों स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर हमें 1985 की स्टोरी देखने को मिलती है और यहाँ पर जो कि हमें सारे को जो खान सार की स्टोरी देखने को मिली है। यहाँ पर जो कि वरदराजन जो कि वर्धा का रोल प्ले करें Prithviraj Sukumaran और देवा का रोल प्ले करें प्रभास इस फिल्म के अंदर, और वो उनकी आपस में बॉन्डिंग और उनकी आपस में जो दोस्ती है उसको दिखाया गया है। और वो जब वर्धा यानी जो कि प्रॉब्लम में पड़ता है तो देवा उन्हें बचाने के लिए आता है खानसार में। और यहाँ पर जो कि ट्विस्ट भी काफ़ी सारे हमें देखने को मिल जाते हैं। इस फिल्म में हमें वायलेंस काफ़ी देखने को मिला है और ब्लडिंग वाले सीन हमें काफ़ी देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो कि मूवी काफ़ी अच्छी है, तो ओवरऑल कहा जाए मूवी काफ़ी इंटरेस्टिंग है और आप जिसको भी पसंद आएगी। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सिंपल लफ्ज़ों में बता दूँ, यहाँ पर आप जिसको दिखाया जाएगा खानसार की स्टोरी, वहाँ पर जो कि एक राजा होता है यानी खानसार यानी वर्ध राजा का फादर जो होता है और उसका एक भाई भी होता है जिसका रोल प्ले करें रामचंद्रन राजू वो भी होता है। और यहाँ पर जो कि कौन बैठेगा उस सिंहासन पे और यहाँ पर सारा कुछ जो कि लड़ाई शुरू हो जाती है। तो तभी जो कि उनके पास यानी वर्धा के भाई के पास काफ़ी सारे गुंडे होते हैं, लेकिन यानी वर्धा के पास कोई भी जो कि सेना वगैरह नहीं होती। तो वो जाता है अपने दोस्त के पास यानी देवा के पास और उसे लेकर आता है, वही उसकी आर्मी होती है। और सारे जब देखते हैं उसका अवतार और सारे गुंडों को एक ही दम में मार देता है तो सारे डर के भाग जाते हैं। जिस तरह से उनका डर दिखाया गया है, वॉयलेंस देखने को मिला है, बहुत ही आउटस्टैंडिंग था। और यहाँ पर दोस्तों यही स्टोरी देखने को मिली है। लास्ट में हमें काफ़ी जो कि इंटरवल सीन में भी हमें जो कि कुछ चीज़ें देखने को मिली हैं और लास्ट में जो कि क्रेडिट सीन में भी और कुछ नहीं था, सिर्फ जो कि सलार का एक जो कि ट्विस्ट हमें देखने को मिला है। वो क्या था वो आप दोस्त मूवी देखोगे तो आप उसको पता लग जाएगा। अगर मैं बता दूं तो आप दोस्तों ने अगर फिल्म नहीं देखी तो आप दोस्तों को जो कि आप उसका मज़ा भी किरकिरा हो सकता है। तो यहाँ पर वही स्टोरी है और आगे दोस्तों आपकी स्टोरी आगे चलेगी और यहाँ पर जो कि कौन बैठेगा उस सिंहासन पर वो अगले नेक्स्ट फिल्म में दे हमें पता लगेगा। और आपस में इनकी जो कि दुश्मनी को भी दिखाया जाएगा, देवा और वर्धा की दुश्मनी को। तो यहाँ पर हम दोस्तों कास्ट की बात करें तो यहाँ पर प्रभास ने देवा का रोल प्ले किया हुआ है, Prithviraj Sukumaran ने इस फिल्म में जो कि वर्धा का रोल प्ले किया हुआ है और यहाँ पर श्रुति हसन ने आध्या का रोल प्ले किया और ऐश्वर्या राव जो कि देवी की मादर का रोल प्ले कर, सॉरी देवा के मादर का रोल प्ले कर रही हैं। जगपति राग जगपति बाबू इस फिल्म में राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। टीनू आनंद इस फिल्म में गौड़वाद जो कि अलियास का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर देवराज जो कि ओम का रोल प्ले कर रहे हैं, ब्रह्मा जी वाली का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर बॉबी सिम्हा भैरवा का रोल प्ले कर रहे हैं और जॉन विजय इस फिल्म में रंगा का रोल प्ले कर रहे हैं, रामाचंद्रन राजू इस फिल्म में रुद्रा राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो कि एम एस चौधरी इस फिल्म में नारंग का रोल प्ले कर रहे हैं, रामना इस फिल्म में रिंडा का रोल प्ले कर रहे हैं, मिमी गोपी इस फिल्म में बिलाल का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर श्रेया रेड्डी जो कि राधा रामा जो कि मन्नार का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जानशी उम्बुलम्मा का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर प्रमोद पंजू जो है ना इस फिल्म में बाची जो कि राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो कि वाजरेट वाजरंट शेट्टी जो है इस फिल्म में विष्णु का रोल प्ले कर रहे हैं, सौरज लोकेश इस फिल्म में चीका का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर जो कि मधु जो कि गुरु स्वामी जो है इस फिल्म में है ना वो रुद्रा राजा की जो कि हैंचमैन है और यहाँ पर रवि भट्ट इस फिल्म में कृष्णनाथ का रोल प्ले कर रहे हैं, नवीन शंकर इस फिल्म में पंडित का रोल प्ले कर रहे हैं, शफ़ी इस फिल्म में थीरू का रोल प्ले कर रहे हैं और पृथ्वीराज इस फिल्म में विलेज सरपंच का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर सप्तागिरी जो है ना यहाँ पर चंद्रम का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर संपत राम इस फिल्म में वैदा का रोल प्ले कर रहे हैं। तो यहाँ पर दो ये थी कास्ट। और यहाँ पर अब दोस्तों थोड़ा सा बात करें प्रोडक्शन कंपनी की तो इस फिल्म यानी सलार मूवी की प्रोडक्शन कंपनी है वो है होम्बोले फिल्म्स, जिसने जो कि के जी एफ फिल्म को प्रोड्यूस किया हुआ है। तो के जी एफ फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर जो दूसरा पार्ट आया था ना वो ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी, उसने लगभग बारह सौ करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है बॉक्स के ऑफिस के ऊपर।
तो यहाँ पर दोस्तों बात की जाए prashanth neel की, तो prashanth neel की फर्स्ट फिल्म डेब्यू फिल्म थी उग्रम। उग्रम फिल्म से ही ये इस फिल्म को यानी अ, सलार मूवी को इंस्पायर किया गया है और यहाँ पर जो कि सलार मूवी को बड़े पर्दे पर लाया गया है। ये फिल्म भी बहुत ही अच्छी लगी ऑडियंस को और ये फिल्म भी काफ़ी इंटरेस्टिंग रही। देखा जाए तो वैसे प्रभास का जो कि करियर बहुत ही जो कि पीक पर इस बार नहीं चल रहा था, बहुत ही ड्रॉप पे चल रहा था, क्योंकि उनकी दो पिछली फिल्में राधे श्याम, आदि पुरुष जो कि बॉक्सेस में बुरी तरह से पीट चुकी थी और यहाँ पर उनकी एक फिल्म पहले भी आई थी साहो, लेकिन वो भी ठीक ठाक चली थी, वो अच्छी फिल्म रही थी। लेकिन जो इनकी दो पिछली फिल्में आई आदि पुरुष और जो कि राधे श्याम की वजह से उनकी काफ़ी जो कि इमेज ख़राब हुई और काफ़ी उनकी जो काफ़ी ट्रोल किया गया और काफ़ी जो कि उनको बुरा भला कहा गया जिस तरह से उन्होंने वो फिल्में दी थी। और उसके बाद उन्होंने जिस तरह से कम बैक किया सलार मूवी से, ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई है वो फिल्म और ऑडियंस ने भी काफ़ी वाहवाही की सलार यानी प्रभास की। और यहाँ पर दोस्तों बात करें अब इस फिल्म के बारे में, तो अब दोस्तों बात करते हैं ये फिल्म कहाँ पे OTT पे अवेलेबल है। तो उससे पहले आपको सबसे पहले यहाँ पर जो कि मैं सॉन्ग्स वगैरह के बारे में बात कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर जो इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह हैं वो हिंदी लैंग्वेज वाले आपको सारे के सारे सॉन्ग ट्रैक वगैरह यूट्यूब पर भी आपको देखने और सुनने को मिल जाएंगे। वो टी सीरीज़ के यूट्यूब चैनल पर बाकी सारे सॉन्ग्स आपको बाकी डिफरेंट डिफरेंट चैनल पर देखने को मिल जाएंगे। आप तो सर्च करोगे तो आप दोस्तों को वहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। अब दोस्तों बात करते हैं रिलीज़ के बारे में, तो इस फिल्म को 22 दिसंबर को 2023 में इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था, जो कि ये फिल्म तेलुगु लैंग्वेज के साथ जो कि हिंदी में और बाकी सारी साउथ लैंग्वेज में भी रिलीज़ हुई थी। और इस फिल्म को एम एक्स में रिलीज़ करवाया गया था और इस फिल्म को बाकी जैसे ये फिल्म को तेलुगु में शूट किया गया था और यहाँ पर बाकी सारे डब्ड वर्जन थे, कन्नड़ा, हिंदी, तमिल और मलयालम लैंग्वेज भी थी। और इस फिल्म को जो कि अडल्ट ए सर्टिफिकेट के साथ रिलीज़ करवाया गया था। और यहाँ पर जो कि ए सर्टिफिकेट के साथ भी इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया हुआ है और यहाँ पर ये फिल्म बॉक्सेस पर ब्लॉकबस्टर रही। अब दोस्तों बात करते हैं इस फिल्म के बारे में कि ये फिल्म अब कहाँ पे आ चुकी है और इस फिल्म के सेकंड पार्ट का क्या नाम होगा। तो आप इसको बता दूँ, इस फिल्म के सेकंड पार्ट का नाम होने वाला है सालार पार्ट टू शौर्यंगा पर्वम, जो कि सेकंड पार्ट का नाम होगा। और ये फिल्म जो कि हिंदी के अंदर भी आप जिसको यूट्यूब पर देखने को मिल जाएगी, सॉरी नेट जो कि ये फिल्म साउथ लैंग्वेज में आपको नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी सारी लैंग्वेज में, और हिंदी में यह फिल्म आपको जो कि डिज्नी हॉटस्टार प्लस पर देखने को मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, हिंदी में आपको डिज्नी हॉटस्टार प्लस पर देखने को मिलेगी। अगर आप दोस्त एंजॉय करना चाहते हो तो इस फिल्म को जाके एंजॉय कर सकते हो, जो कि ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना। अगर आप दोस्तों ने ये फिल्म देखी हो तो आप दोस्तों को ये फिल्म कैसी लगी थी ओपिनियन बताना है और वीडियो को भी लाइक करना है और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना है। Welcome back the another video. तो फाइनली दोस्तों आज बात करने वाला हूं जो कि प्रभास की मूवी सालार मूवी के बारे में। तो फाइनली दोस्तों ये फिल्म कहां पे अवेलेबल है, आप दोस्तों इस फिल्म को कैसे देखते हो, वो भी हिंदी लैंग्वेज के अंदर। उससे पहले आप इसको डिस्क्लेमर में बता दूं, अगर आप दोस्त सलार मूवी के बारे में ए टू जेड जानना चाहते हैं, स्टोरी लाइन के बारे में, साथ ही इस फिल्म के प्रॉपर डिटेल बताऊंगा, जो कि इस फिल्म का रिव्यू करूंगा, स्टोरी एक्सप्लेन करूंगा और साथ ही बॉक्स कलेक्शन के बारे में बात करूंगा, डायरेक्शन के बारे में बात करूंगा और यहां पर जो कि और भी काफ़ी सारे जैसे म्यूज़िक डिपार्टमेंट और भी काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में बात करूंगा। अगर आप दोस्त इंटरेस्टेड हो तो अब इस वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देख सकते हो। अगर आप दोस्त इंटरेस्टेड नहीं हो तो इस वीडियो को अभी स्किप कर सकते हो, क्योंकि इस वीडियो में सारी डिटेल के साथ बताने वाला हूं, जो कि ये मूवी नहीं होने वाली है, सारी रिव्यू वाली वीडियो होने वाली है। तो वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देखते रहें। तो आज हम बात करें सलार मूवी के बारे में। सलार एक पार्ट वन है और इस पार्ट वन का नाम है सीज़ फायर। जी हाँ दोस्तों, सलार वन जो कि पार्ट वन का नाम है सीज़ फायर और ये एक एक्शन थ्रिलर वाली मूवी थी और इस फिल्म को जो सेंसर की तरफ से रनिंग टाइम दिया गया वो दो घंटे पचपन मिनट का है, यानी जो कि टू आवर फिफ्टी फाइव मिनट इस फिल्म का रनिंग टाइम है। और यहाँ पर ये एक टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में रिलीज़ की गई, ट्वेंटी टू दिसंबर को टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में रिलीज़ की गई एक्शन थ्रिलर वाली मूवी थी और वॉयलेंस से भरी फिल्म थी। टेन बाई सिक्स पॉइंट फाइव की रेटिंग मिली हुई है ऑडियंस की तरफ से और इस फिल्म को डायरेक्ट किया है प्रशांत नील ने। जी हाँ दोस्तों, आप सब जानते होंगे प्रशांत नील को। और इस फिल्म का बजट कितना था और इस फिल्म को जो कि कितनी लैंग्वेज में जो कि शूट किया गया था और ये फिल्म कैसी रही और ऑडियंस को कैसी लगी, इस फिल्म ने टोटल बॉक्स पे कितना कलेक्शन किया, सारी बात करूंगा। तो वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देखते रहिए। सबसे पहले हम यहाँ पर अब चलते हैं जी जो कि बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में। तो यहाँ पर हम बात करेंगे फर्स्ट डे के बॉक्सेस के बारे में और यहाँ पर बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में टोटल बात करेंगे कि इस फिल्म ने जो कि बॉक्सेस पर कितना कलेक्शन किया हुआ था और इस फिल्म ने टोटली इस फिल्म ने कितना कलेक्शन किया है। तो आप दोस्त वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखना है और इंटरेस्टेड हो तो सब्सक्राइब भी कर देना है चैनल को। तो यहाँ पर हम दोस्तों फर्स्ट डे की बात करें तो लगभग इस फिल्म ने जो कि फर्स्ट डे में 173 करोड़ का कलेक्शन किया था। जी हाँ दोस्तों, एक सौ चौहत्तर करोड़ का इस फिल्म ने जो कि वर्ल्ड वाइडली कलेक्शन किया था फर्स्ट डे के अंदर। और यहाँ पर इस फिल्म ने जो कि बाकी बात की जाए इंडिया से तो इस फिल्म ने लगभग 80 टू 90 करोड़ से इंडिया के से इस फिल्म ने जो कि कलेक्शन किया हुआ था तेलंगाना और यहाँ पर हिंदी को वर्जन को मिला के, साउथ वर्जन सारे मिला के और हिंदी वर्जन मिला के लगभग इस फिल्म ने 90 करोड़ का कलेक्शन किया था। और बाकी ओवरसीज से भी इस फिल्म ने जो कि 80 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। तो टोटली इस फिल्म ने 170 करोड़ का कलेक्शन किया था फर्स्ट डे के अंदर। और यह फिल्म जो कि बॉक्स पे ऑल टाइम रिकॉर्डेड फिल्म रही थी और इस फिल्म ने फर्स्ट डे में ही बहुत ही अच्छी ओपनिंग ली। लेकिन दोस्तों ख़ास बात यह भी है कि इस फिल्म ने क्लैश किया होता शाहरुख खान की फिल्म यानी डंकी से, लेकिन डंकी जो कि शाहरुख खान की फ़ैन बेस भी काफ़ी अच्छी है, लेकिन फिर भी इस फिल्म यानी सलार ने अपनी बाजी मारी और फर्स्ट डे में जो कि रिकॉर्डेबल कलेक्शन करके दिखाया। और ये फिल्म ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई है। तो आप दोस्तों ने देखी हुई तो आप सुने कैसी लगी ये फिल्म, आपको कमेंट बॉक्स में ओपिनियन लाजमी बताना है। और यहाँ पर दोस्तों हम बात करेंगे आगे काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में, तो आप सुने वीडियो को लास्ट तक देखते रहना है, ठीक है दोस्तों।
और यहाँ पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस फिल्म के बारे में, जैसे जो कि इस फिल्म ने कितना कलेक्शन किया हुआ था, फर्स्ट डे के अंदर कितना किया, सेकंड डे में कितना किया, और यहाँ पर जो कि सारा को डिटेल बताने वाला हूँ, तो आप दोस्तों ने वीडियो को लाजमी देखने रहना है। यहाँ पर दोस्तों हम बात करें जो कि फर्स्ट डे में इस फिल्म ने 173 करोड़ का कलेक्शन किया, सेकंड डे के अंदर भी लगभग इस फिल्म ने 120 करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया हुआ है। और यहाँ पर इस फिल्म ने तीन दिन के अंदर लगभग 375 करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया था। और यह फिल्म जो कि फर्स्ट वीकेंड में ही लगभग 400-500 करोड़ के आसपास पहुंच चुकी थी। और यहाँ पर दोस्तों इस फिल्म ने जो कि लगभग जो कि तीन वीक्स में ये फिल्म जो कि बॉक्सेस से बाहर हुई थी, तीन वीक्स के बाद या चार वीक्स लेकिन लगी रही, लेकिन बॉक्सेस पर इतना रिस्पॉन्स नहीं आ रहा था, इसी वजह से इस फिल्म को लगभग तीन से चार वीक्स के बाद बॉक्सेस से हटा दिया गया। और फिल्म ने टोटली जो कि वर्ल्ड वाइड बॉक्सेस पर कलेक्शन किया हुआ है जो कि सिर्फ सात सौ पैंसठ करोड़ के आसपास, और इस फिल्म का बजट था 270 करोड़। और इस फिल्म ने जो कि वर्ल्ड वाइडली सात सौ पैंसठ करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया हुआ है। तो ये फिल्म हज़ार करोड़ के क्लब में नहीं पहुंच पाई, लेकिन फिर भी इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया है और ये फिल्म भी ऑडियंस को काफ़ी पसंद आई है। जिस तरह से फिल्म के अंदर हमें वायलेंस देखने को मिला है, जिस तरह से हमें फिल्म के अंदर और भी काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिली हैं, तो वो भी हम बात करेंगे आगे। जैसे यहाँ पर सलार पार्ट वन सीज़ फायर जो कि इस फिल्म का जो है ट्रांसलेशन किया गया है, तो इसका नाम बनता है कमांडर या सिपा सलार। और यहाँ पर ये 2023 की Indian Telugu लैंग्वेज की एपिक एक्शन थ्रिलर वाली फिल्म थी। डायरेक्टर जो कि राइट किया हुआ था इस फिल्म की स्टोरी को जो कि राइट किया था prashanth neel ने, डायरेक्ट भी prashanth neel ने किया हुआ है। प्रोड्यूसर हैं विजय किरण गंजुंदर। और यहाँ पर प्रभास लीड कास्ट में हमें देखने को मिले थे और Prithviraj Sukumaran लीड जो कि विलन के रोल में देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो कि सपोर्टिंग कास्ट में हमें देखने को मिली है श्रुति हसन, जगपति बाबू, बॉबी सिम्हा, तीनू आनंद एंड ऐश्वर्या राय। और यहाँ पर जो कि और भी काफ़ी सारी कास्ट देखने को मिली है, जैसे श्री रेड्डी, रामचंद्रन राजू, और भी काफ़ी सारी चीज़ें हमें यहाँ पर फिल्म के अंदर देखने को मिली हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर लें जैसे डायलॉग्स वगैरह की, यानी सलार मूवी के डायलॉग्स कितने किसने लिखे हैं, तो संदीप रेड्डी बंदला ने और यहाँ पर हनुमान चौधरी ने और डॉक्टर सूरी ने मिलकर सारे इस फिल्म के डायलॉग्स वगैरह को लिखा हुआ है। प्रोड्यूस किया है विजय किरण गंदूरी ने गंदूर ने। और यहाँ पर इस फिल्म को सिनेमाटोग्राफी की है भुवन गौड़ा ने। और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि एडिट किया है उज्जवल कुलकर्णी ने, जिन्होंने K G F chapter two movie को डायरेक्ट किया हुआ सॉरी एडिट किया हुआ था। और यहाँ पर म्यूज़िक दिया है रवि बसरूर ने। प्रोडक्शन कंपनी होम्बाले फिल्म्स और डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है सी बिलो। और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था 22 दिसंबर 2023 में। और फिल्म का रनिंग टाइम था वन 175 मिनट। जी हाँ दोस्तों, सेंसर की तरफ से 175 मिनट के रनिंग टाइम के साथ इस फिल्म को थिएटर में रिलीज़ करवाया गया। कंट्री फिल्म की जो कि इंडिया थी और लैंग्वेज ये फिल्म तेलुगु की थी और यहाँ पर कन्नड़ा में भी इस फिल्म को दो लैंग्वेज में शूट किया गया था। और यहाँ पर इस फिल्म का बजट था जो कि 270 करोड़। इस फिल्म में बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया हुआ है 715 करोड़ का विकीपीडिया के थ्रू। और यहाँ पर दोस्तों बात करें अब थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में, तो यहाँ पर जो कि डेब्यू फिल्म थी प्रशांत नील की उग्रम, उग्रम फिल्म से जो कि अपना स्टार्ट लिया था जो कि प्रशांत नील ने। और ये फिल्म जो कि सलार मूवी उसी तरह थी जो कि दो दोस्तों के ऊपर स्टोरी बनाई गई थी, उसी की तरह इस फिल्म में भी स्टोरी देखने को मिली है, लेकिन थोड़े बहुत डिफरेंट देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो एक बड़े पर्दे पर देखने को मिली है सलार वन पार्ट वन जो कि मूवी थी। और इस फिल्म को लगभग 2020 में अनाउंस किया गया था एक फिल्म बनेगी जो कि जिसका नाम सलार होगा और इस फिल्म को डायरेक्ट करेंगे प्रशांत नील। और उसके बाद यहाँ पर जो कि सीज़ फायर के नाम से इस फिल्म का जो कि टाइटल अनाउंस किया गया जनवरी 2021 में। और यहाँ पर 2023 में इस फिल्म की जो शूटिंग वगैरह थी वो रैप अप की गई थी और यहाँ पर इस फिल्म की शूटिंग को कंप्लीट करवाया गया। उसके बाद इस फिल्म की जो है वीएफएक्स का काम स्टार्ट कर दिया गया और यहाँ पर भी काफ़ी सारी चीज़ें रहती थी और म्यूज़िक भी जो कंपोज कर रहे थे रवि बसरूर और जो कि एडिट किया हुआ है भुवन गौड़ा ने इस फिल्म को, सॉरी सिनेमाटोग्राफी की उज्ज्वल कुलकर्णी ने इस फिल्म को एडिट किया हुआ है। तो फाइनली इस फिल्म को 22 दिसंबर को 2023 में जो कि रिलीज़ करवाया गया था थिएटर में और फिल्म ने वर्ल्ड वाइडली जो कि एक 715 करोड़ का कलेक्शन करके दिखाया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस एक सुपर हिट और ब्लॉकबस्टर फिल्म रही। अब यहाँ पर दोस्तों स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर हमें 1985 की स्टोरी देखने को मिलती है और यहाँ पर जो कि हमें सारे को जो खान सार की स्टोरी देखने को मिली है। यहाँ पर जो कि वर्धराजन जो कि वर्धा का रोल प्ले करें Prithviraj Sukumaran और देवा का रोल प्ले करें प्रभास इस फिल्म के अंदर, और वो उनकी आपस में बॉन्डिंग और उनकी आपस में जो दोस्ती है उसको दिखाया गया है। और वो जब वर्धा यानी जो कि प्रॉब्लम में पड़ता है तो देवा उन्हें बचाने के लिए आता है खानसार में। और यहाँ पर जो कि ट्विस्ट भी काफ़ी सारे हमें देखने को मिल जाते हैं। इस फिल्म में हमें वायलेंस काफ़ी देखने को मिला है और ब्लडिंग वाले सीन हमें काफ़ी देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो कि मूवी काफ़ी अच्छी है, तो ओवरऑल कहा जाए मूवी काफ़ी इंटरेस्टिंग है और आप जिसको भी पसंद आएगी। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सिंपल लफ्ज़ों में बता दूँ, यहाँ पर आप जिसको दिखाया जाएगा खानसार की स्टोरी। वहाँ पर जो कि एक राजा होता है यानी खानसार यानी वर्ध राजा का फादर जो होता है और उसका एक भाई भी होता है जिसका रोल प्ले करें रामचंद्रन राजू, वो भी होता है। और यहाँ पर जो कि कौन बैठेगा उस सिंहासन पे और यहाँ पर सारा कुछ जो कि लड़ाई शुरू हो जाती है। तो तभी जो कि उनके पास यानी वर्धा के भाई के पास काफ़ी सारे गुंडे होते हैं, लेकिन यानी वर्धा के पास कोई भी जो कि सेना वगैरह नहीं होती। तो वो जाता है अपने दोस्त के पास यानी देवा के पास और उसे लेकर आता है, वही उसकी आर्मी होती है।
और सारे जब देखते हैं उसका अवतार और सारे गुंडों को एक ही दम में मार देता है तो सारे डर के भाग जाते हैं। जिस तरह से उनका डर दिखाया गया है, वॉयलेंस देखने को मिला है, बहुत ही आउटस्टैंडिंग था। और यहाँ पर दोस्तों यही स्टोरी देखने को मिली है। लास्ट में हमें काफ़ी जो कि इंटरवल सीन में भी हमें जो कि कुछ चीज़ें देखने को मिली हैं और लास्ट में जो कि क्रेडिट सीन में भी और कुछ नहीं था, सिर्फ जो कि सालार का एक जो कि ट्विस्ट हमें देखने को मिला है। वो क्या था वो आप दोस्त मूवी देखोगे तो आप उसको पता लग जाएगा। अगर मैं बता दूं तो आप दोस्तों ने अगर फिल्म नहीं देखी तो आप दोस्तों को जो कि आप उसका मज़ा भी किरकिरा हो सकता है। तो यहाँ पर वही स्टोरी है और आगे दोस्तों आपकी स्टोरी आगे चलेगी और यहाँ पर जो कि कौन बैठेगा उस सिंहासन पर वो अगले नेक्स्ट फिल्म में दे हमें पता लगेगा। और आपस में इनकी जो कि दुश्मनी को भी दिखाया जाएगा, देवा और वर्धा की दुश्मनी को। तो यहाँ पर हम दोस्तों कास्ट की बात करें तो यहाँ पर प्रभास ने देवा का रोल प्ले किया हुआ है, Prithviraj Sukumaran ने इस फिल्म में जो कि वर्धा का रोल प्ले किया हुआ है और यहाँ पर श्रुति हसन ने आध्या का रोल प्ले किया और ऐश्वर्या राव जो कि देवी की मादर का रोल प्ले कर, सॉरी देवा के मादर का रोल प्ले कर रही हैं। जगपति राग जगपति बाबू इस फिल्म में राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। टीनू आनंद इस फिल्म में गौड़वाद जो कि अलियास का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर देवराज जो कि ओम का रोल प्ले कर रहे हैं, ब्रह्मा जी वाली का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर बॉबी सिम्हा भैरवा का रोल प्ले कर रहे हैं और जॉन विजय इस फिल्म में रंगा का रोल प्ले कर रहे हैं, रामाचंद्र राजू इस फिल्म में रुद्रा राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो कि एम एस चौधरी इस फिल्म में नारंग का रोल प्ले कर रहे हैं, रामना इस फिल्म में रिंडा का रोल प्ले कर रहे हैं, मिमी गोपी इस फिल्म में बिलाल का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर श्रेया रेड्डी जो कि राधा रामा जो कि मन्नार का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जानशी उम्बुलम्मा का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर प्रमोद पंजू जो है ना इस फिल्म में बाची जो कि राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो कि वाजरेट वाजरंट शेट्टी जो है इस फिल्म में विष्णु का रोल प्ले कर रहे हैं, सौरज लोकेश इस फिल्म में चीका का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर जो कि मधु जो कि गुरु स्वामी जो है इस फिल्म में है ना वो रुद्रा राजा की जो कि हैंचमैन है और यहाँ पर रवि भट्ट इस फिल्म में कृष्णनाथ का रोल प्ले कर रहे हैं, नवीन शंकर इस फिल्म में पंडित का रोल प्ले कर रहे हैं, शफ़ी इस फिल्म में थिरू का रोल प्ले कर रहे हैं और पृथ्वीराज इस फिल्म में विलेज सरपंच का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर सप्ता गिरी जो है ना यहाँ पर चंद्रम का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर संपत राम इस फिल्म में वैदा का रोल प्ले कर रहे हैं। तो यहाँ पर दो ये थी कास्ट। और यहाँ पर अब दोस्तों थोड़ा सा बात करें प्रोडक्शन कंपनी की तो इस फिल्म यानी सलार मूवी की प्रोडक्शन कंपनी है वो है होम्बोले फिल्म्स, जिसने जो कि के जी एफ फिल्म को प्रोड्यूस किया हुआ है। तो के जी एफ फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर जो दूसरा पार्ट आया था ना वो ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी, उसने लगभग बारह सौ करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है बॉक्स के ऑफिस के ऊपर। तो यहाँ पर दोस्तों बात की जाए prashanth neel की, तो prashanth neel की फर्स्ट फिल्म डेब्यू फिल्म थी उग्रम। उग्रम फिल्म से ही ये इस फिल्म को यानी सलार मूवी को इंस्पायर किया गया है और यहाँ पर जो कि सलार मूवी को बड़े पर्दे पर लाया गया है। ये फिल्म भी बहुत ही अच्छी लगी ऑडियंस को और ये फिल्म भी काफ़ी इंटरेस्टिंग रही। देखा जाए तो वैसे प्रभास का जो कि करियर बहुत ही जो कि पीक पर इस बार नहीं चल रहा था, बहुत ही ड्रॉप पे चल रहा था, क्योंकि उनकी दो पिछली फिल्में राधे श्याम, आदि पुरुष जो कि बॉक्सेस में बुरी तरह से पीट चुकी थी और यहाँ पर उनकी एक फिल्म पहले भी आई थी साहू, लेकिन वो भी ठीक ठाक चली थी, वो अच्छी फिल्म रही थी, लेकिन जो इनकी दो पिछली फिल्में आई हैं आदि पुरुष और जो कि राधे श्याम की वजह से उनकी काफ़ी जो कि इमेज ख़राब हुई और काफ़ी उनकी जो काफ़ी ट्रोल किया गया और काफ़ी जो कि उनको बुरा भला कहा गया जिस तरह से उन्होंने वो फिल्में दी थी। और उसके बाद उन्होंने जिस तरह से कम बैक किया है सलार मूवी से, ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई है वो फिल्म और ऑडियंस ने भी काफ़ी वाहवाही की सलार यानी प्रभास की। और यहाँ पर दोस्तों बात करें अब इस फिल्म के बारे में तो अब दोस्तों बात करते हैं ये फिल्म कहाँ पे OTT पे अवेलेबल है। तो उससे पहले आपको सबसे पहले यहाँ पर जो कि मैं सॉन्ग्स वगैरह के बारे में बात कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर जो इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह हैं वो हिंदी लैंग्वेज वाले आपको सारे के सारे सॉन्ग ट्रैक वगैरह यूट्यूब पर भी आपको देखने और सुनने को मिल जाएंगे। वो टी सीरीज़ के यूट्यूब चैनल पर बाकी सारे सॉन्ग्स आपको बाकी डिफरेंट डिफरेंट चैनल पर देखने को मिल जाएंगे। आप दोस्त सर्च करोगे तो आप दोस्तों को वहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। अब दोस्तों बात करते हैं रिलीज़ के बारे में, तो इस फिल्म को 22 दिसंबर को 2023 में इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था, जो कि ये फिल्म तेलुगु लैंग्वेज के साथ जो कि हिंदी में और बाकी सारी साउथ लैंग्वेज में भी रिलीज़ हुई थी। और इस फिल्म को एम एक्स में रिलीज़ करवाया गया था। और इस फिल्म को बाकी जैसे ये फिल्म को तेलुगु में शूट किया गया था और यहाँ पर बाकी सारे डब्ड वर्जन थे, कन्नड़ा, हिंदी, तमिल और मलयालम लैंग्वेज भी थी। और इस फिल्म को जो कि अडल्ट ए सर्टिफिकेट के साथ रिलीज़ करवाया गया था। और यहाँ पर जो कि ए सर्टिफिकेट के साथ भी इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया हुआ है और यहाँ पर ये फिल्म बॉक्सेस पर ब्लॉकबस्टर रही। अब दोस्तों बात करते हैं इस फिल्म के बारे में कि ये फिल्म अब कहाँ पे आ चुकी है और इस फिल्म के सेकंड पार्ट का क्या नाम होगा। तो आप इसको बता दूँ, इस फिल्म के सेकंड पार्ट का नाम होने वाला है सालार पार्ट टू शौर्यंगा पर्वम, जो कि सेकंड पार्ट का नाम होगा। और ये फिल्म जो कि हिंदी के अंदर भी आप जिसको यूट्यूब पर देखने को मिल जाएगी, सॉरी नेट जो कि ये फिल्म साउथ लैंग्वेज में आपको नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी सारी लैंग्वेज में। और हिंदी में यह फिल्म आपको जो कि डिज्नी हॉटस्टार प्लस पर देखने को मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, हिंदी में आपको डिज्नी हॉटस्टार प्लस पर देखने को मिलेगी। अगर आप दोस्त एंजॉय करना चाहते हो तो इस फिल्म को जाके एंजॉय कर सकते हो, जो कि ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना। अगर आप दोस्तों ने ये फिल्म देखी हो तो आप दोस्तों को ये फिल्म कैसी लगी थी ओपिनियन बताना है और वीडियो को भी लाइक करना है और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना है। Welcome back the another video. तो फाइनली दोस्तों आज बात करने वाला हूं जो कि प्रभास की मूवी सालार मूवी के बारे में। तो फाइनली दोस्तों ये फिल्म कहां पे अवेलेबल है, आप दोस्तों इस फिल्म को कैसे देखते हो, वो भी हिंदी लैंग्वेज के अंदर। उससे पहले आप इसको डिस्क्लेमर में बता दूं, अगर आप दोस्त सलार मूवी के बारे में ए टू जेड जानना चाहते हैं, स्टोरी लाइन के बारे में, साथ ही इस फिल्म के प्रॉपर डिटेल बताऊंगा, जो कि इस फिल्म का रिव्यू करूंगा, स्टोरी एक्सप्लेन करूंगा और साथ ही बॉक्स कलेक्शन के बारे में बात करूंगा, डायरेक्शन के बारे में बात करूंगा और यहाँ पर जो कि और भी काफ़ी सारे जैसे म्यूज़िक डिपार्टमेंट और भी काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में बात करूंगा। अगर आप दोस्त इंटरेस्टेड हो तो अब इस वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देख सकते हो। अगर आप दोस्त इंटरेस्टेड नहीं हो तो इस वीडियो को अभी स्किप कर सकते हो।
क्योंकि इस वीडियो में सारी डिटेल के साथ बताने वाला हूँ, जो कि ये मूवी नहीं होने वाली है, सारी रिव्यू वाली वीडियो होने वाली है। तो वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देखते रहें। तो आज हम बात करें सलार मूवी के बारे में। सलार एक पार्ट वन है और इस पार्ट वन का नाम है सीज़ फायर। जी हाँ दोस्तों, सलार वन जो कि पार्ट वन का नाम है सीज़ फायर और ये एक एक्शन थ्रिलर वाली मूवी थी। और इस फिल्म को जो सेंसर की तरफ से रनिंग टाइम दिया गया वो दो घंटे पचपन मिनट का है, यानी जो कि टू आवर फिफ्टी फाइव मिनट इस फिल्म का रनिंग टाइम है। और यहाँ पर ये एक टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में रिलीज़ की गई, ट्वेंटी टू दिसंबर को टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में रिलीज़ की गई एक्शन थ्रिलर वाली मूवी थी और वॉयलेंस से भरी फिल्म थी। टेन बाई सिक्स पॉइंट फाइव की रेटिंग मिली हुई है ऑडियंस की तरफ से और इस फिल्म को डायरेक्ट किया है प्रशांत नील ने। जी हाँ दोस्तों, आप सब जानते होंगे प्रशांत नील को। और इस फिल्म का बजट कितना था और इस फिल्म को जो कि कितनी लैंग्वेज में जो कि शूट किया गया था और ये फिल्म कैसी रही और ऑडियंस को कैसी लगी, इस फिल्म ने टोटल बॉक्स पे कितना कलेक्शन किया, सारी बात करूँगा। तो वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देखते रहिए। सबसे पहले हम यहाँ पर अब चलते हैं जी जो कि बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में। तो यहाँ पर हम बात करेंगे फर्स्ट डे के बॉक्सेस के बारे में और यहाँ पर बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में टोटल बात करेंगे कि इस फिल्म ने जो कि बॉक्सेस पर कितना कलेक्शन किया हुआ था और इस फिल्म ने टोटली इस फिल्म ने कितना कलेक्शन किया है। तो आप दोस्त वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखना है और इंटरेस्टेड हो तो सब्सक्राइब भी कर देना है चैनल को। तो यहाँ पर हम दोस्तों फर्स्ट डे की बात करें तो लगभग इस फिल्म ने जो कि फर्स्ट डे में वन सेवेंटी थ्री करोड़ का कलेक्शन किया था। जी हाँ दोस्तों, एक सौ चौहत्तर करोड़ का इस फिल्म ने जो कि वर्ल्ड वाइडली कलेक्शन किया था फर्स्ट डे के अंदर। और यहाँ पर इस फिल्म ने जो कि बाकी बात की जाए इंडिया से, तो इस फिल्म ने लगभग एटी टू नाइन्टी करोड़ से इंडिया के से इस फिल्म ने जो कि कलेक्शन किया हुआ था। तेलंगाना और यहाँ पर हिंदी को वर्जन को मिला के, साउथ वर्जन सारे मिला के और हिंदी वर्जन मिला के लगभग इस फिल्म ने नाइन्टी करोड़ का कलेक्शन किया था। और बाकी ओवरसीज से भी इस फिल्म ने जो कि एटी करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। तो टोटली इस फिल्म ने वन सेवेंटी करोड़ का कलेक्शन किया था फर्स्ट डे के अंदर। और यह फिल्म जो कि बॉक्सेस पे ऑल टाइम रिकॉर्डेड फिल्म रही थी और इस फिल्म ने फर्स्ट डे में ही बहुत ही अच्छी ओपनिंग ली। लेकिन दोस्तों ख़ास बात यह भी है कि इस फिल्म ने क्लैश किया होता है शाहरुख खान की फिल्म यानी डंकी से। लेकिन डंकी जो कि शाहरुख खान की फ़ैन बेस भी काफ़ी अच्छी है, लेकिन फिर भी इस फिल्म यानी सलार ने अपनी बाजी मारी और फर्स्ट डे में जो कि रिकॉर्डेबल कलेक्शन करके दिखाया। और ये फिल्म ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई है। तो आप दोस्तों ने देखी हुई तो आप सुने कैसी लगी ये फिल्म, आपको कमेंट बॉक्स में ओपिनियन लाजमी बताना है। और यहाँ पर दोस्तों हम बात करेंगे आगे काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में, तो आप सुने वीडियो को लास्ट तक देखते रहना है, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस फिल्म के बारे में, जैसे जो कि इस फिल्म ने कितना कलेक्शन किया हुआ था, फर्स्ट डे के अंदर कितना किया, सेकंड डे में कितना किया, और यहाँ पर जो कि सारा को डिटेल बताने वाला हूँ। तो आप दोस्तों ने वीडियो को लाजमी देखने रहना है। यहाँ पर दोस्तों हम बात करें जो कि फर्स्ट डे में इस फिल्म ने वन सेवेंटी थ्री करोड़ का कलेक्शन किया। सेकंड डे के अंदर भी लगभग इस फिल्म ने 120 करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया हुआ है। और यहाँ पर इस फिल्म ने तीन दिन के अंदर लगभग 375 करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया था। और यह फिल्म जो कि फर्स्ट वीकेंड में ही लगभग 400-500 करोड़ के आसपास पहुंच चुकी थी। और यहाँ पर दोस्तों इस फिल्म ने जो कि लगभग जो कि तीन वीक्स में ये फिल्म जो कि बॉक्सेस से बाहर हुई थी, तीन वीक्स के बाद या चार वीक्स लेकिन लगी रही, लेकिन बॉक्सेस पर इतना रिस्पॉन्स नहीं आ रहा था, इसी वजह से इस फिल्म को लगभग तीन से चार वीक्स के बाद बॉक्सेस से हटा दिया गया। और फिल्म ने टोटली जो कि वर्ल्ड वाइड बॉक्सेस पर कलेक्शन किया हुआ है जो कि सिर्फ सात सौ पैंसठ करोड़ के आसपास। और इस फिल्म का बजट था 270 करोड़ और इस फिल्म ने जो कि वर्ल्ड वाइडली सात सौ पैंसठ करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया हुआ है। तो ये फिल्म हज़ार करोड़ के क्लब में नहीं पहुंच पाई, लेकिन फिर भी इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया है और ये फिल्म भी ऑडियंस को काफ़ी पसंद आई है। जिस तरह से फिल्म के अंदर हमें वायलेंस देखने को मिला है, जिस तरह से हमें फिल्म के अंदर और भी काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिली हैं, तो वो भी हम बात करेंगे आगे। जैसे यहाँ पर Salaar part one cease fire जो कि इस फिल्म का जो है ट्रांसलेशन किया गया है, तो इसका नाम बनता है कमांडर या सिपा सलार। और यहाँ पर ये 2023 की Indian Telugu लैंग्वेज की एपिक एक्शन थ्रिलर वाली फिल्म थी। डायरेक्टर जो कि राइट किया हुआ था इस फिल्म की स्टोरी को जो कि राइट किया था prashanth neel ने, डायरेक्ट भी prashanth neel ने किया हुआ है। प्रोड्यूसर हैं विजय किरण गंजुंदर और यहाँ पर प्रभास लीड कास्ट में हमें देखने को मिले थे और Prithviraj Sukumaran लीड जो कि विलन के रोल में देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो कि सपोर्टिंग कास्ट में हमें देखने को मिली है श्रुति हसन, जगपति बाबू, बॉबी सिम्हा, तीनू आनंद एंड ऐश्वर्या राय। और यहाँ पर जो कि और भी काफ़ी सारी कास्ट देखने को मिली है, जैसे श्री रेड्डी, रामचंद्रन राजू और भी काफ़ी सारी चीज़ें हमें यहाँ पर फिल्म के अंदर देखने को मिली हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर लें जैसे डायलॉग्स वगैरह की, यानी सलार मूवी के डायलॉग्स कितने किसने लिखे हैं, तो संदीप रेड्डी बंदला ने और यहाँ पर हनुमान चौधरी ने और डॉक्टर सूरी ने मिलकर सारे इस फिल्म के डायलॉग्स वगैरह को लिखा हुआ है। प्रोड्यूस किया है विजय किरण गंदूरी ने गंदूर ने और यहाँ पर इस फिल्म को सिनेमाटोग्राफी की है भुवन गौड़ा ने और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि एडिट किया है उज्जवल कुलकर्णी ने, जिन्होंने K G F chapter two movie को डायरेक्ट किया हुआ सॉरी एडिट किया हुआ था। और यहाँ पर म्यूज़िक दिया है रवि बसरूर ने। प्रोडक्शन कंपनी होम्बाले फिल्म्स और डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है सी बिलो। और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था 22 दिसंबर 2023 में और फिल्म का रनिंग टाइम था 175 मिनट। जी हाँ दोस्तों, सेंसर की तरफ से 175 मिनट के रनिंग टाइम के साथ इस फिल्म को थिएटर में रिलीज़ करवाया गया। कंट्री फिल्म की जो कि इंडिया थी और लैंग्वेज ये फिल्म तेलुगु की थी और यहाँ पर कन्नड़ा में भी इस फिल्म को दो लैंग्वेज में शूट किया गया था। और यहाँ पर इस फिल्म का बजट था जो कि 270 करोड़, इस फिल्म में Box - office Collection किया हुआ है 715 करोड़ का विकीपीडिया के थ्रू। और यहाँ पर दोस्तों बात करें अब थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में, तो यहाँ पर जो कि डेब्यू फिल्म थी प्रशांत नील की उग्रम उग्रम फिल्म से जो कि अपना स्टार्ट लिया था जो कि प्रशांत नील ने। और ये फिल्म जो कि सलार मूवी उसी तरह थी जो कि दो दोस्तों के ऊपर स्टोरी बनाई गई थी, उसी की तरह इस फिल्म में भी स्टोरी देखने को मिली है, लेकिन थोड़े बहुत डिफरेंट देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो एक बड़े पर्दे पर देखने को मिली है सलार वन पार्ट वन जो कि मूवी थी। और इस फिल्म को लगभग 2020 में अनाउंस किया गया था एक फिल्म बनेगी जो कि जिसका नाम सलार होगा और इस फिल्म को डायरेक्ट करेंगे प्रशांत नील। और उसके बाद यहाँ पर जो कि सीज़ फायर के नाम से इस फिल्म का जो कि टाइटल अनाउंस किया गया जनवरी 2021 में। और यहाँ पर 2023 में इस फिल्म की जो शूटिंग वगैरह थी वो रैप अप की गई थी और यहाँ पर इस फिल्म की शूटिंग को कंप्लीट करवाया गया। उसके बाद इस फिल्म की जो है वीएफएक्स का काम स्टार्ट कर दिया गया और यहाँ पर भी काफ़ी सारी चीज़ें रहती थी और म्यूज़िक भी जो कंपोज कर रहे थे रवि बसरूर और जो कि एडिट किया हुआ है भुवन गौड़ा ने इस फिल्म को, सॉरी सिनेमाटोग्राफी की उज्ज्वल कुलकर्णी ने इस फिल्म को एडिट किया हुआ है। तो फाइनली इस फिल्म को 22 दिसंबर को 2023 में जो कि रिलीज़ करवाया गया था थिएटर में और फिल्म ने वर्ल्ड वाइडली जो कि एक 715 करोड़ का कलेक्शन करके दिखाया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस एक सुपर हिट और ब्लॉकबस्टर फिल्म रही। अब यहाँ पर दोस्तों स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर हमें 1985 की स्टोरी देखने को मिलती है और यहाँ पर जो कि हमें सारे को जो खान सार की स्टोरी देखने को मिली है। यहाँ पर जो कि वर्धराजन जो कि वर्धा का रोल प्ले करें Prithviraj Sukumaran और देवा का रोल प्ले करें प्रभास इस फिल्म के अंदर, और वो उनकी आपस में बॉन्डिंग और उनकी आपस में जो दोस्ती है उसको दिखाया गया है। और वो जब वर्धा यानी जो कि प्रॉब्लम में पड़ता है तो देवा उन्हें बचाने के लिए आता है खानसार में। और यहाँ पर जो कि ट्विस्ट भी काफ़ी सारे हमें देखने को मिल जाते हैं। इस फिल्म में हमें वायलेंस काफ़ी देखने को मिला है और ब्लडिंग वाले सीन हमें काफ़ी देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो कि मूवी काफ़ी अच्छी है, तो ओवरऑल कहा जाए मूवी काफ़ी इंटरेस्टिंग है और आप जिसको भी पसंद आएगी। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सिंपल लफ्ज़ों में बता दूँ, यहाँ पर आप जिसको दिखाया जाएगा खानसार की स्टोरी। वहाँ पर जो कि एक राजा होता है यानी खानसार यानी वर्ध राजा का फादर जो होता है और उसका एक भाई भी होता है जिसका रोल प्ले करें रामचंद्रन राजू, वो भी होता है। और यहाँ पर जो कि कौन बैठेगा उस सिंहासन पे और यहाँ पर सारा कुछ जो कि लड़ाई शुरू हो जाती है। तो तभी जो कि उनके पास यानी वर्धा के भाई के पास काफ़ी सारे गुंडे होते हैं, लेकिन यानी वर्धा के पास कोई भी जो कि सेना वगैरह नहीं होती। तो वो जाता है अपने दोस्त के पास यानी देवा के पास और उसे लेकर आता है, वही उसकी आर्मी होती है। और सारे जब देखते हैं उसका अवतार और सारे गुंडों को एक ही दम में मार देता है तो सारे डर के भाग जाते हैं। जिस तरह से उनका डर दिखाया गया है, वॉयलेंस देखने को मिला है, बहुत ही आउटस्टैंडिंग था। और यहाँ पर दोस्तों यही स्टोरी देखने को मिली है। लास्ट में हमें काफ़ी जो कि इंटरवल सीन में भी हमें जो कि कुछ चीज़ें देखने को मिली हैं और लास्ट में जो कि क्रेडिट सीन में भी और कुछ नहीं था, सिर्फ जो कि सलार का एक जो कि ट्विस्ट हमें देखने को मिला है। वो क्या था वो आप दोस्त मूवी देखोगे तो आप उसको पता लग जाएगा। अगर मैं बता दूं तो आप दोस्तों ने अगर फिल्म नहीं देखी तो आप दोस्तों को जो कि आप उसका मज़ा भी किरकिरा हो सकता है। तो यहाँ पर वही स्टोरी है और आगे दोस्तों आपकी स्टोरी आगे चलेगी और यहाँ पर जो कि कौन बैठेगा उस सिंहासन पर वो अगले नेक्स्ट फिल्म में दे हमें पता लगेगा। और आपस में इनकी जो कि दुश्मनी को भी दिखाया जाएगा, देवा और वर्धा की दुश्मनी को।
तो यहाँ पर हम दोस्तों कास्ट की बात करें तो यहाँ पर प्रभास ने देवा का रोल प्ले किया हुआ है, Prithviraj Sukumaran ने इस फिल्म में जो कि वर्धा का रोल प्ले किया हुआ है और यहाँ पर श्रुति हसन ने आध्या का रोल प्ले किया और ऐश्वर्या राव जो कि देवी की मादर का रोल प्ले कर, सॉरी देवा के मादर का रोल प्ले कर रही हैं। जगपति राग जगपति बाबू इस फिल्म में राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। टीनू आनंद इस फिल्म में गौड़वाद जो कि अलियास का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर देवराज जो कि ओम का रोल प्ले कर रहे हैं, बम्मा जी वाली का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर बॉबी सिम्हा भैरवा का रोल प्ले कर रहे हैं और जॉन विजय इस फिल्म में रंगा का रोल प्ले कर रहे हैं, रामाचंद्रन राजू इस फिल्म में रुद्रा राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो कि एम एस चौधरी इस फिल्म में नारंग का रोल प्ले कर रहे हैं, रामना इस फिल्म में रिंडा का रोल प्ले कर रहे हैं, मिमी गोपी इस फिल्म में बिलाल का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर श्रेया रेड्डी जो कि राधा रामा जो कि मन्नार का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जानशी उम्बुलम्मा का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर प्रमोद पंजू जो है ना इस फिल्म में बाची जो कि राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो कि वाजरेट वाजरंट शेट्टी जो है इस फिल्म में विष्णु का रोल प्ले कर रहे हैं, सौरज लोकेश इस फिल्म में चीका का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर जो कि मधु जो कि गुरु स्वामी जो है इस फिल्म में है ना वो रुद्रा राजा की जो कि हैंचमैन है और यहाँ पर रवि भाट इस फिल्म में कृष्णनाथ का रोल प्ले कर रहे हैं, नवीन शंकर इस फिल्म में पंडित का रोल प्ले कर रहे हैं, शफ़ी इस फिल्म में थीरू का रोल प्ले कर रहे हैं और पृथ्वीराज इस फिल्म में विलेज सरपंच का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर सप्तागिरी जो है ना यहाँ पर चंद्रम का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर संपत राम इस फिल्म में वैदा का रोल प्ले कर रहे हैं। तो यहाँ पर दो ये थी कास्ट। और यहाँ पर अब दोस्तों थोड़ा सा बात करें प्रोडक्शन कंपनी की, तो इस फिल्म यानी सलार मूवी की प्रोडक्शन कंपनी है वो है होम्बोले फिल्म्स, जिसने जो कि के जी एफ फिल्म को प्रोड्यूस किया हुआ है। तो के जी एफ फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर जो दूसरा पार्ट आया था ना वो ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी, उसने लगभग बारह सौ करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है बॉक्स के ऑफिस के ऊपर। तो यहाँ पर दोस्तों बात की जाए prashanth neel की, तो prashanth neel की फर्स्ट फिल्म डेब्यू फिल्म थी उग्रम। उग्रम फिल्म से ही ये इस फिल्म को यानी सलार मूवी को इंस्पायर किया गया है और यहाँ पर जो कि सलार मूवी को बड़े पर्दे पर लाया गया है। ये फिल्म भी बहुत ही अच्छी लगी ऑडियंस को और ये फिल्म भी काफ़ी इंटरेस्टिंग रही। देखा जाए तो वैसे प्रभास का जो कि करियर बहुत ही जो कि पीक पर इस बार नहीं चल रहा था, बहुत ही ड्रॉप पे चल रहा था, क्योंकि उनकी दो पिछली फिल्में राधे श्याम, आदि पुरुष जो कि बॉक्सेस में बुरी तरह से पीट चुकी थी और यहाँ पर उनकी एक फिल्म पहले भी आई थी साहू, लेकिन वो भी ठीक ठाक चली थी, वो अच्छी फिल्म रही थी। लेकिन जो इनकी दो पिछली फिल्में आई आदि पुरुष और जो कि राधे श्याम की वजह से उनकी काफ़ी जो कि इमेज ख़राब हुई और काफ़ी उनकी जो काफ़ी ट्रोल किया गया और काफ़ी जो कि उनको बुरा भला कहा गया जिस तरह से उन्होंने वो फिल्में दी थी। और उसके बाद उन्होंने जिस तरह से कम बैक किया सलार मूवी से, ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई है वो फिल्म और ऑडियंस ने भी काफ़ी वाहवाही की सलार यानी प्रभास की। और यहाँ पर दोस्तों बात करें अब इस फिल्म के बारे में तो अब दोस्तों बात करते हैं ये फिल्म कहाँ पे OTT पे अवेलेबल है। तो उससे पहले आपको सबसे पहले यहाँ पर जो कि मैं सॉन्ग्स वगैरह के बारे में बात कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर जो इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह हैं वो हिंदी लैंग्वेज वाले आपको सारे के सारे सॉन्ग ट्रैक वगैरह यूट्यूब पर भी आपको देखने और सुनने को मिल जाएंगे। वो टी सीरीज़ के यूट्यूब चैनल पर बाकी सारे सॉन्ग्स आपको बाकी डिफरेंट डिफरेंट चैनल पर देखने को मिल जाएंगे। आप दोस्त सर्च करोगे तो आप दोस्तों को वहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। अब दोस्तों बात करते हैं रिलीज़ के बारे में। तो इस फिल्म को 22 दिसंबर को 2023 में इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था, जो कि ये फिल्म तेलुगु लैंग्वेज के साथ जो कि हिंदी में और बाकी सारी साउथ लैंग्वेज में भी रिलीज़ हुई थी। और इस फिल्म को एम एक्स में रिलीज़ करवाया गया था। और इस फिल्म को बाकी जैसे ये फिल्म को तेलुगु में शूट किया गया था और यहाँ पर बाकी सारे डब्ड वर्जन थे, कन्नड़ा, हिंदी, तमिल और मलयालम लैंग्वेज भी थी। और इस फिल्म को जो कि अडल्ट ए सर्टिफिकेट के साथ रिलीज़ करवाया गया था। और यहाँ पर जो कि ए सर्टिफिकेट के साथ भी इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया हुआ है और यहाँ पर ये फिल्म बॉक्सेस पर ब्लॉकबस्टर रही। अब दोस्तों बात करते हैं इस फिल्म के बारे में कि ये फिल्म अब कहाँ पे आ चुकी है और इस फिल्म के सेकंड पार्ट का क्या नाम होगा। तो आप इसको बता दूँ, इस फिल्म के सेकंड पार्ट का नाम होने वाला है सालार पार्ट टू शौर्यंगा पर्वम, जो कि सेकंड पार्ट का नाम होगा। और ये फिल्म जो कि हिंदी के अंदर भी आप जिसको यूट्यूब पर देखने को मिल जाएगी, सॉरी नेट जो कि ये फिल्म साउथ लैंग्वेज में आपको नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी सारी लैंग्वेज में। और हिंदी में यह फिल्म आपको जो कि डिज्नी हॉटस्टार प्लस पर देखने को मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, हिंदी में आपको डिज्नी हॉटस्टार प्लस पर देखने को मिलेगी। अगर आप दोस्त एंजॉय करना चाहते हो तो इस फिल्म को जाके एंजॉय कर सकते हो, जो कि ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना। अगर आप दोस्तों ने ये फिल्म देखी हो तो आप दोस्तों को ये फिल्म कैसी लगी थी ओपिनियन बताना है और वीडियो को भी लाइक करना है और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना है। Welcome back the another video. तो फाइनली दोस्तों आज बात करने वाला हूं जो कि प्रभास की मूवी सालार मूवी के बारे में। तो फाइनली दोस्तों ये फिल्म कहां पे अवेलेबल है, आप दोस्तों इस फिल्म को कैसे देखते हो, वो भी हिंदी लैंग्वेज के अंदर। उससे पहले आप इसको डिस्क्लेमर में बता दूं, अगर आप दोस्त सलार मूवी के बारे में ए टू जेड जानना चाहते हैं, स्टोरी लाइन के बारे में, साथ ही इस फिल्म के प्रॉपर डिटेल बताऊंगा, जो कि इस फिल्म का रिव्यू करूंगा, स्टोरी एक्सप्लेन करूंगा और साथ ही बॉक्स कलेक्शन के बारे में बात करूंगा, डायरेक्शन के बारे में बात करूंगा और यहाँ पर जो कि और भी काफ़ी सारे जैसे म्यूज़िक डिपार्टमेंट और भी काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में बात करूंगा। अगर आप दोस्त इंटरेस्टेड हो तो अब इस वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देख सकते हो। अगर आप दोस्त इंटरेस्टेड नहीं हो तो इस वीडियो को अभी स्किप कर सकते हो, क्योंकि इस वीडियो में सारी डिटेल के साथ बताने वाला हूं, जो कि ये मूवी नहीं होने वाली है, सारी रिव्यू वाली वीडियो होने वाली है। तो वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देखते रहें। तो आज हम बात करें सलार मूवी के बारे में। सलार एक पार्ट वन है और इस पार्ट वन का नाम है सीज फायर। जी हाँ दोस्तों, सलार वन जो कि पार्ट वन का नाम है सीज फायर और ये एक एक्शन थ्रिलर वाली मूवी थी। और इस को जो सेंसर की तरफ से रनिंग टाइम दिया गया वो दो घंटे पचपन मिनट का है, यानी जो कि Two hour fifty five minute इस फिल्म का रनिंग टाइम है। और यहाँ पर ये एक 2023 में रिलीज़ की गई, 22 दिसंबर को 2023 में रिलीज़ की गई एक्शन थ्रिलर वाली मूवी थी और वॉयलेंस से भरी फिल्म थी। टेन बाई सिक्स पॉइंट फाइव की रेटिंग मिली हुई है ऑडियंस की तरफ से और इस फिल्म को डायरेक्ट किया है प्रशांत नील ने। जी हाँ दोस्तों, आप सब जानते होंगे प्रशांत नील को। और इस फिल्म का बजट कितना था और इस फिल्म को जो कि कितनी लैंग्वेज में जो कि शूट किया गया था और ये फिल्म कैसी रही और ऑडियंस को कैसी लगी, इस फिल्म ने टोटल बॉक्स ऑफिस पर कितना कलेक्शन किया, सारी बात करूँगा। तो वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देखते रहिए। सबसे पहले हम यहाँ पर अब चलते हैं जी जो कि बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में। तो यहाँ पर हम बात करेंगे फर्स्ट डे के बॉक्सेस के बारे में और यहाँ पर बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में टोटल बात करेंगे कि इस फिल्म ने जो कि बॉक्सेस पर कितना कलेक्शन किया हुआ था और इस फिल्म ने टोटली इस फिल्म ने कितना कलेक्शन किया है। तो आप दोस्त वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखना है और इंटरेस्टेड हो तो सब्सक्राइब भी कर देना है चैनल को। तो यहाँ पर हम दोस्तों फर्स्ट डे की बात करें तो लगभग इस फिल्म ने जो कि फर्स्ट डे में 173 करोड़ का कलेक्शन किया था। जी हाँ दोस्तों, एक सौ चौहत्तर करोड़ का इस फिल्म ने जो कि वर्ल्ड वाइडली कलेक्शन किया था फर्स्ट डे के अंदर। और यहाँ पर इस फिल्म ने जो कि बाकी बात की जाए इंडिया से, तो इस फिल्म ने लगभग 80 टू 90 करोड़ से इंडिया के से इस फिल्म ने जो कि कलेक्शन किया हुआ था तेलंगाना और यहाँ पर हिंदी को वर्जन को मिला के, साउथ वर्जन सारे मिला के और हिंदी वर्जन मिला के लगभग इस फिल्म ने 90 करोड़ का कलेक्शन किया था। और बाकी ओवरसीज से भी इस फिल्म ने जो कि 80 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। तो टोटली इस फिल्म ने 170 करोड़ का कलेक्शन किया था फर्स्ट डे के अंदर। और यह फिल्म जो कि बॉक्स पे ऑल टाइम रिकॉर्डेड फिल्म रही थी और इस फिल्म ने फर्स्ट डे में ही बहुत ही अच्छी ओपनिंग ली। लेकिन दोस्तों ख़ास बात यह भी है कि इस फिल्म ने क्लैश किया होता है शाहरुख खान की फिल्म यानी डंकी से। लेकिन डंकी जो कि शाहरुख खान की फ़ैन बेस भी काफ़ी अच्छी है, लेकिन फिर भी इस फिल्म यानी सलार ने अपनी बाजी मारी और फर्स्ट डे में जो कि रिकॉर्डेबल कलेक्शन करके दिखाया। और ये फिल्म ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई है। तो आप दोस्तों ने देखी हुई तो आप सुने कैसी लगी ये फिल्म, आपको कमेंट बॉक्स में ओपिनियन लाजमी बताना है। और यहाँ पर दोस्तों हम बात करेंगे आगे काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में, तो आप सुने वीडियो को लास्ट तक देखते रहना है, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस फिल्म के बारे में, जैसे जो कि इस फिल्म ने कितना कलेक्शन किया हुआ था, फर्स्ट डे के अंदर कितना किया, सेकंड डे में कितना किया, और यहाँ पर जो कि सारा को डिटेल बताने वाला हूँ। तो आप दोस्तों ने वीडियो को लाजमी देखने रहना है। यहाँ पर दोस्तों हम बात करें जो कि फर्स्ट डे में इस फिल्म ने 173 करोड़ का कलेक्शन किया, सेकंड डे के अंदर भी लगभग इस फिल्म ने एक सौ बीस करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया हुआ है। और यहाँ पर इस फिल्म ने तीन दिन के अंदर लगभग 375 करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया था। और यह फिल्म जो कि फर्स्ट वीकेंड में ही लगभग 400-500 करोड़ के आसपास पहुंच चुकी थी। और यहाँ पर दोस्तों इस फिल्म ने जो कि लगभग जो कि तीन वीक्स में ये फिल्म जो कि बॉक्सेस से बाहर हुई थी, तीन वीक्स के बाद या चार वीक्स लेकिन लगी रही, लेकिन बॉक्सेस पर इतना रिस्पॉन्स नहीं आ रहा था, इसी वजह से इस फिल्म को लगभग तीन से चार वीक्स के बाद बॉक्सेस से हटा दिया गया। और फिल्म ने टोटली जो कि वर्ल्ड वाइड बॉक्सेस पर कलेक्शन किया हुआ है जो कि सिर्फ सात सौ पैंसठ करोड़ के आसपास और इस फिल्म का बजट था 270 करोड़ और इस फिल्म ने जो कि वर्ल्ड वाइडली सात सौ पैंसठ करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया हुआ है। तो ये फिल्म हज़ार करोड़ के क्लब में नहीं पहुंच पाई, लेकिन फिर भी इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया है और ये फिल्म भी ऑडियंस को काफ़ी पसंद आई है। जिस तरह से फिल्म के अंदर हमें वायलेंस देखने को मिला है, जिस तरह से हमें फिल्म के अंदर और भी काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिली हैं, तो वो भी हम बात करेंगे आगे। जैसे यहाँ पर Salaar part one cease fire जो कि इस फिल्म का जो है ट्रांसलेशन किया गया है, तो इसका नाम बनता है कमांडर या सिपा सलार। और यहाँ पर ये 2023 की Indian Telugu लैंग्वेज की एपिक एक्शन थ्रिलर वाली फिल्म थी। डायरेक्टर जो कि राइट किया हुआ था इस फिल्म की स्टोरी को जो कि राइट किया था प्रशांत नील ने, डायरेक्ट भी प्रशांत नील ने किया हुआ है। प्रोड्यूसर हैं विजय किरण गंजुंदर और यहाँ पर प्रभास लीड कास्ट में हमें देखने को मिले थे और Prithviraj Sukumaran लीड जो कि विलन के रोल में देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो कि सपोर्टिंग कास्ट में हमें देखने को मिली है श्रुति हसन, जगपति बाबू, बॉबी सिम्हा, तीनू आनंद एंड ऐश्वर्या राय। और यहाँ पर जो कि और भी काफ़ी सारी कास्ट देखने को मिली है, जैसे श्री रेड्डी, रामचंद्रन राजू और भी काफ़ी सारी चीज़ें हमें यहाँ पर फिल्म के अंदर देखने को मिली हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर लें जैसे डायलॉग्स वगैरह की, यानी सलार मूवी के डायलॉग्स कितने किसने लिखे हैं, तो संदीप रेड्डी बंदला ने और यहाँ पर हनुमान चौधरी ने और डॉक्टर सूरी ने मिलकर सारे इस फिल्म के डायलॉग्स वगैरह को लिखा हुआ है। प्रोड्यूस किया है विजय किरण गंदूरी ने गंदूर ने और यहाँ पर इस फिल्म को सिनेमाटोग्राफी की है भुवन गौड़ा ने और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि एडिट किया है उज्जवल कुलकर्णी ने, जिन्होंने K G F chapter two movie को डायरेक्ट किया हुआ सॉरी एडिट किया हुआ था। और यहाँ पर म्यूज़िक दिया है रवि बसरूर ने। प्रोडक्शन कंपनी होम्बाले फिल्म्स और डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है सी बिलो। और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था 22 दिसंबर 2023 में और फिल्म का रनिंग टाइम था 175 मिनट। जी हाँ दोस्तों, सेंसर की तरफ से 175 मिनट के रनिंग टाइम के साथ इस फिल्म को थिएटर में रिलीज़ करवाया गया। कंट्री इस फिल्म की जो कि इंडिया थी और लैंग्वेज ये फिल्म तेलुगु की थी और यहाँ पर कन्नड़ा में भी इस फिल्म को दो लैंग्वेज में शूट किया गया था। और यहाँ पर इस फिल्म का बजट था जो कि 270 करोड़ इस फिल्म में Box - Office Collection किया हुआ है 715 करोड़ का विकीपीडिया के थ्रू। और यहाँ पर दोस्तों बात करें अब थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में, तो यहाँ पर जो कि डेब्यू फिल्म थी प्रशांत नील की उग्रम उग्रम फिल्म से जो कि अपना स्टार्ट लिया था जो कि प्रशांत नील ने। और ये फिल्म जो कि सलार मूवी उसी तरह थी जो कि दो दोस्तों के ऊपर स्टोरी बनाई गई थी, उसी की तरह इस फिल्म में भी स्टोरी देखने को मिली है, लेकिन थोड़े बहुत डिफरेंट देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो एक बड़े पर्दे पर देखने को मिली है सलार वन पार्ट वन जो कि मूवी थी। और इस फिल्म को लगभग 2020 में अनाउंस किया गया था एक फिल्म बनेगी जो कि जिसका नाम सलार होगा और इस फिल्म को डायरेक्ट करेंगे प्रशांत नील। और उसके बाद यहाँ पर जो कि सीज फायर के नाम से इस फिल्म का जो कि टाइटल अनाउंस किया गया जनवरी 2021 में। और यहाँ पर 2023 में इस फिल्म की जो शूटिंग वगैरह थी वो रैप अप की गई थी और यहाँ पर इस फिल्म की शूटिंग को कंप्लीट करवाया गया। उसके बाद इस फिल्म की जो है वीएफएक्स का काम स्टार्ट कर दिया गया और यहाँ पर भी काफ़ी सारी चीज़ें रहती थी और म्यूज़िक भी जो कंपोज कर रहे थे रवि बसरूर और जो कि एडिट किया हुआ है भुवन गौड़ा ने इस फिल्म को, सॉरी सिनेमाटोग्राफी की उज्ज्वल कुलकर्णी ने इस फिल्म को एडिट किया हुआ है। तो फाइनली इस फिल्म को 22 दिसंबर को 2023 में जो कि रिलीज़ करवाया गया था थिएटर में और फिल्म ने वर्ल्ड वाइडली जो कि एक 715 करोड़ का कलेक्शन करके दिखाया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस एक सुपर हिट और ब्लॉकबस्टर फिल्म रही। अब यहाँ पर दोस्तों स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर हमें 1985 की स्टोरी देखने को मिलती है और यहाँ पर जो कि हमें सारे को जो खान सार की स्टोरी देखने को मिली है। यहाँ पर जो कि वर्धराजन जो कि वर्धा का रोल प्ले करें पृथ्वीराज कुमार और देवा का रोल प्ले करें प्रभास इस फिल्म के अंदर, और वो उनकी आपस में बॉन्डिंग और उनकी आपस में जो दोस्ती है उसको दिखाया गया है। और वो जब वर्धा यानी जो कि प्रॉब्लम में पड़ता है तो देवा उन्हें बचाने के लिए आता है खानसार में। और यहाँ पर जो कि ट्विस्ट भी काफ़ी सारे हमें देखने को मिल जाते हैं। इस फिल्म में हमें वायलेंस काफ़ी देखने को मिला है और ब्लडिंग वाले सीन हमें काफ़ी देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो कि मूवी काफ़ी अच्छी है, तो ओवरऑल कहा जाए मूवी काफ़ी इंटरेस्टिंग है और आप जिसको भी पसंद आएगी। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सिंपल लफ्ज़ों में बता दूँ, यहाँ पर आप जिसको दिखाया जाएगा खानसार की स्टोरी। वहाँ पर जो कि एक राजा होता है यानी खानसार यानी वर्ध राजा का फादर जो होता है और उसका एक भाई भी होता है जिसका रोल प्ले करें रामचंद्रन राजू, वो भी होता है। और यहाँ पर जो कि कौन बैठेगा उस सिंहासन पे और यहाँ पर सारा कुछ जो कि लड़ाई शुरू हो जाती है। तो तभी जो कि उनके पास यानी वर्धा के भाई के पास काफ़ी सारे गुंडे होते हैं, लेकिन यानी वर्धा के पास कोई भी जो कि सेना वगैरह नहीं होती। तो वो जाता है अपने दोस्त के पास यानी देवा के पास और उसे लेकर आता है, वही उसकी आर्मी होती है। और सारे जब देखते हैं उसका अवतार और सारे गुंडों को एक ही दम में मार देता है तो सारे डर के भाग जाते हैं। जिस तरह से उनका डर दिखाया गया है, वॉयलेंस देखने को मिला है, बहुत ही आउटस्टैंडिंग था। और यहाँ पर दोस्तों यही स्टोरी देखने को मिली है। लास्ट में हमें काफ़ी जो कि इंटरवल सीन में भी हमें जो कि कुछ चीज़ें देखने को मिली हैं और लास्ट में जो कि क्रेडिट सीन में भी और कुछ नहीं था, सिर्फ जो कि सालार का एक जो कि ट्विस्ट हमें देखने को मिला है। वो क्या था वो आप दोस्त मूवी देखोगे तो आप उसको पता लग जाएगा। अगर मैं बता दूं तो आप दोस्तों ने अगर फिल्म नहीं देखी तो आप दोस्तों को जो कि आप उसका मज़ा भी किरकिरा हो सकता है। तो यहाँ पर वही स्टोरी है और आगे दोस्तों आपकी स्टोरी आगे चलेगी और यहाँ पर जो कि कौन बैठेगा उस सिंहासन पर वो अगले नेक्स्ट फिल्म में दे हमें पता लगेगा। और आपस में इनकी जो कि दुश्मनी को भी दिखाया जाएगा, देवा और वर्धा की दुश्मनी को। तो यहाँ पर हम दोस्तों कास्ट की बात करें तो यहाँ पर प्रभास ने देवा का रोल प्ले किया हुआ है, Prithviraj Sukumaran ने इस फिल्म में जो कि वर्धा का रोल प्ले किया हुआ है और यहाँ पर श्रुति हसन ने आध्या का रोल प्ले किया और ऐश्वर्या राव जो कि देवी की मादर का रोल प्ले कर सॉरी देवा के मादर का रोल प्ले कर रही हैं। जगपति राग जगपति बाबू इस फिल्म में राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। टीनू आनंद इस फिल्म में गौरवाद जो कि अलियास का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर देवराज जो कि ओम का रोल प्ले कर रहे हैं, ब्रह्मा जी वाली का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर बॉबी सिम्हा भैरवा का रोल प्ले कर रहे हैं और जॉन विजय इस फिल्म में रंगा का रोल प्ले कर रहे हैं। रामाचंद्रन राजू इस फिल्म में रुद्रा राजमन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो कि एम एस चौधरी इस फिल्म में नारंग का रोल प्ले कर रहे हैं, रामना इस फिल्म में रिंडा का रोल प्ले कर रहे हैं, मिमी गोपी इस फिल्म में बिलाल का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर श्रेया रेड्डी जो कि राधा रामा जो कि मन्नार का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जानशी उम्बुलम्मा का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर प्रमोद पंजू जो है ना इस फिल्म में बाची जो कि राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो कि वाजरेट वाजरंट शेट्टी जो है इस फिल्म में विष्णु का रोल प्ले कर रहे हैं, सौरज लोकेश इस फिल्म में चीका का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर जो कि मधु जो कि गुरु स्वामी जो है इस फिल्म में है ना वो रुद्रा राजा की जो कि हैंचमैन है और यहाँ पर रवि भट्ट इस फिल्म में कृष्णनाथ का रोल प्ले कर रहे हैं, नवीन शंकर इस फिल्म में पंडित का रोल प्ले कर रहे हैं, शफ़ी इस फिल्म में थिरू का रोल प्ले कर रहे हैं और पृथ्वीराज इस फिल्म में विलेज सरपंच का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर सप्तागिरी जो है ना यहाँ पर चंद्रम का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर संपत राम इस फिल्म में वैदा का रोल प्ले कर रहे हैं। तो यहाँ पर दो ये थी कास्ट। और यहाँ पर अब दोस्तों थोड़ा सा बात करें प्रोडक्शन कंपनी की, तो इस फिल्म यानी सलार मूवी की प्रोडक्शन कंपनी है वो है होम्बोले फिल्म्स, जिसने जो कि के जी एफ फिल्म को प्रोड्यूस किया हुआ है। तो के जी एफ फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर जो दूसरा पार्ट आया था ना वो ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी, उसने लगभग 1200 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है बॉक्स के ऑफिस के ऊपर। तो यहाँ पर दोस्तों बात की जाए prashanth neel की, तो prashanth neel की फर्स्ट फिल्म डेब्यू फिल्म थी उग्रम। उग्रम फिल्म से ही ये इस फिल्म को यानी सलार मूवी को इंस्पायर किया गया है और यहाँ पर जो कि सलार मूवी को बड़े पर्दे पर लाया गया है। ये फिल्म भी बहुत ही अच्छी लगी ऑडियंस को और ये फिल्म भी काफ़ी इंटरेस्टिंग रही। देखा जाए तो वैसे प्रभास का जो कि करियर बहुत ही जो कि पीक पर इस बार नहीं चल रहा था, बहुत ही ड्रॉप पे चल रहा था, क्योंकि उनकी दो पिछली फिल्में राधे श्याम, आदि पुरुष जो कि बॉक्सेस में बुरी तरह से पीट चुकी थी और यहाँ पर उनकी एक फिल्म पहले भी आई थी साहू, लेकिन वो भी ठीक ठाक चली थी, वो अच्छी फिल्म रही थी। लेकिन जो इनकी दो पिछली फिल्में आई आदि पुरुष और जो कि राधे श्याम की वजह से उनकी काफ़ी जो कि इमेज ख़राब हुई और काफ़ी उनकी जो काफ़ी ट्रोल किया गया और काफ़ी जो कि उनको बुरा भला कहा गया जिस तरह से उन्होंने वो फिल्में दी थी। और उसके बाद उन्होंने जिस तरह से कम बैक किया सलार मूवी से, ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई है वो फिल्म और ऑडियंस ने भी काफ़ी वाहवाही की सलार यानी प्रभास की। और यहाँ पर दोस्तों बात करें अब इस फिल्म के बारे में, तो अब दोस्तों बात करते हैं ये फिल्म कहाँ पे OTT पे अवेलेबल है। तो उससे पहले आपको सबसे पहले यहाँ पर जो कि मैं सॉन्ग्स वगैरह के बारे में बात कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर जो इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह हैं वो हिंदी लैंग्वेज वाले आपको सारे के सारे सॉन्ग ट्रैक वगैरह यूट्यूब पर भी आपको देखने और सुनने को मिल जाएंगे। वो टी सीरीज़ के यूट्यूब चैनल पर बाकी सारे सॉन्ग्स आपको बाकी डिफरेंट डिफरेंट चैनल पर देखने को मिल जाएंगे। आप तो सर्च करोगे तो आप दोस्तों को वहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। अब दोस्तों बात करते हैं रिलीज़ के बारे में, तो इस फिल्म को 22 दिसंबर को 2023 में इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था, जो कि ये फिल्म तेलुगु लैंग्वेज के साथ जो कि हिंदी में और बाकी सारी साउथ लैंग्वेज में भी रिलीज़ हुई थी। और इस फिल्म को एम एक्स में रिलीज़ करवाया गया था और इस फिल्म को बाकी जैसे ये फिल्म को तेलुगु में शूट किया गया था और यहाँ पर बाकी सारे डब्ड वर्जन थे, कन्नड़ा, हिंदी, तमिल और मलयालम लैंग्वेज भी थी। और इस फिल्म को जो कि अडल्ट ए सर्टिफिकेट के साथ रिलीज़ करवाया गया था। और यहाँ पर जो कि ए सर्टिफिकेट के साथ भी इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया हुआ है और यहाँ पर ये फिल्म बॉक्सेस पर ब्लॉकबस्टर रही। अब दोस्तों बात करते हैं इस फिल्म के बारे में कि ये फिल्म अब कहाँ पे आ चुकी है और इस फिल्म के सेकंड पार्ट का क्या नाम होगा। तो आप इसको बता दूँ, इस फिल्म के सेकंड पार्ट का नाम होने वाला है सालार पार्ट टू शौर्यंगा पर्वम, जो कि सेकंड पार्ट का नाम होगा। और ये फिल्म जो कि हिंदी के अंदर भी आप जिसको यूट्यूब पर देखने को मिल जाएगी, सॉरी नेट जो कि ये फिल्म साउथ लैंग्वेज में आपको नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी सारी लैंग्वेज में, और हिंदी में यह फिल्म आपको जो कि डिज्नी हॉटस्टार प्लस पर देखने को मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, हिंदी में आपको डिज्नी हॉटस्टार प्लस पर देखने को मिलेगी। अगर आप दोस्त एंजॉय करना चाहते हो तो इस फिल्म को जाके एंजॉय कर सकते हो, जो कि ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना। अगर आप दोस्तों ने ये फिल्म देखी हो तो आप दोस्तों को ये फिल्म कैसी लगी थी ओपिनियन बताना है, और वीडियो को भी लाइक करना है और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना है। Welcome back the another video. तो फाइनली दोस्तों आज बात करने वाला हूं जो कि प्रभास की मूवी सालार मूवी के बारे में। तो फाइनली दोस्तों ये फिल्म कहां पे अवेलेबल है, आप दोस्तों इस फिल्म को कैसे देखते हो, वो भी हिंदी लैंग्वेज के अंदर। उससे पहले आप इसको डिस्क्लेमर में बता दूं, अगर आप दोस्त सलार मूवी के बारे में ए टू जेड जानना चाहते हैं, स्टोरी लाइन के बारे में, साथ ही इस फिल्म के प्रॉपर डिटेल बताऊंगा, जो कि इस फिल्म का रिव्यू करूंगा, स्टोरी एक्सप्लेन करूंगा और साथ ही बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में बात करूंगा, डायरेक्शन के बारे में बात करूंगा और यहाँ पर जो कि और भी काफ़ी सारे जैसे म्यूज़िक डिपार्टमेंट और भी काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में बात करूंगा। अगर आप दोस्त इंटरेस्टेड हो तो अब इस वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देख सकते हो। अगर आप दोस्त इंटरेस्टेड नहीं हो तो इस वीडियो को अभी स्किप कर सकते हो, क्योंकि इस वीडियो में सारी डिटेल के साथ बताने वाला हूं, जो कि ये मूवी नहीं होने वाली है, सारी रिव्यू वाली वीडियो होने वाली है। तो वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देखते रहें। तो आज हम बात करें सलार मूवी के बारे में। सलार एक पार्ट वन है और इस पार्ट वन का नाम है सीज़ फायर। जी हाँ दोस्तों, सलार वन जो कि पार्ट वन का नाम है सीज़ फायर और ये एक एक्शन थ्रिलर वाली मूवी थी। और इस फिल्म को जो सेंसर की तरफ से रनिंग टाइम दिया गया वो दो घंटे पचपन मिनट का है, यानी जो कि टू आवर फिफ्टी फाइव मिनट इस फिल्म का रनिंग टाइम है। और यहाँ पर ये एक 2023 में रिलीज़ की गई, 22 दिसंबर को 2023 में रिलीज़ की गई एक्शन थ्रिलर वाली मूवी थी और वॉयलेंस से भरी फिल्म थी। टेन बाई सिक्स पॉइंट फाइव की रेटिंग मिली हुई है ऑडियंस की तरफ से और इस फिल्म को डायरेक्ट किया है प्रशांत नील ने। जी हाँ दोस्तों, आप सब जानते होंगे प्रशांत नील को। और इस फिल्म का बजट कितना था और इस फिल्म को जो कि कितनी लैंग्वेज में जो कि शूट किया गया था और ये फिल्म कैसी रही और ऑडियंस को कैसी लगी, इस फिल्म ने टोटल बॉक्सेस पर कितना कलेक्शन किया, सारी बात करूँगा। तो वीडियो को लाइक करके लास्ट तक देखते रहिए। सबसे पहले हम यहाँ पर अब चलते हैं जी जो कि बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में। तो यहाँ पर हम बात करेंगे फर्स्ट डे के बॉक्सेस के बारे में और यहाँ पर बॉक्सेस कलेक्शन के बारे में टोटल बात करेंगे कि इस फिल्म ने जो कि बॉक्सेस पर कितना कलेक्शन किया हुआ था और इस फिल्म ने टोटली इस फिल्म ने कितना कलेक्शन किया है। तो आप दोस्त वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखना है और इंटरेस्टेड हो तो सब्सक्राइब भी कर देना है चैनल को। तो यहाँ पर हम दोस्तों फर्स्ट डे की बात करें तो लगभग इस फिल्म ने जो कि फर्स्ट डे में 173 करोड़ का कलेक्शन किया था। जी हाँ दोस्तों, एक सौ चौहत्तर करोड़ का इस फिल्म ने जो कि वर्ल्ड वाइडली कलेक्शन किया था फर्स्ट डे के अंदर।
और यहाँ पर इस फिल्म ने जो कि बाकी बात की जाए इंडिया से, तो इस फिल्म ने लगभग 80 टू 90 करोड़ से इंडिया के से इस फिल्म ने जो कि कलेक्शन किया हुआ था तेलंगाना और यहाँ पर हिंदी को वर्जन को मिला के, साउथ वर्जन सारे मिला के और हिंदी वर्जन मिला के लगभग इस फिल्म ने 90 करोड़ का कलेक्शन किया था। और बाकी ओवरसीज से भी इस फिल्म ने जो कि 80 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। तो टोटली इस फिल्म ने 170 करोड़ का कलेक्शन किया था फर्स्ट डे के अंदर। और यह फिल्म जो कि बॉक्सेस पे ऑल टाइम रिकॉर्डेड फिल्म रही थी और इस फिल्म ने फर्स्ट डे में ही बहुत ही अच्छी ओपनिंग ली। लेकिन दोस्तों ख़ास बात यह भी है कि इस फिल्म ने क्लैश किया होता है शाहरुख खान की फिल्म यानी डंकी से, लेकिन डंकी जो कि शाहरुख खान की फ़ैन बेस भी काफ़ी अच्छी है, लेकिन फिर भी इस फिल्म यानी सलार ने अपनी बाजी मारी और फर्स्ट डे में जो कि रिकॉर्डेबल कलेक्शन करके दिखाया। और ये फिल्म ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई है। तो आप दोस्तों ने देखी हुई तो आप सुने कैसी लगी ये फिल्म, आपको कमेंट बॉक्स में ओपिनियन लाजमी बताना है। और यहाँ पर दोस्तों हम बात करेंगे आगे काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में, तो आप सुने वीडियो को लास्ट तक देखते रहना है, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस फिल्म के बारे में, जैसे जो कि इस फिल्म ने कितना कलेक्शन किया हुआ था, फर्स्ट डे के अंदर कितना किया, सेकंड डे में कितना किया, और यहाँ पर जो कि सारा को डिटेल बताने वाला हूँ। तो आप दोस्तों ने वीडियो को लाजमी देखने रहना है। यहाँ पर दोस्तों हम बात करें जो कि फर्स्ट डे में इस फिल्म ने 173 करोड़ का कलेक्शन किया, सेकंड डे के अंदर भी लगभग इस फिल्म ने 120 करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया हुआ है। और यहाँ पर इस फिल्म ने तीन दिन के अंदर लगभग 375 करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया था। और यह फिल्म जो कि फर्स्ट वीकेंड में ही लगभग 400-500 करोड़ के आसपास पहुंच चुकी थी। और यहाँ पर दोस्तों इस फिल्म ने जो कि लगभग जो कि तीन वीक्स में ये फिल्म जो कि बॉक्सेस से बाहर हुई थी, तीन वीक्स के बाद या चार वीक्स लेकिन लगी रही, लेकिन बॉक्सेस पर इतना रिस्पॉन्स नहीं आ रहा था, इसी वजह से इस फिल्म को लगभग तीन से चार वीक्स के बाद बॉक्सेस से हटा दिया गया। और फिल्म ने टोटली जो कि वर्ल्ड वाइड बॉक्सेस पर कलेक्शन किया हुआ है जो कि सिर्फ सात सौ पैंसठ करोड़ के आसपास, और इस फिल्म का बजट था 270 करोड़। और इस फिल्म ने जो कि वर्ल्ड वाइडली सात सौ पैंसठ करोड़ के आसपास का कलेक्शन किया हुआ है। तो ये फिल्म हज़ार करोड़ के क्लब में नहीं पहुंच पाई, लेकिन फिर भी इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया है और ये फिल्म भी ऑडियंस को काफ़ी पसंद आई है। जिस तरह से फिल्म के अंदर हमें वायलेंस देखने को मिला है, जिस तरह से हमें फिल्म के अंदर और भी काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिली हैं, तो वो भी हम बात करेंगे आगे। जैसे यहाँ पर सलार पार्ट वन सीज़ फायर जो कि इस फिल्म का जो है ट्रांसलेशन किया गया है, तो इसका नाम बनता है कमांडर या सिपा सलार। और यहाँ पर ये 2023 की इंडियन तेलुगु लैंग्वेज की एपिक एक्शन थ्रिलर वाली फिल्म थी। डायरेक्टर जो कि राइट किया हुआ था इस फिल्म की स्टोरी को जो कि राइट किया था prashanth neel ने, डायरेक्ट भी prashanth neel ने किया हुआ है। प्रोड्यूसर हैं विजय किरण गंजुंदर। और यहाँ पर प्रभास लीड कास्ट में हमें देखने को मिले थे और Prithviraj Sukumaran लीड जो कि विलन के रोल में देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो कि सपोर्टिंग कास्ट में हमें देखने को मिली है श्रुति हसन, जगपति बाबू, बॉबी सिम्हा, तीनू आनंद एंड ऐश्वर्या राय। और यहाँ पर जो कि और भी काफ़ी सारी कास्ट देखने को मिली है, जैसे श्री रेड्डी, रामचंद्रन राजू और भी काफ़ी सारी चीज़ें हमें यहाँ पर फिल्म के अंदर देखने को मिली हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात कर लें जैसे डायलॉग्स वगैरह की, यानी सलार मूवी के डायलॉग्स कितने किसने लिखे हैं तो संदीप रेड्डी बंदला ने और यहाँ पर हनुमान चौधरी ने और डॉक्टर सूरी ने मिलकर सारे इस फिल्म के डायलॉग्स वगैरह को लिखा हुआ है। प्रोड्यूस किया है विजय किरण गंदूरी ने, गंदूर ने और यहाँ पर इस फिल्म को सिनेमेटोग्राफी की है भुवन गौड़ा ने और यहाँ पर इस फिल्म को जो कि एडिट किया है उज्जवल कुलकर्णी ने, जिन्होंने K G F chapter two movie को डायरेक्ट किया हुआ, सॉरी एडिट किया हुआ था। और यहाँ पर म्यूज़िक दिया है रवि बसरूर ने। प्रोडक्शन कंपनी होम्बाले फिल्म्स और डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है सी बिलो। और यहाँ पर इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था 22 दिसंबर 2023 में और इस फिल्म का रनिंग टाइम था 175 मिनट। जी हाँ दोस्तों, सेंसर की तरफ से 175 मिनट के रनिंग टाइम के साथ इस फिल्म को थिएटर में रिलीज़ करवाया गया। कंट्री इस फिल्म की जो कि इंडिया थी और लैंग्वेज ये फिल्म तेलुगु की थी और यहाँ पर कन्नड़ा में भी इस फिल्म को दो लैंग्वेज में शूट किया गया था। और यहाँ पर इस फिल्म का बजट था जो कि 270 करोड़ और इस फिल्म में बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया हुआ है 715 करोड़ का विकिपीडिया के थ्रू। और यहाँ पर दोस्तों बात करें अब थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में तो यहाँ पर जो कि डेब्यू फिल्म थी प्रशांत नील की उग्रम उग्रम फिल्म से जो कि अपना स्टार्ट लिया था जो कि प्रशांत नील ने। और ये फिल्म जो कि सलार मूवी उसी तरह थी जो कि दो दोस्तों के ऊपर स्टोरी बनाई गई थी, उसी की तरह इस फिल्म में भी स्टोरी देखने को मिली है, लेकिन थोड़े बहुत डिफरेंट देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो एक बड़े पर्दे पर देखने को मिली है सलार वन पार्ट वन जो कि मूवी थी। और इस फिल्म को लगभग 2020 में अनाउंस किया गया था एक फिल्म बनेगी जो कि जिसका नाम सलार होगा और इस फिल्म को डायरेक्ट करेंगे प्रशांत नील। और उसके बाद यहाँ पर जो कि सीज फायर के नाम से इस फिल्म का जो कि टाइटल अनाउंस किया गया जनवरी 2021 में। और यहाँ पर 2023 में इस फिल्म की जो शूटिंग वगैरह थी वो रैप अप की गई थी और यहाँ पर इस फिल्म की शूटिंग को कंप्लीट करवाया गया। उसके बाद इस फिल्म की जो है वीएफएक्स का काम स्टार्ट कर दिया गया और यहाँ पर भी काफ़ी सारी चीज़ें रहती थी और म्यूज़िक भी जो कंपोज कर रहे थे रवि बसरूर और जो कि एडिट किया हुआ है भुवन गौड़ा ने इस फिल्म को, सॉरी सिनेमेटोग्राफी किया उज्ज्वल कुलकर्णी ने इस फिल्म को एडिट किया हुआ है। तो फाइनली इस फिल्म को 22 दिसंबर को 2023 में जो कि रिलीज़ करवाया गया था थिएटर में और फिल्म ने वर्ल्ड वाइडली जो कि एक 715 करोड़ का कलेक्शन करके दिखाया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस एक सुपर हिट और ब्लॉकबस्टर फिल्म रही। अब यहाँ पर दोस्तों स्टोरी की बात करें तो यहाँ पर हमें 1985 की स्टोरी देखने को मिलती है और यहाँ पर जो कि हमें सारे को जो खान सार की स्टोरी देखने को मिली है। यहाँ पर जो कि वरदराजन जो कि वर्धा का रोल प्ले करें Prithviraj Sukumaran और देवा का रोल प्ले करें प्रभास इस फिल्म के अंदर, और वो उनकी आपस में बॉन्डिंग और उनकी आपस में जो दोस्ती है उसको दिखाया गया है। और वो जब वर्धा यानी जो कि प्रॉब्लम में पड़ता है तो देवा उन्हें बचाने के लिए आता है खानसार में। और यहाँ पर जो कि ट्विस्ट भी काफ़ी सारे हमें देखने को मिल जाते हैं। इस फिल्म में हमें वायलेंस काफ़ी देखने को मिला है और ब्लडिंग वाले सीन हमें काफ़ी देखने को मिले हैं। और यहाँ पर जो कि मूवी काफ़ी अच्छी है, तो ओवरऑल कहा जाए मूवी काफ़ी इंटरेस्टिंग है और आप जिसको भी पसंद आएगी। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सिंपल लफ्ज़ों में बता दूँ, यहाँ पर आप जिसको दिखाया जाएगा खानसार की स्टोरी, वहाँ पर जो कि एक राजा होता है यानी खानसार यानी वर्ध राजा का फादर जो होता है और उसका एक भाई भी होता है जिसका रोल प्ले करें रामचंद्रन राजू वो भी होता है। और यहाँ पर जो कि कौन बैठेगा उस सिंहासन पे और यहाँ पर सारा कुछ जो कि लड़ाई शुरू हो जाती है। तो तभी जो कि उनके पास यानी वर्धा के भाई के पास काफ़ी सारे गुंडे होते हैं, लेकिन यानी वर्धा के पास कोई भी जो कि सेना वगैरह नहीं होती। तो वो जाता है अपने दोस्त के पास यानी देवा के पास और उसे लेकर आता है, वही उसकी आर्मी होती है। और सारे जब देखते हैं उसका अवतार और सारे गुंडों को एक ही दम में मार देता है तो सारे डर के भाग जाते हैं। जिस तरह से उनका डर दिखाया गया है, वॉयलेंस देखने को मिला है, बहुत ही आउटस्टैंडिंग था। और यहाँ पर दोस्तों यही स्टोरी देखने को मिली है। लास्ट में हमें काफ़ी जो कि इंटरवल सीन में भी हमें जो कि कुछ चीज़ें देखने को मिली हैं और लास्ट में जो कि क्रेडिट सीन में भी और कुछ नहीं था, सिर्फ जो कि सालार का एक जो कि ट्विस्ट हमें देखने को मिला है। वो क्या था वो आप दोस्त मूवी देखोगे तो आप उसको पता लग जाएगा। अगर मैं बता दूं तो आप दोस्तों ने अगर फिल्म नहीं देखी तो आप दोस्तों को जो कि आप उसका मज़ा भी किरकिरा हो सकता है। तो यहाँ पर वही स्टोरी है और आगे दोस्तों आपकी स्टोरी आगे चलेगी और यहाँ पर जो कि कौन बैठेगा उस सिंहासन पर वो अगले नेक्स्ट फिल्म में दे हमें पता लगेगा। और आपस में इनकी जो कि दुश्मनी को भी दिखाया जाएगा, देवा और वर्धा की दुश्मनी को। तो यहाँ पर हम दोस्तों कास्ट की बात करें तो यहाँ पर Prabhas ने देवा का रोल प्ले किया हुआ है, Prithviraj Sukumaran ने इस फिल्म में जो कि वर्धा का रोल प्ले किया हुआ है और यहाँ पर श्रुति हसन ने आध्या का रोल प्ले किया और ऐश्वर्या राव जो कि देवी की मादर का रोल प्ले कर सॉरी देवा के मादर का रोल प्ले कर रही हैं। जगपति राग जगपति बाबू इस फिल्म में राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। टीनू आनंद इस फिल्म में गौरवाद जो कि अलियास का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर देवराज जो कि ओम का रोल प्ले कर रहे हैं, ब्रह्मा जी वाली का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर बॉबी सिम्हा भैरवा का रोल प्ले कर रहे हैं और जॉन विजय इस फिल्म में रंगा का रोल प्ले कर रहे हैं, रामाचंद्रन राजू इस फिल्म में रुद्रा राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो कि एम एस चौधरी इस फिल्म में नारंग का रोल प्ले कर रहे हैं, रामना इस फिल्म में रिंडा का रोल प्ले कर रहे हैं, मिमी गोपी इस फिल्म में बिलाल का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर श्रेया रेड्डी जो कि राधा रामा जो कि मन्नार का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर जानशी उम्बुलम्मा का रोल प्ले कर रही हैं और यहाँ पर प्रमोद पंजू जो है ना इस फिल्म में बाची जो कि राजा मन्नार का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर जो कि वाजरेट वाजरंट शेट्टी जो है इस फिल्म में विष्णु का रोल प्ले कर रहे हैं, सौरज लोकेश इस फिल्म में चीका का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर जो कि मधु जो कि गुरु स्वामी जो है इस फिल्म में है ना वो रुद्रा राजा की जो कि हैंचमैन है और यहाँ पर रवि भट्ट इस फिल्म में कृष्णनाथ का रोल प्ले कर रहे हैं, नवीन शंकर इस फिल्म में पंडित का रोल प्ले कर रहे हैं, शफी इस फिल्म में थीरू का रोल प्ले कर रहे हैं और पृथ्वीराज इस फिल्म में विलेज सरपंच का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर सप्तागिरी जो है ना यहाँ पर चंद्रम का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर संपत राम इस फिल्म में वैदा का रोल प्ले कर रहे हैं। तो यहाँ पर दो ये थी कास्ट। और यहाँ पर अब दोस्तों थोड़ा सा बात करें प्रोडक्शन कंपनी की तो इस फिल्म यानी सलार मूवी की प्रोडक्शन कंपनी है वो है होम्बोले फिल्म्स, जिसने एक जो कि के जी एफ फिल्म को प्रोड्यूस किया हुआ है। तो के जी एफ फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर जो दूसरा पार्ट आया था ना वो ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी, उसने लगभग बारह सौ करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है बॉक्स के ऑफिस के ऊपर।
तो यहाँ पर दोस्तों बात की जाए prashanth neel की, तो prashanth neel की फर्स्ट फिल्म डेब्यू फिल्म थी उग्रम। उग्रम फिल्म से ही ये इस फिल्म को यानी अ, सलार मूवी को इंस्पायर किया गया है और यहाँ पर जो कि सलार मूवी को बड़े पर्दे पर लाया गया है। ये फिल्म भी बहुत ही अच्छी लगी ऑडियंस को और ये फिल्म भी काफ़ी इंटरेस्टिंग रही। देखा जाए तो वैसे प्रभास का जो कि करियर बहुत ही जो कि पीक पर इस बार नहीं चल रहा था, बहुत ही ड्रॉप पे चल रहा था, क्योंकि उनकी दो पिछली फिल्में राधे श्याम, आदि पुरुष जो कि बॉक्सेस में बुरी तरह से पीट चुकी थी और यहाँ पर उनकी एक फिल्म पहले भी आई थी साहो, लेकिन वो भी ठीक ठाक चली थी, वो अच्छी फिल्म रही थी। लेकिन जो इनकी दो पिछली फिल्में आई हैं आदि पुरुष और जो कि राधे श्याम की वजह से उनकी काफ़ी जो कि इमेज ख़राब हुई और काफ़ी उनकी जो काफ़ी ट्रोल किया गया और काफ़ी जो कि उनको बुरा भला कहा गया जिस तरह से उन्होंने वो फिल्में दी थी। और उसके बाद उन्होंने जिस तरह से कम बैक किया सलार मूवी से, ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई है वो फिल्म और ऑडियंस ने भी काफ़ी वाहवाही की सलार यानी प्रभास की। और यहाँ पर दोस्तों बात करें अब इस फिल्म के बारे में, तो अब दोस्तों बात करते हैं ये फिल्म कहाँ पे OTT पे अवेलेबल है। तो उससे पहले आपको सबसे पहले यहाँ पर जो कि मैं सॉन्ग्स वगैरह के बारे में बात कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर जो इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह हैं वो हिंदी लैंग्वेज वाले आपको सारे के सारे सॉन्ग ट्रैक वगैरह यूट्यूब पर भी आपको देखने और सुनने को मिल जाएंगे। वो टी सीरीज़ के यूट्यूब चैनल पर बाकी सारे सॉन्ग्स आपको बाकी डिफरेंट डिफरेंट चैनल पर देखने को मिल जाएंगे। आप तो सर्च करोगे तो आप दोस्तों को वहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। आप दोस्तों बात करते हैं रिलीज़ के बारे में, तो इस फिल्म को 22 दिसंबर को 2023 में इस फिल्म को रिलीज़ करवाया गया था, जो कि ये फिल्म तेलुगु लैंग्वेज के साथ जो कि हिंदी में और बाकी सारी साउथ लैंग्वेज में भी रिलीज़ हुई थी। और इस फिल्म को एम एक्स में रिलीज़ करवाया गया था और इस फिल्म को बाकी जैसे ये फिल्म को तेलुगु में शूट किया गया था और यहाँ पर बाकी सारे डब्ड वर्जन थे, कन्नड़ा, हिंदी, तमिल और मलयालम लैंग्वेज भी थी। और इस फिल्म को जो कि अडल्ट ए सर्टिफिकेट के साथ रिलीज़ करवाया गया था। और यहाँ पर जो कि ए सर्टिफिकेट के साथ भी इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया हुआ है और यहाँ पर ये फिल्म बॉक्सेस पर ब्लॉकबस्टर रही। अब दोस्तों बात करते हैं इस फिल्म के बारे में कि ये फिल्म अब कहाँ पे आ चुकी है और इस फिल्म के सेकंड पार्ट का क्या नाम होगा। तो आप इसको बता दूँ, इस फिल्म के सेकंड पार्ट का नाम होने वाला है सालार पार्ट टू शौर्यंगा पर्वम, जो कि सेकंड पार्ट का नाम होगा। और ये फिल्म जो कि हिंदी के अंदर भी आप जिसको यूट्यूब पर देखने को मिल जाएगी, सॉरी नेट जो कि ये फिल्म साउथ लैंग्वेज में आपको नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगी सारी लैंग्वेज में। और हिंदी में यह फिल्म आपको जो कि डिज्नी हॉटस्टार प्लस पर देखने को मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, हिंदी में आपको डिज्नी हॉटस्टार प्लस पर देखने को मिलेगी। अगर आप दोस्त एंजॉय करना चाहते हो तो इस फिल्म को जाके एंजॉय कर सकते हो, जो कि ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना। अगर आप दोस्तों ने ये फिल्म देखी हो तो आप दोस्तों को ये फिल्म कैसी लगी थी ओपिनियन बताना है और वीडियो को भी लाइक करना है और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना है।